रावन योरिवा राम और रावन का युद्धव हुआ वो कैसा हुआ वो ऐसा दूसरा नहीं हुआ इसलिए उसके जैसा वही है ऐसे ही आज के काल में संदे जैसा काम दूसरा कोई चलता नहीं जिसके साथ इसकी तुलना करके इसको जाना जाता है ऐसा कुछ नहीं है और इसलिए फ्राम known to unknown यह रास्ता बंद हो गया संग को जानना है तो संग को ही जानना पड़ता है और जानने में भी बड़ी कठेना ही आ है दूर से देखके संग पता नहीं चलता दूर से देखेंगे तो कई प्रकार की गलत फ़ामिया हो सकती है अब यहां स्वयम्चो को ने भी आया मियोग का प्रदर्शन किया तो पहली बार देखेगा तो उसको लगेगा संग कोई अखिल भारतिये जिम्खान आये क्या सब गणवेश में इसलिए बिना जाने कुछ लोग पैरा मिल्टरी और्गनाइजेशन है ऐसा भी मान लेते हैं यहां स्वयंचो को ने सब ने मिलके एक गीत गाया और एक व्यक्तिकत भी गाया गया तो हो सकता है कोई समझे कि संग कोई अखिल भारतिया संगीत चाला है संगे अध कि अब यह सब बाते संगल में होती हुवी दिखती है लेकिन संगीत चाला वियायम चाला यह संग का रूप नहीं है कि संग के सब स्वयंचों के मिलकर एक लाज 30,000 से ऊपर कि भीभिन्द संगतों के मद्यम से ट्रस्टों के मद्यम से सेवा कारिय शारे देश में चलाते हैं लिकिन शंग सर्विस और्गनाजिएशन कि यह सारी बाते जो हम देखते हैं हो रही है संग protest कर रहे है क apprentices ने उनकी विचार दिया हैं संगने उनकी संसकार दिया है संग से प्रेना मिलती है वो समाज के लिए जहां अवश्यक है उनको लगता है वहाँ काम करते हैं सब को साथ लेकर चलने की कला संग में सीखी है तो जल्दी ही बढ़ जाते हैं अगरणी हो जाते हैं सांग प्रामाणिक्ता से निस्वार्थ बुद्धि से काम करते हैं समाज का विश्वा सर्जित करते हैं पर नतुं यह उनका किया हुआ काम है स्वतंत रहे अलग है स्वायत्त है और बढ़ने के बाद च्वावलम भी हो जाता है संग पर निरभर नहीं रहता हूं कुछ लोग मानते हैं वैसा उनका कोई रिमोट और डायरेक्ट कंट्रोल संग के पास नहीं रहता उसकी अरशक्ता नहीं है संग को स्वयम सेवत संग के सावस्कारों में रहकर संग के धिय को न भूलते हुए सबके प्रतिस्नया में को मन में रखकर अच्छे काम करें इसके लिए वो स्वतन्त रहें उनको तैयार करने की यह जो पद्धती चलती है वो संग है और यह पद्धती विश्व में एक सबसे बड़ा स्वयम सेवी संगतन तैयार करना इसके लिए नहीं चलिए भारत में रट्रियस वहम सेवक संग का प्रभावी दबाव गट खड़ा करके उसके दबाव में सब कुछ बद इसके लिए नहीं चल रही है संग डेश में संगठन खड़ा करना नहीं चाहता पूरे देश को ही संगटित करना चाहता है समाज में दबावगट खड़ा नहीं करना चाहता पूरे समाज को ही संगटित करना चाहता है कि आज समाज में बहुत सारे लोग संग में हैं बहुत सारे नहीं भी है कुछ है जो विरोध भी करते हैं कुछ है जो न्यूट्रल है ऐसा कहा जाता है परंतु इन सब को जोड़ना है पूरे समाज को ही एक शक्ति के रूप में खड़ा करना है क्योंकि भारत वर्षे इस प्रकार शक्ति संपन्न होकर सामर्थ संपन्न होकर खड़ा हो यह विश्व की आवश्यक्ता है गत दो हजार वर्षों से अनेक प्रकार के प्रयोग करके विश्व ठक गया सब का सुख शाश्वत सुख कभी फीका नव पढ़ने वाला सुख यह सब जीवों के लिए लक्ष रहता ही है प्रकृती ने दिया है उसके लिए बहुत सारे प्रयोग हुए दुनिया में आदुनिक दुनिया में और उन प्रयोगों के चलते उन प्रयासों के चलते मनुष्य की सुख सुविदाओं में मनुष्य के साधोनों में मनुष्य के ज्ञान में बहुत बड़ी प्रगती हुई बहुतिक सुख देने वाली बहुत सी वस्त्वे उत्पन्न हुई बहुतिक सुख को पाने के बहुत से साधन प्राप्त हुए उसके लिए मनुष्य को लंबे समय तक सक्षम रखने वाली भी बाते पैदा हो गई लेकिन सुख नहीं बड़ा परियावरण का संकट खड़ा हो गया सुख नहीं बड़ा असमाधान बड़ा अत्मत्य बड़ी परिवार तूटने लेके साधन संपन्न विज्ञान, संपन्न मनुष्य उन साधनों का उपयोग मनुष्य कल्यान के लिए करने के बजाएं युद्ध के एक से एक प्रदत अस्त्र उत्पन्न करने के लिए करके आपस में लड़ता है और कलत हमानए है हुँसा रुकी नहीं है और इसलिए आज के दुनिया चाहती है कि हमको कोई नया रास्ता मिले हमारी दुर्ष्टी में हम विश्वकों जैसा समझते हैं उसके आधार पर हमने सब प्रयोग कर लिए अब हमारी दुर्ष्टी के आधार पर हमारी समझ के चलते कोई नया रास्ता निकलने वाला नहीं है को लगता है अधिक पूर्ण है कि अधिक सटीख है कि उसके आधार पर हमको रास्ता दिखाने का काम भारत ने करना चाहिए कि और इसलिए भारत बड़ा होना यह दुनिया की आवश्च्टा है हमारी तो है ही क्योंकि हम जानते हैं कि व्यक्तिकत रूप से या एक कुटुम्ब के रूप से भी हमको सुखी होना है तो हमारे देश को सुखी होना पड़ेगा हमको प्रतिष्ठा चाहिए तो हमारे देश को प्रतिष्ठित करना पड़ेगा हमको सुरक्षित होना है तो हमारे देश को सुर और इसलिए संपूर्ण देश को सुरक्षित रख सकने वाला विश्व में उसको विश्व गुरु पर प्रतिष्ठित कर सकने वाला संपूर्ण देश को बल संपन्न सामर्थ संपन्न सर्वांग सुंदर सुखी देश बना सकने वाला समाज खड़ा करना यह आवश्चता है क्योंकि देश में परिवर्तन तब आता है जब यह काम होता है कि देश में अनेक प्रकार की परिस्थिती रहती परिस्थिती पर उपाय करने वाले भी रहते हैं परिस्थिती में परिवर्तन लाने के लिए प्रयास करने वाले रहते हैं लोगों की आवशक्ताओं को लगकर संगर्श करने वाले लगते रहते सदा सर्वता रहते आए इनका अब आओ किसी देश के किसी समाज में कभी नहीं रहा परंतु जिंजिन देशों में प्राचीन समय छोड़ दीजिए इतिहास काल भी छोड़ दीजिए अर्वाचीन समय ने जिंजिन देशों ने प्रगति की उनका इतियास देखेंगो तो पता चलागा कि किसी विचार को किसी व्यक्ति को किसी समूह को किसी सरकार को श्रेय तो मिला निमित तो कोई होता है उसी के खाते में यश लिखा जाता है परंतु उस यश का संपन्न होना इसकी प्रक्रिया का अध्यान किया तो सो से लेकर डेड़ सो वर्ष तक उस देश में समाज को खड़ा करने के प्रयास हुए क्योंकि सारे दुखों के मूल में समाज की स्थिती रहती है जैसा समाज है वैसे उसको नहता मिलते है वो काम करते है आये समाज से ही है जितनी समाज की उँचाई है उतनी ही उनकी उँचाई है और इसलिए संपूरा समाज को संगठित करना ये सब बातों के मूल में आवश्यक उपाय है राजा अपने नित्यक्रम में सुबह जल्दी उठके गर में थोड़ा सा व्यायम करके बाहर निकला और रोजका उसका नियम था गोड़े पर बैटकर रपेट करना आधा गंटा अगले ही दिन एक नया गोड़ा लाया था दूर से अर्बस्तान से वो गोड़ा लाया गया था पंचलक्षणी सुन्दर अश्वा था बहुत सबल था राजा उस पर बैठा उसने एडी लगाई लिकिन गोड़ा हिलने को तैयार नहीं लाग प्रयास किये गोड़ा हिली नहीं रहा है अड़ गया चलो आज अपना नियम तूट गया कल डबल रपेट करेंगे ऐसा सोच के राजा वापस आया अस्तान वगर करके नास्ते के लिए बैठ गया देखता है तो नास्ते में जो रोटी या थी सब जल गई तो नास्ता करने का मने ही उसका बदल गया चलो नास्ता के बाद बाखोला तो जितने पान थे अंदर वो सब सड़ गया तो राजा बड़ा विचार मगन होकर थोड़ा सा जिसको अंग्रीज में कहते हैं मूड आफ होकर दरबार में पहुंचा जैसे इस थाना पन्न हुआ प्रधान जी को उसने की प्रश्ण परश्ण प्रधान जी बताई और राजय की प्रश्ण पूछे गोड़ा क्यों गोड़ा रोटी क्यों जली पान क्यों सड़ा अब दर्बार का काम समापत ही नहीं हो इसका उत्तर ही नहीं मिले फिर कोई एक बुड़ा अनुबिवी था राजदानी के शहर में समझदार आदमी इसलिए प्रशिद्धा उसको भुला के लाया उसने राजा का प्रख्ण सुदा और रुस्तिका महाराज इसका उत्तर है गुमाया नहीं इसलिए गोड़ा अरता तब है पहले उसको गुमाते हाथ को पकड़ कर जिस मैदान में रपेट करनी मैदान दिखाते है वो जब तक मैदान पता नहीं होता है तब तक वो हिम्मत नहीं करता है गोड़े को गुमाना पड़ता है रोटी सेखते समय उसको भी गुमाना पड़ता है प तो घुमाया नहीं इसलिए सब प्रट्णों का इकी उत्तर है वैसे हम जैसे भी आज है ऐसे क्यों है हमारी स्थिती बदली देश की बिस्थिती बदली हम जागरुत नहीं थे तब गुलाम थे गुलाम का कोई करेंड नहीं था हम पर राज करने वालों से हमारी जनसिंक्या बहुत ज़्यादा थी उनका जो विचार तत्वध्यान है वो अधूरा था हमारा विचार तत्वध्यान पूर्ण है और हमारे तत्वध्यान को प्रत्यक्ष साक्षात करने वाले हमारे पास प्रामानिक प्रयास करने वाले सभी नेताओं के मन में यह प्रशन था और अपने प्रामानिक प्रयासों के अनुबहों से उसका उत्तर भी उनके मन में था सब के मन में एक सा उत्तर था कि उत्तर यही था कि हम जिजबान जिन जिन बातों के लिए प्रयास कर रहें वह बाते तो हो जाएगी जो विशय हमने हाथ में लिये हैं उनके हल निकल जाएंगे लिकिन वो विशय फिर से खड़े नहीं हो गए इसकी क्या गरंटी है अंग्रेश कोई पहले नहीं थे हमको गुलाम करने वाले यह अक्रमनों का ताता तो सिकंदर के पहले से शुरू हुआ शकहून, कुशान, यवन, बाद में मुगल, तुर्क, पठान, अफगान, बाद में ब्रिटिश, पॉर्टुगीज, डच, सारे लोग सब लोगों को अमला करने के लिए भारतवर्श ही मिला भारतवर्श की हवा उनके लिए अनुकुल नहीं थी यहां के शुरूविर लोगों से उनके पराकरम की तुलना भी नहीं हो सकती इतने हम से एठाते पराकरम में इस इस्वी सदी एक से इस्वी सदी सत्रा सो तक हम आर्थिक दुट्टी से दुनिया में पहले देश थे किसी मामले में हम कम नहीं थे और मुठिवर संख्या में आके इन लोगों ने देखते देखते उत्तर दक्षिन पुरपश्चिम देश को गुलाम बना दिया यह क्यों हुआ क्योंकि समाज में कुछ दोश घुज गए हैं समाज की स्थिती ठीक नहीं है समाज की इम्यूनिटी कम हो गई है इसलिए हर कोई वाइरस उसको गिरा सकता है संग के संस्थापक डॉक्टर हिडगिवार ऐसे सब कारियों के प्रत्यक्ष अनुभव ले चुके काहरे करता थे प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से उन्होंने काम किया क्योंकि जीवन में उनके लिए दूसरा देह नहीं था बच्वन में अनाथ हो गए थे परिवार की जिम्मेवारी का प्रष्ण नहीं था छोटे भाई थे देश के लिए काम करते हैं और उसमें उन्होंने प्रतिग्या की थी कि इस जीवन में केवल इस देश के लिए सारी शक्ति लगाएगे और इसलिए समाच जीवन में समाच को उठाने के लिए देश को जगाने के लिए देश को स्वतंत्र करने के लिए जो जो चलता था सब में उन्होंने भाग लिया प्रामानिक्ता से निस्वार्थ बुद्दे से तनम अधन धन पुर्वक कार्य किया उनका स्वयम का चिंतन अध्यन भी था सब कार्यों के उनके समकाली जो धुरीन लोग थे उनके साथ उनकी भेट वी थी चर्चाय हुई थी हुआ करती थी लोक्माने तिलग जी सावर कर जी डक्टर बाबा साब अम्मेड कर मात्मा गांडी जी बाबु सुभाष चंद्रबोस मदन मोहन मालविय भगत सिंग चंद्रशिकर आजाथ ऐसे सब लोग उनके संपरक में थी क्योंकि इन सब के कारियों में कुछ न कुछ हिस्सा उन्होंने उठाया था और उठाते रहे थी चर्चे होती थी तब उनको पता चला कि मेरा जो अनुभव है और मेरा जो निश्कर से है सब के मन में वही बात है कि हमने जो काम लिया है वो तो सफल हो जाएगा लेकिन सदा के लिए रोग हट जाएगा है फुरसत में नहीं है इसको करने के लिए तो सब काम छोड़के मही ही यह करता हूं साथ आठ वर्ष उन्होंने प्रयोक किए परिवर्तित करना समाज को परिवर्तित करने का काम करने वाला कार्यकरता देश भर में खड़ा करना आत्मविश्वा सुत्पन्न हो और सब समाज जिनको अपना मानता हो अइसे कार्यकरताओं के समुह गाओ गाओ में और शहरों की बस्ती बस्ती में खड़े करेंगे तो परिवर्तन के नायक के रूप में समाज उनके साथ अपना आचरन बदलेगा बिल्कुल यही कलपना श्री रविन नाथ ठाकूर के स्वदीशी समाज नामक निबंद में आपको पढ़ने को मिली विचार के नाते संगने नहया कुछ नहीं किया युगानु युग से चलती है अपनी सनातन परंपरा में अभी तक जितने विचार प्रयोग हुए वो सब देखकर उन सबसे लेकर यदि कोई कमी किसी में हो तो उसको निकाल कर एक युगानुकूल पद्धती समाज को संगटिच करने की खोजी उसका प्रयोग चल रहा है संतान में साल पूरे हो रहे हैं उसका नाम राक्ट्रियस वाइंचयोक संगय है क्योंकि यह आदत करने का काम है रोज करना पड़ता है सब भूलो शाखा में आओ शाखा में आओ शाखा में क्या करो यही जो कारिक्रम आपने देखे डिखने में तो कुछ बड़े महत्तो पुरुन अगर लगते नहीं हाथ बाजू करो आथ उपर करो फिर से बाजू करो कौन सा समाज परिवरतन भाई इसमें क्या राटर राटर का क्या होने वाला है क्या इस हाथ की हवा लगकर कुछ होने वाला है क्योंकि यह हाथ हिलाने से क्या हुआ है वो आज प्रत्यक्षा है स्वेहम से ओक जो कर रहे हैं वो समाज देख रहे हैं क्योंकि जो काम करना है वह बड़ा महत्वपूर्ण काम है वैसे ही बड़ा कषिन काम है इस देश के लिए हमको काम करना तो इदेश क्या है इसकी स्पट्ट्र समझ चाहिए यह मरा भारत है कि यह कब से आया कि इस पर्ट्र नहीं है कुछ लोग कहेंगे 1948 के बाद हमारा देश बनाओ क्योंकि उन्हें यहीं देखा है कि एक सरकार होती है तो एक देश होता है उन्होंने कभी अनेक सब्ता है एक एग देश में ऐसा देशी देखा नहीं दुनिया नहीं देखा है दुनिया में राट्र कहने से नेशन स्टेट ऐसा ही मानते है जब तर स्टेट है तब तक नेशन है नेशन ये उत्पत ये स्टेट के हमारे या अलग है पहले से अलग है हमारे या राट्र का प्रमुग घटक है जनपदवती भूमी याने ऐसा समाज जिनके सामने समान उद्देश्चा है और वो किसी एक भूमी से अपना नाता मानते हो उस भूमी पर रहने वाले परमपरा से हमारी पुन्य भूमी यह है हमारी धर्म भूमी कर्म भूमी यही है भारत वर्शन हमको दूसरा जैस नहीं है यह हमारा है और सदियों से हम इसको मात्रू भूमी मान रहे है माता भूमी है भूमी हमारी बाता है भूमी है ने सारी सारा ग्रह होता है ना प्लैनेट अर्थ लिकिन आगे का है पुत्रो हम पृथिव्यां पृथवी सब्द भी उसी अर्था में प्रेयोक करते हैं लेकिन पृथवी सब्द की विद्पत्ति में पृथू राजाने कुर्शी योग्या बनाई भूमी इसलिए वो पृथवी है ऐसी भूमी कोनसी है यह हमारा भारत विष्णुपत्नी नमस्तुब्यं पादस परशंग शमस्वनी है पुरा रकाल से हम कह रहे है हिमालयम समारभ्य यावद हिंदु सरोवरं लिए निर्मितं देशं हिंदुस्थान परचर किस देग यह प्राचीन हिंदुस्थान देश और उसमें रहने वाला हिंदुसमाज उ और हम इस देश में रहने वाले सब लोग एक धेह से अनुप्राणित है हमको यह बताए कि अपना जीवन ऐसा रखो कि आपका जीवन देखकर अन्य लोगों के जीवन बन जाए वो जीवन अच्छा है कि तुम कितना कमाते हो और तुम कितने इलेक्शन जीटते हो और तुम कितना पैसा जमा करते हो यह महत्व की बात नहीं महत्व की बात है कि तुम जितने बड़े बने उतना सब को बड़ा किया की नहीं तुमने जितना कमाया वो सब में बाटा की नहीं तुम अगर कहीं राजा बन गए तो धर्मराज्य चलाया की नहीं कहीं पर तुमने जीत लिया तो वो धर्म विजय था कि कौन सा विजय था असुर विजय था धन विजय था कि धर्म विजय था यह पूछा जाता है हमारी एक निश्चित दागना है हमारे एक सामने हमारे पुर्वजोंने दिये रखा है सत्य को जानने के लिए त्याग मैं जीवन कैसे जीना सारे विश्व को बताना इसकी इच्छा हमारे अंतरमन में रहती है ие कुछ लोग जानते हैं बोल सकते कुछ लोग जानकर बोल नहीं सकते कुछ लोग जानते नहीं हैं लेकिन प्रसंग आता है तो फुट पड़ता है कि इसलिए हम एक समाज है हम एक जन पद है और ओर हमारी भूमी भारत वर्श है बाकी सारे बाते राज्ज्ण बल दुर्ग कोश्व अमात्य सुरूद्ध यह सब बाद में आता है हम राट्रा इभी धता के राट्र पहले से हैं और हमारे हं इन सब विध्यता का स्वीकार और स्वागत है क्योंकि सारी विध्यता है एक ही सत्य का अविश्कार है इसको हम जानते हैं दुनिया की भाषा में आज कर बोलते हैं unity in diversity लेकिन वास्तों में तो हमने यह डाइवर्सिटीज उफ यूनिटी इसको अनुभाव किया है और उसको अनुभाव करने वाले आज भी हमारे जेश में मिलते हैं है उसके कारण सारी भाषाए सारे पंथव उपण्थ डेवी-देवताय खान पान रिकिवाच के अनेको प्रकार मत मतांतरों के अनोक्य विचार तत्वज्ना यह सब हमारे जेश में पहले से शास्तरा आर्थ होते हैं सम होते हैं परण्तु यह सब होने के बाद भी हम एक राष्ट रहे हम एक समाज है हम हिंदू समाज है हमारा हिंदू राष्ट रहे हम सब भारत बाटा के पुत्र है हम सब उनी पूर्वजों के वहुशज है जिनों ने ये का एकंसद विप्राब हुदा बदनती है जिनों ने ये लक्षा हम को दिया है ये तद्देश प्रसूतस कोई भी हमारे देश में रहने वाला दूसरा नहीं है चालिस जार वर्षों से हमारा डी एन एक है पूजा किसी की कोई हो या कोई पूजा न भी करता हूँ खानपान रितिरवाज कुझ भी हो रहनसन का प्रकार कुझ भी हो विचार तत्वन्यान कुझ भी हो हम है वही आज हम मानते कुझ भी हो वस्तविक्ता यह है वैद्ञानिक दुरुष्टी से अईतिहासिक दुरुष्टी से तरक से और प्रत्यक्ष अनुभव से हम सब हमाजे है हमारा अन्दोर्ट तू हर रहत है हमको जोड़ती है कि हम अलगता को अभिशप नहीं मानते हम अलगता को अपने जीवन का अलंकार मानते है है यह हिंदु दुर्ष्टी है, हिंदु दुर्ष्टी के आधार पर सनातन काल से चलता आया हुआ समाज जीवन इस भूमी में खड़ा हुआ, यह हमारा देश है, यह स्पष्टकल्पना होनी चाहिए, उसके लिए इस देश को जाना चाहिए, भारत को जानो, जानकर उसको मानन चाहिए, क्योंकि यह शाश्वत बात है, यह रहने वाली बात है, नाही तयास जगती अमरत्व प्राप्त धाले, ते ज्ञानती कलाते सरवत्व नष्ट धाले, आम्मीच पाही लेले है आदियंत त्यान से, इस दुनिया में अनेक देशों को उड़ता, बिगड़ता, बनता, नटो होता हमने देख लिया है, हम उसके भी साक्षी है, हम है, थे है और रहेंगे, इस देश को जानना, इसके हमरता के इस रच्ष को जानना, इसके रूप को जानना, इसके आत्मा को जानना, और केवल ज जानना नहीं हमको राष्टर की पूजा करनी है भारत माता की पूजा करनी है राष्ट्रा अर्चन करना है तो पूजा कैसे करती है करते हैं पत्र फल फल पुष्पो वगरे उप्चार है वास्तोविक पूजा वो होती है जिसकी पूजा करना वैसे बनो तो भारत को जानो भा बारत के सब भाषा है हमारी भाशा है है भारत के सब प्रकार के लोग मेरे अपने भारत के सब पंथो उपवन्तों सब वह हमारे ही है इस इस पर मैं चलूँगा श्रद्धा पुर्वक्त चलूँगा लेकिन इन सब विधताओं का मैं सम्मान करूंगा आदर करूंगा उनके विकास में मैं मेरा हत लगाओंगा सब के साथ चलूंगा सब को साथ लेकर चलूंगा क्योंकि मैं जन्मा हूं किसी प्रांत में बोलता हूं किसी भाशा को को पूछता हूँ किसी भगवान को खाता हूँ कुछ पहनता हूँ कुछ परंतु मैं पूरे भारत के साथ मन से एकाकार हूँ कोई भी चीज भारत की मेरे लिए विदेशी नहीं है पराई नहीं है वो मेरी अपनी है ये व्यवार में लाना आदत करनी पड़ती है सद्भावना से व्यवार करना है ऐसा होने के बाद अपने व्यवार को सद्भावना पुर्ण बनाना पड़ता है दूसरों को देखना है कभी भी नकार आत्मक दुर्ष्टी से नहीं देखना दूसरों के प्रति शत्रुता का भाव दुरी का भाव द्वेश का भाव कभी रखना नहीं सब के कल्यान की इच्छा रखना स्वयम किसी के दुश्मनी के शिकार न बने द्वेश के शिकार न बने स्वयम किसी से मार न खाए इतना सबल होना तभी ये सद्वावना शोगा देती है नहीं तो दुर्बलों को इलाज नहीं रहता दूसरों के प्रति सद्वावना रखे बिना दुर्बलों की सद्वावना नाटक होता है हमको सद्वावना का नाटक नहीं करना है मन से सबके प्रति सद्वाव रखते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हमको कोई खत्रा नहीं किसी से हैं कोई हमको धक्का नहीं पोचा सकता इसके बारे में हम आश्रोस्त इतना बल हमारा है और इसलिए हमारी दुख्टी क्या है वसोद भी वह कुटुम्बकम ये सब कुछ हमारा है सब कुछ हमारे अपने हैं इस सद्वावना के विवहार को अपने गाउं से प्रारंब करना जात पात के भेत को कभी भी आचरण में याने देना क्या व्यक्तिकता चरण सामाजी का चरन अपने कुटुमबक वाता वरन अपने आजी विका के स्थान पर कभी भी मनुष्यको आती पंत्र प्रांथ भाशा के इससे नहीं देखना क्या उसके साथ अपनफ्वका व्यवार करना चahu कि एक दूसरे को देखकर सुधार के प्रेना होनी चाहिए ऐसे जीवन का उधारण रखना कि और ये सारा जीवन हमको जिन से मिला है उनको वापस देना है हम पर कर जाए हमारी परमपरा में तीन प्रकार के रुण मानते हैं कि देवरुन पित्रुरुन और रुषिरुन कि देवरुन है सुरुष्टी का हमारे देवता सुरुष्टी की शक्तियों के प्रतिक है पंच महाभूत हमारे देवता है रमण महरशी ने कहा है अश्टमूर्थी कौनसी अश्टमूर्थी पृत्वी आप तेजवायों हकास सू सब्सक्राइब गैं जीवनी Normand Ka Jira को जुवनी शक्ति का प्रतिक है चंडर जो मन का प्रतिक आप और जीव कि यह यह देवता शुरूप है और आगरे इंद्र विद्यूत के स्वामी है मेगह के स्वामी है वरुण जलक देवता अगनी सास्ट अगनी इनके चलते अमारा जीवन इनका शोषन नहीं करना पर्यावरण की समस्यां खड़ी नहीं करना आपने आच्रेट से कि विकास को सोचना तो पर्यावरण को सुरक्षित रख्ये कैसे चलना यह सोचना कि यह अच्छ बहुद्ध सब के लिए बने हैं हमारा आचरन पर्यावरन मित्रताका हो मेरा मेरे कुटुम्ब का मेरा सामाजी का आचरन मेरा अजीविका के क्षेत्र में आचरन तो उसके परिणाम से दिरे दिरे समाज का आचरन बदलेगा पित्रूरुन हैं, हमारे पुर्वजोकारुन हैं, उन्होंने त्याग बलिदान किया, अपना पसिना खुन भाया, तब हम अपने संस्कारों को सुरक्षित रख सके, उनके स्मारगों का जतन करना, उनके स्मरण का जतन करना, उनके आचरण को अपने आचरण से आगे बढ़ा सब्सक्राइब लोगों में भी अच्छे लोगों सकते हम अच्छा ही देखे अपने मुल्यों के कसोटी पर अच्छा आचरन कैसा होता है हमारे आप परंपरा चली है आज भी उसके जीवन तो उदारन हमारे मुल्यों के है कि बहुत लोग है जो त्यक करते हैं समाज के लिए कि बहुत लोग हैं जो स्वधेशी स्वभाशा स्वभुपाशा पर अटल रहकर और समाज को आगे बढ़ाते हैं कि हमारे चारों और जीवन तो उधारन है हमारी इतनी लंबी परमपरा है उसको जानना उसका अनुकरन करना और रुशिर उने है ज्ञानी लोगोंने हमारे लिए ज्ञान का खजाना दिया है चतुरुवेदा पुराणानी सर्वोपनिसदस्तता रामायनम भारतमच गीता सतदर्शनानीच जैनागमाह त्रिपिटका गुरुग्रंथ सतांगिरा एशद ज्ञान निजिश्रेश्ट पूरे जीवन का तत्वद ज्ञान ज्ञान विज्ञान सहित हमारे सामने है इस हमारी संपदा का जतन स्मरण उसको बढ़ाना यह करना है रुणमोचन का काम तीसरा काम है और ऐसा करने के लिए जीवन को एक अनुशासन में बानना अपनी परंपरा के मुल्यों का अनुशासन है कि साथ साध अपने देश ने सरवसामति से मान्य के समिधान का अनुशासन है आप अब हम तरकिय राज्य में नहीं है हम अपने राज्य में हैं तो हमारे आचरण में सयम कैसा होना चाहिए कानून व्यवस्था नियम का पालन कैसे करना चाहिए हमारा उदारण होना चाहिए यह चार काम है जो करने से देश बढ़ा होगा यह सब को करने पढ़ेंगे करने पढ़ेंगे तो इसकी आदत करनी पढ़ेंगे क्योंकि सारे काम बुद्धी से मानने होते हैं मन से भी मानने होते हैं लेकिन करने में आदत के आरण आदमी चूप जाता किस्सा बता थे ऐसा एक आजमी जा रहा हो उसका मित्र सामने से हता है पुष्टा एका जा रहे हो जीवन से थग गया मैं मरने जा रहा हूं अभी ट्रेन जाएगी उस ट्रैक से वहां में सोने वाला हूं टुकड़े हो जाएंगे मेरे छुट जाओंगा दुनिया से अरे कर दुनगा यह का तुन बरुणगा तर लिकंड़े कि रधग जाएंगे मु ले गारा और वाल्भेर आज टू लिए अरू घर्टी ब हुगिए तुख लो जाया आ थैस्सा फे हमिज् से बाते है तो सुर्पित सुनों आप जाल्पित नहीं आई और दू मुन स्क्रिक्राम एक घंटे की साधना अपने जीवन में रोज की दिनचर्या का अंग वनानना यह अपनी साधना है, यह संग की साधना है, इसको संग समाज की साधना बनाना चाहता है, घर से बाहर निकलो, अपने देश के बंदूओं के साथ, वो कौन है, कहां से आते हैं, कहां जन में, कुछ विचार मत करो, कितना कमाते हैं, हमीर है की गरीब, कुछ मत विचार करो, समा हुए खेल के लो मात्रुभिमी के भक्ति के गानगाव पुर्वजों के पराक्रमी कथाओं को सुनकर अपने शरीर में वीरोप्रत का संचार करवा और भारतमादा की प्रारतना करो रोज करना एक गंडे का वह है शरीरमन बुद्धी देश के कारे के लिए तैयार होती है एक स अपने देहपत पर चल सकता है कि यह संग है कि यह सब को करना है कि एक घंटे की साधना करना और फिर अपने जीवन में समाज की आवश्यक्ता को पूर्ण करने वाला या समाज के अभाओं को दूर करने वाला या समाज की तुटियों में सुधार लाने वाला कोई एक काम च पुर्वक करना कि उस काम को भुनाने की कभी नहीं सोचना बहुत सेवा की अब मुझे वर्टदो ऐसा नहीं कहे नuciónव सके लिए काम नहीं है कि संग में स्वैम से फक बहt कुछ करते हैं समाज के लिए बılanे करते संग के लिए विकरते उनको थैंक्यू भी नहीं बोलते, धन्यवाद भी नहीं बोलते, अगर कोई स्वैंशक बैठक में मुझे पूछता है, मैं संग में आया हूं, मुझे क्या मिलेगा, मैं कहता हूं, कुछ नहीं मिलेगा, तुम्हारे पास कुछ है तो वो चला जाएगा, हिम्मत है तो आओ, सं नार्था मन में है तो संग से दूर रहो उसमें तुमारा भी बला है हमारा भी बला है क्योंकि यही रास्ता है दूसरा रास्ता नहीं है अपने जैश के स्वतंत्रता के लिए काम करने वाले और स्वतंत्रता के बाद अपने जैश को बढ़ाने वाले जितने लोग है उनका सहि समाज को सद्गुनों में सुशिक्षित करते हुए एक बनाकर देश के लिए जीने वरने का उद्दम करने वाला समाज बनाना तभी भारत के भाग्य का उदय है और हम देख रहे हैं जितने प्रमान में यह हो रहा है संगतु इसी के लिए प्रयास करता है और भी लोग है सब के करने के परिणाम सुरूब जैसी जैसी समाज की समझ बढ़ रही है जैसे जैसे समाज की दुरुष्टी स्पट्टो हो रही है वैसे वैसे भारत की उन्नती हो रही है कि सतंद्रता के बाद आज के क्षण तक का प्रवास अगर हम देखेंगे अपने देश का तो देश के उन्नती के रेखा को आप समाज के उन्नती की रेखा के साथ समानतर पाऊगे जब जब समाज के गुणों की उन्नती एकता की उन्नती की पराकाष्टा थी तब देश भी किसे न किसी रूप में दुनिया के जिवन में किसी गुण की या किर्ती की पराकाष्टा पर था आज है बहुत दिनों से पहुंचा है और उपर जा रहा है उसको उस यात्रा को प प्रिक्षा इसमें हो जाती है और हमारी संख्या वगरे समाज देखता है लिकिन उसके लिए कार्यकरम नहीं है यह कहने के लिए है कि देखो हमारी कार्यपद्दती ऐसी है उसके परिणामा सर्वत्र गुंज रहे हैं आप सब लोगों को भी संग का अंग बनकर काम करना चाहिए इस रोज की साधना को अपने जीवन का अंग बनाकर डेश के लिए कुछ करने लायक हमको बनना चाहिए और पिर अपने अपने विचार से या संग की योजना में बैठकर समाज के भलाई का काम करना चाहिए जिस कार्य के कारण समाज में सद्गुनों का एकात्मता का आत्मीयता का वातावरंड बनेगा और हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे खान पान रिति रिवाश के भेद, पंठ संप्रदाय के जाती के भेद, सब प्रकार के भेद, मतबत अंतरों के भेद भी छोड़कर हम सब एक निरने करके चलेंगे संग अच्छ द्वम, संवद द्वम, सम्वो मनाव सी जानता, यह संग है इतने सारे लोग है इतने प्रकार के लोग है सब के अलग-अलग विचार अलग अलग प्रुष्ठ भूमिय हैं मिलके विचार करते हैं जो सब का तय होता है वो मेरा विचार होता है संगटित समाज का ये लक्षन है शक्ति संपन समाज चाहिए जो ना भहे दे तो काहू को ना भहे जानता आप ऐसा समाज चाहिए ऐसा समाज निर्मान का ये काम है इसको किये बिना ना दुनिया की भलाई है ना देश की भलाई है ना हमारे आपके हमारे परिवारों की भलाई एक पंध में तीन-तीन का साधने वाला ये काम है हम सब का काम है इसलिए हम सब लोगों को इसमें जुड़ना चाहिए संग को बढ़ा करने के लिए नहीं देश को बढ़ा करने के लिए कल इतिहास लिखा जाएगा हम सब मिलके करेंगे तो यह लिखा जाएगा कि समाज इस तर वैभव अमर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे इस वृत्ति के लोग है इस वृत्ति को अपने आप में स्थिर करते हैं और इसलिए आज के प्रसंग पर मेरा आपको यही आवा रहे है कि संग में आईए आने में कोई फिस नहीं है कोई नियम नहीं है जाना भी आपके मर्जी स जब चाहे आप जा सकते हो लेकिन आईए छे महना एक साल दो साल संग को अंदर से देखिए और देखने के बाद जब आपको यह प्रतित होगा कि उस दिन मौन बागवत अपने भाशन में संग के बारे में जो-जो का था वो सब संग में है तो फिर संग के कारिकरता बनिये ऐसा नहीं होगा तो क्या करना आपका स्वातंत्रे ऐसा है तो भी क्या करना आपका ही स्वातंत्रे लेकिन ऐसा है यह जब आप जानेंगे तो आप संग से दूर नहीं हो सकेंगे और इसलिए एक प्रार्थना में आपको करता हूं एक निवेदन आपको और आपके सामने सब्सक्राइब कर संग के कार्यक्राइब को देखना हिताइशी बनकर वावा करना इससे नहीं होगा हमको स्वयम से वग बनना पड़ेगा कार्यकरता बनना पड़ेगा आप जल्दी ही ऐसे बन जाएंगे इस आशा और विश्वास के साथ आप सब को धन्यवाद देता हुआ म इसलिए उसके जैसा हुई है कि ऐसे ही आज के काल में संदे जैसा काम दूसरा कोई चलता नहीं जिसके साथ इसकी तुलना करके इसको जाना जाता है ऐसा कुछ नहीं है और इसलिए फ्राम नोन टू अन्नोन यह रास्ता बन हो गया है कि संद को जानना है तो संद को ही जानना पड़ता है और जानने में भी बड़ी कठेना हिया है दूर से देखके संद पता नहीं चलता है दूर से देखेंगे तो कई प्रकार की गलत फाहिमिया हो सकती है अब यहां स्वयम्चोकों ने भी आयाम योक्का प्रदर्शन किया तो पहली बार देखेगा तो उसको लगेगा संद कोई अखिल भारतिय जिम्खान आये क्या सब गणवेश में हैं इसलिए बिना जाने कुछ लोग पैरा मिल्टरी और्गनाइज़ेशन है ऐसा भी मान लेते हैं कि यहां सवयन्चोकों सबने मिलके एक गीत गाया और एक वेक्टिकत भी गाया गया तो हो सकता है कोई समझे कि संद को या खिल भारतिया संगीत चाला है अब यह सब बाते संगह में होती हुई दिखती है लेकिन संगीत शाला व्यायम शाला यह संगह का रूप नहीं है संग के सब स्वेंचों के मिलकर एक लाग तीसाजार से ऊपर विभिन्न संगतों के माध्यम से ट्रस्टों के माध्यम से सेवा कारिया सारी देश में चलाते हैं लेकिन संग सर्विस और्गनाजेशन नहीं है कि यह सारे पाते जो हम देखते हैं हो रही है संग के स्वैंचों कर रहे हैं अ कर्फे वह इनका अपना करतुर्था और जो संग रिजा नयुक्षार दिया है संग ने उनको संस्कार दिया है अ संग से प्रेना मिलती है वह समाज के लिए जहाँ अवश्चक यह उनको लगता है वहां काम करते हैं कि प्रमानिक्टा से निस्वारत उद्धी से काम करते हैं समाज का विश्वा सरजित करते हैं परन्तु यह उनका किया हुआ काम है स्वतंत रहे अलग है स्वायत्त है और बढ़ने के बाद स्वावुलम भी हो जाता है संग पर निर्भर नहीं रहता हूं कुछ लोग मानते हैं वैसा उनका कोई रिमोट और डायरेक्ट कंट्रोल संग के पास नहीं रहता उसकी आशक्ता नहीं है संग को स्वायम सेवत संग के सावस्कारों में रहकर संग के धिय को न भूलते हुए सबके प्रतिस्नया में को मन में रखकर अच्छे काम करें इसके लिए वो स्वतंत रहें उनको तयार करने की ये जो पद्धती चलती है वो संग है और यह पद्धती विश्व में एक सबसे बड़ा स्वयम सेवी संगतन तैयार करना इसके लिए नहीं चलिए भारत में रट्रिय स्वयम सेवक संग का प्रभावी दबाव गट खड़ा करके उसके दबाव में सब कुछ बद इसके लिए नहीं चल रही है कि संग डेश में संगढन्र करना ने चाहता पूरे देश को ही संगतित करना चाहता है श्तार्त के समाज में दबाव गट खड़ा नीं करना चाहता पूरे समय jako संगतित करना चाहता है कि आब समाज में बहुत सारे लोग संग में हैं बहुत सारे नहीं भी है कुछ जो विरोष भी करते हैं कुर आप ऐसा कहा जाता है पुरूंद इंस सबको जोड़ना है है कि पूरे समाज को ही एक शक्ति के रूप में खड़ा करना है क्योंकि भारत वर्षे इस प्रकार शक्ति संपन्न होकर सामर्थ्य संपन्न होकर खड़ा हो यह विश्व की आवश्च्छता है कि गत्त 2000 वर्षों से अनेक प्रकार के प्रयोग करके विश्व ठक गया सबका सुख शाश्वत सुख कभी फीका ना पढ़ने वाला सुख यह सब जीवों के लिए लक्ष रहता ही यह प्रकृति ने दिया है उसके लिए बहुत सारे प्रयोग होए दुनिया में आदुनिक दुनिया में और उन प्रयोगों के चलते उन प्रयासों के चलते मनुष्य की सुख सुविदाओं में मनुष्य के साधनों में मनुष्य के ज्ञान में बहुत बड़ी प्रगति हुई बहुतिक सुख देने वाली बहुत सी वस्त्वे उत्पन्न हुई बहुतिक सुख को पाने के बहुत से साधन प्राप्त हुए उसके लिए मनुष्य को लंबे समय तक सक्षम रखने वाली भी बाते पैदा हो गई लेकिन सुख नहीं बड़ा परियावरण का संकट खड़ा हो गया है कि सुख नहीं बड़ा असमाधान बड़ा अत्मत्य बड़ी परिवार टूटने लेके साधन संपन्न विज्ञान संपन्न मनुष्य उन साधनों का उप्योग मनुष्य कल्यान के लिए करने के बजाए युद्ध के एक से एक प्रदत अस्त्र उत्पन्न करने के लिए करके आपस में लड़ता है और कल थमान यह हुँसा रुकी नहीं है और इसलिए आज के दुनिया चाहती है कि हमको कोई नया रास्ता मिले हमारी दुर्ष्टी में हम विश्व को जैसा समझते हैं उसके आधार पर हमने सब प्रयोग कर लिए अब हमारी दुर्ष्टी के आधार पर हमारी समझ के चलते कोई नया रास्ता निकलने वाला नहीं है हम से भारत की समझ अब उनको लगता है अधिक पूर्ण है अधिक सटीख है उसके आधार पर हमको रास्ता दिखाने का काम भारत ने करना चाहिए और इसलिए भारत बड़ा होना यह दुनिया की आवश्चता है हमारी तो है क्योंकि हम जानते हैं कि व्यक्तिकत रूप से या एक कुटुम्ब के रूप से भी हमको सुखी होना है तो हमारे देश को सुखी होना पड़ेगा हमको प्रतिष्ठा चाहिए तो हमारे देश को प्र सुरक्षित होना है तो हमारे देश को सुरक्षित रखना पड़ेगा और इसलिए संपूर्ण देश को सुरक्षित रख सकने वाला विश्व में उसको विश्वगुरु पर प्रतिष्ठित कर सकने वाला संपूर्ण देश को बल संपन्न सामर्थ संपन्न सर्वांग सुंदर सुखी देश बना सकने वाला समाज खड़ा करना यह आवश्चता है क्योंकि देश में परिवर्तन तब आता है जब यह काम होता है कि देश में अनेक प्रकार की परिस्थिती रहती परिस्थिती पर उपाय करने वाले भी रहते हैं परिस्थिती में परिवर्तन लाने के लिए प्रयास करने वाले रहते हैं लोगों की आवशक्ताओं को लगकर संगर्श करने वाले लगते रहते सदा सर्वता रहते आए इन इतिहास काल भी छोड़ दीजिए अरवाचिन समय ने जिन जिन देशों ने प्रगति की उनका इतिहास देखेंगो तो पता चलागा कि किसी विचार को किसी व्यक्ति को किसी समूह को किसी सरकार को श्रेय तो मिला निमित तो कोई होता है उसी के खाते में यश लिखा जाता है परंतु उस यश का संपन्न होना इसकी प्रक्रिया का अद्येन किया तो सो से लेकर डेड़ सो वर्ष तक उस देश में समाज को खड़ा करने के प्रयास हुए क्योंकि सारे दुखों के मूल में समाज की स्थिती रहती कैसा समाज है वैसे उसको नहता मिलते है कि वह काम करते है आये समाज से ही ये जितनी समाज की उचाई है उतनी ही उनकी उँचाईए और इसलिए संपूर्ण समाज को संगठित करना ये सब बातों के मूल में आवश्यक उपाय है राजा अपने नित्यकरम में सुब़ जल्दी उठके गर में थोड़ा सा व्यायम करके बाहर निकला और रोजका उसका नियम था गोड़े पर बैटकर रपेट करना आधा गंटा अगले ही दिन एक नया गोड़ा लाया था दूर से अर्बस्तान से वो गोड़ा लाया गया था पंचलक्षणी सुन्दर अश्वा था बहुत सबल था राजा उस पर बैठा उसने एडी लगाई लिकिन गोड़ा हिलने को तयार नहीं लाग प्रयास किये गोड़ा हिली नहीं रहा है अड़ गया चलो आज अपना नियम तूट गया कल डबल रपेट करेंगे ऐसा सोच के राजा वापस आया अस्तान अगर करके नास्टे के लिए बैठ गया देखता है तो नास्टे में जो रोटी या थी सब जल गई तो नास्टा करने का मने ही उसका बदल गया चलो नास्टा के बाद थोड़ा पान खाएंगे दरबार जाएंगे इसलिए पान का डिब्बा खोला तो जितने पान थे अंदर वो सब सड़ गया तो राजा बड़ा विचार मगन होकर थोड़ा सा जिसको अंग्रीज में कहते हैं मूड आफ होकर दरबार में पहुंचा ज अब चलने लगा प्रश्ण और राजा एक ही प्रश्ण पूछे गोड़ा क्यों गड़ा रोटी क्यों जली पान क्यों सड़ा कि अब दरबार का काम समापत ही नहीं हो इसका उत्तर ही नहीं मिले फिर कोई एक बुड़ा अनुबिवी था राजदानी के शहर में समझदार आदमी इसलिए प्रशिद्धा उसको भुला के लाया उसने राजा का प्रख्ण सुदा और उसने का महाराज इसका उत्तर है गुमाया नहीं इसलिए गोड़ा अरता तब है पहले उसको गुमाते हाथ को पकड़ कर जिस मैदान में रपेट करनी मैदान दिखाते वो जब तक मैदान पता नहीं होता तब तक वो हिम्मत नहीं करता है गोडे को घुमाना पड़ता है रोटी सेखते समय उसको भी घुमाना पड़ता है पलटना पड़ता है नहीं तो जल जाती है और पान खाने वाले लोग जानते हैं पांदान में पान रखना है तो उसको बार-बार पलटना पड़ता है घुमाना पड़ता है तो घुमाया नहीं इसलिए सब प्रट्णोगाई की उत्तर है वैसे हम जैसे भी आज है ऐसे क्यों है हमारी स्थिती बदली देश की स्थिती बदली हम जागरुत नहीं थे तब गुलाम थे गुलाम को कोई करण नहीं था हम पर राज करने वालों से हमारी जनसिंक्या बहुत ज़्यादा थी उनका जो विचार तत्वज्ञान है वो अधूरा था हमारा विचार तत्वज्ञान पूर्ण है और हमारे तत्वज्ञान को प्रत्यक्ष साक्षात करने वाले हमारे पास लोग है अन्य लोगों के पास नहीं है एक से एक बुद्धिमान लोग, बलशाली लोग, धनवान लोग, तब भी हमारे पास थे, उसके पहले भी थे, आज भी है, कल भी रहेंगे, यह हमारी कला है, कोशल है, ऐसे सब होने के बाद भी, हजारों मिल दूर से मुठी बर लोग, जो किसी मामले में हमसे छिष्ट नहीं थे, हम पर राज क्यों कर सके, डेड़ सो साल, स्वतंद्रता के लिए प्रयास करने वाले सभी नेताओं के मन में ये प्रश्ण था, और अपने प्रामानिक प्रयासों के अनुभव से, उसका उत्तर भी उनके मन में था, सब के मन में एक सा उत्तर था, कि उत्तर यही था, कि हम जिजबान जिन जिन बातों के लिए हम प्रयास कर रहे हैं वो बाते तो हो जाएगी जो विशय हमने हाथ में लिये हैं, उनके हल निकल जाएंगे, लेकिन वो विशय फिर से खड़े नहीं हो गए, इसकी क्या गरंटी है, अंग्रेज कोई पहले नहीं थे हमको गुलाम करने वाले, यह आक्रमणों का ताता तो सिकंदर के पहले से शुरू हुआ, शकहून, कुशान, यवन, बाद में मुगल, तुर्क, पठान, अफगान, बाद में ब्रिटिश, पोर्तुगीज, डच, सारे लोग, सब लोगों को अमला करने के लिए भारतवर्शे ही मिला, भारतवर्शे की हवा उनके लिए अनुकुल नहीं थी, यहां के शुरूवीर लोगों से उनके पराकरम की तुलना भी नहीं हो सकती, इतने हम से रट्ठते पराकरम में, इस इसवी सदी एक से इसवी सदी सत्रा सो तक हम आर्थिक दुट्टी से दुनिया में पहले देश थे, किसी मामले में हम कम नहीं देए, और मुठिवर संख्या में आके इन लोगों ने देखते देखते उत्तर दक्षिन पुरपश्यम, देश को गुलाम बना दिया, समाज की स्थिती ठीक नहीं है, समाज की इम्यूनिटी कम हो गई है, इसलिए हर कोई वाइरस उसको गिरा सकता है, संग के संस्थापक डॉक्टर हिडगिवार, ऐसे सब कारियों के प्रत्यक्ष अनुभव ले चुके काहरे करता थे, प्रामानिक्ता से, निश्वार्त बुद्धी से उन्होंने काम किया, क्योंकि जीवन में उनके लिए दूसरा देह नहीं था, बच्वन में अनाथ हो गए थे, परिवार की जिम्मेवारी का प्रष्ण नहीं था, छोटे भाई थे, देश के लिए काम करते हैं और उसमें उन्होंने प्रतिग्या की थी, कि इस जीवन में केवल इस देश के लिए सारी शक्ति लगाएगे, और इसलिए समाच जीवन में समाच को उठाने के लिए, देश को जगाने के लिए, देश को स्वतंत्र करने के लिए, जो जो चलता था, सब में उन्होंने भाग लिया, प्रामानिक्ता से, निस्वारत इन्हेट हुई थी चर्चाय हुई थी हुआ करती थी लोक्माने तिलग जी सावर कर जी डक्टर बाबासाब अम्मेडकर मात्मा गांदी जी बाबु सुभाष चंद्रबोस मदन मुहनमाल विया भगत सिंग चंद्रशिकर आजाथ ऐसे सब लोग उनके संपर्क में थे क्योंकि इन सब के कारियों में कुछ न कुछ हिस्सा उन्होंने उठाया था और उठाते रहे थी चर्चाय होती थी तब उनको पता चला कि मेरा जो अनुभव है और मेरा जो निश्कर से है सब के मन में वही बात है कि हमने जो काम लिया है वो तो सफल हो जाएगा लेकिन सदा के लिए रोग हट जाए फुरसत में नहीं है इसको करने के लिए तो सब काम छोड़के मही ही यह करता हूं साथ आठ वर्ष उन्होंने प्रयोक कि परिवर्तित करना समाज को परिवर्तित करने का काम करने वाला कार्यकरता देजभर में खड़ा करना आत्मविश्वा सुत्पन्न हो और सब समाज जिनको अपना मानता हो ऐसे कार्यकरताओं के समूह गाओं गाओं में और शहरों की बस्ती-बस्ती में खड़े करेंगे तो परिवर्तन के नायक के रूप में समाज उनके साथ अपना आचरन बदलेगा बिल्कुल यही कलपना श्री रविन नाथ ठाकूर के स्वदीशी समाज नामक निबन्दमें आपको पढ़ने को मिली विचार के नाते संगने नहया कुछ नहीं किया युगानु युग से चलती है अपनी सनातन परंपरा में अभी तक जितने विचार प्रयोग हुए वो सब देखकर उन सब से लेकर यदि कोई कमी किसी में हो तो उसको निकाल कर एक युगानु कुल पद्धती समाज को संगटिच करने की खोजी उसका प्रयोग चल रहा है संतान में साल पूरे हो रहे हैं उसका नाम राक्त्रियस वह रहा है क्योंकि यह अदद करने का काम है कि रोच करना पड़ता है सब भूलो शाखा में आओ शाखा में आओ शाखा में क्या करो यही जो कारिकरम आपने देखे दिखने में तो कुछ बड़े महत्तो पुरुन अगर लगते नहीं हाथ बाजू क करो हाथ उपर करो फिर से बाजू को नीचे करो कि कौन सा समाज परिवरतन भई इसमें क्या राटर राटर का क्या होने वाला है क्या इस हाथ की हवा लगकर कुछ होने वाला है क्योंकि यह हाथ हिलाने से क्या हुआ है वह अज प्रत्यक्षा है स्वहम से ओक जो कर रहे वो स कि इस देश के लिए हमको काम करना तो इन नहीं इसकी सप्ट्ट समझ चाहिए यह हमारा भारत है कि यह कब से आया इस पर्ट नहीं है कुछ लोग कहाँ गे 1947 के बाद हमारा देश बनाओ क्योंकि उन्होंने यही देखा है कि एक सरकार होती है तो एक देश होता है इसा देश ही देखा नहीं दुनिया नहीं नहीं देखा है कि दुनिया में राट्र कहने से नेशन स्टेट ऐसा ही मांने जब तो स्टेट है तब तक नेशन है नेशन ये उत्पत ये स्क्रेट के हमारे या अलग है पहले से अलग है हमारे या राक्टर का प्रमुग घटक है जनपदवती भूमी याने ऐसा समाज जिनके सामने समान उद्देश्चा है और वो किसी एक भूमी से अपना नाता मानते हो उस भूमी पर रहने वाले परमपरा से हमारी पुन्य भूमी है हमारी धर्म भूमी कर्म भूमी यही है भारत वर्शन हमको दूसरा जैस्ट नहीं है यह हमारा है और सदियों से हम इसको मात्रू भूमी मान रहे हैं माता भूमी है भूमी हमारी माता है भूमी है ने सारी सारा ग्रह होता है ना प्लैनेट अर्थ एपके लिकिन आगे कहा है पुत्रों हम पृतिव्यान के दीखवी सबसे अर्था में प्रयोक करते लेकिन पृत्वी सब्ध राजाने कुर्शि योग्या बनाई भूमी इसलिए वह पृत्वी है ऐसी मौभ सिए यही हमारे भारतवर्ष है कि वह माता है रोज उठने के पहले नीचे पहर लगातने के पहले यह हमारी परमपरा थी कही कही आज भी याद है कही कही भूल गया है विश्णु पत्नी नमस्तुभ्यम पादस परशंग शमस्वनी पुरारा काल से हम कह रहे हैं हिमालयाम समारभ्या यावद हिंदु सरोवर हम इंदु सरोवर हम तम देव निर्मितम देश हम हिंदुस्थान हम परचर किस देए यह प्राचीन हिंदुस्थान देश और उसमें रहने वाला हिंदु समाज उतना ही प्राचीन है आज भी वही है यह हमारी मात्रू भूमी है और हम इस देश में रहने वाले सब लोग एक धेय से अनुप्रानित है हमको यह बताया है कि अपना जीवन ऐसा रखो कि आपका जीवन देखकर अन्य लोगों के जीवन बन जाए वो जीवन अच्छा है तुम कितना कमाते हो और तुम कितने इलेक्शन जीटते हो और तुम कितना पैसा जमा करते हो यह महत्व की बात नहीं महत्व की बात है कि तुम जितने बड़े बने उतना सब को बड़ा किया की नहीं तुमने जितना कमाया वो सब में बाटा की नहीं तुम अगर कहीं राजा बन गये, तो धर्मराज्य चलाया कई नहीं, कहीं पर तुमने जीत लिया, तो वो धर्मवी जय था, कि कौन सा भीजय था, असुर जय था, धन वी जय था, कि धर्मवी जय था, यह पूछा जाता है, हमारी एक निश्चित दागना है हमारे एक सामने हमारे पुरुवजों ने दिये रखा है एतदेश प्रसुत अस्य सकाशा अधगर जन्मनात स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरंद प्रतिव्याम सर्वमानवा सत्य को जानने के लिए त्यागमे जीवन कैसे जीना सारे विश्व को बताना इसकी इच्छा हमारे अंतरमन में रहती है कुछ लोग जानते हैं बोल सकते हैं कुछ लोग जानकर बोल नहीं सकते हैं कुछ लोग जानते हैं यह लेकिन प्रसंग आता है तो फुट पड़ता है इसलिए हम एक समाज है हम एक जनपद है और हमारी भूमी भारत वर्श है बाकी सारी बाते राज्ज, बल्ड, दुर्ग, कोश, अमात्य, सुरुद, ये सब बाद में आता है हम राट्र है विविधता के राट्र पहले से है और हमारे हाँ इन सब विविधताओं का स्वीकार और स्वागत है क्योंकि सारी विविधता है एक ही सत्यका आविश्कार है इसको हम जानते है दुनिया की भाषा में आजकल बोलते है यूनिटी इन डाइवर्सिटी लेकिन वा कि उसके कारण सारी भाषाएं सारे पंथो उपपंथो देवी देवताएं खान पान रिची दिवाज के अनेकों प्रकार रहन सन के अनेकों प्रकार मत मतांतरों के अनों के विचार तत्वध्यां यह सब हमारे देश में पहले से हैं शास्त्रार्थ होते हैं सब होते हैं परन्तु ये सब होने के बाद भी हम एक राष्ट रहे हम एक समाज है हम हिंदू समाज है हमारा हिंदू राष्ट रहे हम सब भारत माटा के पुत्र है हम सब उनी पूर्वजों के वहुशज है जिनों ने ये का एकंसद विप्राव भुदा दनती है जिनों ने ये लक्षा हम को दिया ये तद्देश प्रसूत स्यों कोई भी हमारे देश में रहने वाला दूसरा नहीं है चालिस जार वर्षों से हमारा डी एन एक है पूझा किसी की कोई हो या कोई पूझा न भी करता हो खानपान रितिरवाज कुझ भी हो रहनसन का प्रकार कुझ भी हो विचार तत्वन्यान कुझ भी हो हम है वही आज हम मानते कुछ भी हो वस्तविक्ता यह है वहिद्ञानिक दुरुष्टी से अईतिहासिक दुरुष्टी से तरक से और प्रत्यक्ष अनुभव से हम सब लोग उनसे संबंद रखते हैं और उनको दुनिया हिंदु कहती है इसलिए हम हिंदु समाज है हमारा हिंदु राट है हमको जोड़ने वाली यह एक बात है भाशा हमारी अलग अलग है पूजा है हमारी अलग अलग है भाशा है प्रांत इस अब अलग अलग है लेकिन यह बात हमको जोड़ती है कि हम अलग ताको अभी शाप नहीं मानते हम हिंदु दुख्टि है हिंदु दुख्टि के आधार पर सनातन काल से चलता आया हुआ समाज जीवन इस भूमी में खड़ा हुआ कि यह मरा देश बहुत के यह स्पष्ट कल्पना होनी चाहिए उसके लिए इस देश को जाना चाहिए रहत को जानो जानकर उसको मानना चाहिए क्योंकि यह शाश्वत बात है यह रहने वाली बात है इस दुनिया में अनेक देशों को उड़ता बिगड़ता बनता नच्ट होता हमने देख लिया है हम उसके भी साक्षी है हम है थे है और रहेंगे इस देश को जानना इसके अमरता के इस रश्य को जानना इसके रूप को जानना इसके आत्मा को जानना और केवल जहनना नहीं हमको राष्टर की पूझा करनी है भारत माता की पूझा करनी है राष्टरा अर्चन करना है तो पूझा कैसे करते हैं पत्र फल फल पुष्पव अगरे उप्चार रहे वास्तोविक पूझा वह होती भारत भ intent-ीया जिसकी पूजा करना वय से ऻृह तो भारत को जानो भारत को मानो भारत की बनो । है हमारी चाहिए भारत के सब भाशा है हमारी भाषा है है हुआ भारत के सब प्रकार के लोग मेरे अपने भारत के सब, पंधर, उपपंधर, वो हमाने ही है, मेरा अपना कुछ है बैसिश क्यों, वो भी मेरा है, उस पर मैं चलूँगा, स्रदापूर्वत चलूँगा, लेकिन इन सब विधताओं का मैं सम्मान करूँगा, आदर करूँगा, उनके विकास में मैं मेरा हत लगाऊंगा सब के साथ चलूँगा सब को साथ लेकर चलूँगा क्योंकि मैं जन्मा हूं किसी प्रांत में बोलता हूं किसी भाषा को पूछता हूं किसी भगवान को खाता हूं कुछ, पहनता हूं कुछ परंतु मैं पूरे भारत के साथ मन से एकाकार हूँ कोई भी चीज भारत की मेरे लिए विदेशी नहीं है पराई नहीं है वो मेरी अपनी है ये व्यवार में लाना आदत करनी पड़ती है सद्भावना से व्यवार करना है ऐसा होने के बाद अपने व्यवार को सद्भावना पुर्णा बनाना पड़ता है दूसरों को देखना है कभी भी नकरातमक दृष्टी से नहीं देखना दूसरों के प्रति शत्रता का भाव दुरी का भाव, द्वेश का भाव कभी रखना नहीं सब के कल्यान की इच्छा रखना स्वयम किसी के दुश्मनी के शिकार न बने द्वेश के शिकार न बने स्वयम किसी से मार न खाए इतना सबल होना तभी ये सद्बावना शोगा देती है तो दुर्बलों को इलाज नहीं रहता दूसरों के प्रती सद्बावना रखे बिना दुर्बलों की सद्बावना नाटक होता है हमको सद्बावना का नाटक नहीं करना है मन से सब के प्रती सद्बाव रखते है क्योंकि हम जानते है कि हमको कोई खत्रा नहीं किसी से कोई हमको दक्का नहीं पोचा सकता कि इसके बारे में हम आश्रोष कर इतना गण हमारा है और इसलिए हमारी दुफ्टी क्या है वसोदे भी वह कुटुम बकं यह सब कुछ हमारा है सब कुछ हमारे अपने हैं इस सद्वावना के विवहार को अपने गाउं से प्रारंब करना जात पात के भैत को कभी भी आचरन म अपने कुटुम्बका वाता वरंड अपने आजी विका के स्थान पर कभी भी मनुष्य को जाती पंत प्रांत भाशा के इससे नहीं देखना उसके साथ अपनत्व का व्यवार करना सद्मावना का व्यवार करना मिलते रहना एक दूसरे की विकास में सहयोग देना एक दूसरे को देखकर सुधार के प्रेना होनी चाहिए ऐसे जीवन का उधारन रखना और यह सारा जीवन हमको जिन से मिला है उनको वापस देना है हम पर कर जाए हमारी परमपरा में तीन प्रकार के रुन मानते हैं देवरुन पित्रुरुन और रुषिरुन देवरुन है सुरुष्टी का हमारे देवता सुरुष्टी की शक्तियों के प्रतिक है पंच महाभूत हमारे देवता है रमण महरशी ने कहा है अश्टमूर्थी कौनसी अश्टमूर्थी पृत्वी आप तेजवायों अकास सूर्य जो जीवनी शक्ति का प्रतिक है चंद्र जो मन का प्रतिक है और जीव ये देवता सुरुफ है और हमारे इंद्र विड्युत के स्वामी इए मैगो के स्वामी है वरुण जलके देवता है अगनी साक्षात अगनी ही इनका रुण है इनके चलते हमारा जीवन है इनका शोशन नहीं करना परियावर्ण कि समस्य अख़ड़े नहीं करना आपने आचरण से विकास को सोचना तो पर्यावरन को सुरक्षित रख्ये कैसे चलना यह सोचना यह पंच्च महाभुथ सब के लिए बने हैं हमारा आचरण पर्यावरन मित्रताका हो मेरा मेरे कुटुम्ब का मेरा सामाजी का आचरण मेरा जीविका के क्षेत्र में आचरण तो उसके परिणाम से दिरे दिरे समाज का आचरण बदलेगा पित्रूरुन है हमारे पुर्वजोकारुन है उन्होंने त्याग बलिदान किया अपना पसिना खुन भाया तब हम अपने संस्कारों को सुरक्षित रख सके उनके स्मारकों का जतन का उनके स्मरण का जतन करता हम उनके आचरण को अपने आचरण से आगे बढ़ाना उनके आदर्शों का अनुकरन करन के फैशनेबल लोगों का अनुकरन नहीं करना के अच्छे लोगों सकते हम अच्छाई देखे अपने मुल्यों के कसोटी पर अच्छा अच्छान कैसा होता है हमारे परंतरा चली है आज भी उसके जीवन तो उधारन हमारे मुल्यों है कि बहुत लोग है जो त्याग करते हैं समाज के लिए बहुत लोग है जो स्वधेशी स्वभाशा स्वभुपाशा पर अटल रहकर और समाज को आगे बढ़ाते हैं हमारे चारोर जीवन तो उधारन है हमारी इतनी लंबी परंपरा है उसको जानना उसका अनुकरन करना और रुशिर उन है ज्ञानी लोगों ने हमारे लिए ज्ञान का खजाना दिया है चतुरुवेदा पुराणानी सर्वोप निसदस्तता रामायनम भारतमच गीता सत्दर्शनानीच जैनागमाः त्रिपिटका गुरुग्रंथ सतांगिरा एशद ज्ञान निजिश्रेष्ट पूरे जीवन का तत्वद ज्ञान ज्ञान विज्ञान सहित हमारे सामने है इस हमारी संपदा का जतन स्मरण उसको बढ़ाना यह करना है रुणमोचन का काम तीसरा काम है और ऐसा करने के लिए जीवन को एक अनुशासन में बानना अपनी परंपरा के मुल्यों का अनुशासन है साथ साप अपने देशने सरवसहमती से मानने के समिधान का अनुशासन है अब हम परकिय राज्य में नहीं हैं हम अपने राज्य में हैं तो हमारे आचरण में सयम कैसा होना चाहिए कानुन व्यवस्था नियम का पालन कैसे करना चाहिए हमारा उदारण होना चाहिए यह चार काम है जो करने से देश बड़ा होगा यह सब को करने पढ़ेंगे करने पढ़ेंगे तो इसकी आदत करनी पढ़ेंगे कि यहां कि सारे काम अन्य होते हैं जलेकिन करने में आदत के आरन आध्मी चूग जाता है किकर बद हैक आदमी जा रहा हो और हु का मित्र सामने से अताए पुस्ता एक हां यह नहीं reader बस जीवन से थग गया, मैं मरने जा रहा हूँ, अभी ट्रेन जाएगी उस ट्रेक से, वह मैं सोने वाला हूँ, टुक्ड़ हो जाएगे मेरे, छुट जाओंगा दुनिया से, अरे भाई ऐसा क्यो कर, ने ने मुझे मत समझाओ, तुम मेरे मित्रो, मेरे निष्टे के आड़े आगन तो मेरने माला हूँ, कोई मुझे प्रावध्त नहीं कर सकता, अब मैं मरूंगा ही मरूंगा, अच्छा, अच्छा, मरोगे similar, बहुते क्यों ले जा रहे हूँ, तो लटे क्यों है, जो थे टो दू लिया+, तो उटेकर जाहART, बहुते क्म्रने जाए लेकिन 11 पर आभजे भूख लगती है यह आदत है इससा तो कल्पित है तो आप जा नहीं गए परूंतु बोध उसका कल्पित नहीं है आदत से मनुष्य काम करता है अच्छे बातों की भी आदत लगानी पड़ती अनुकूल बातों को भी आदत लगानी पड़ती और इसलिए एक कि रखना भी पड़ता है इसलिए इस एक गंटे की साधना अपने जीवन में रोज की दिनचर्या का अंग वणाना यह अपनी साधना है यह संग की साधना इसको संग समाच की साधना बनाना चाहता है गर से बाहर निकलो अपने देश के बंदूओं के साथ वो कौन है कहां से आते हैं कहां जन में कुछ विचार मत करो कितना कमाते हैं अमीर है की गरीब कुछ मत विचार करो समाज में मेरे जैसे प्रतिश्ठित है कि उंचे है कि हल्क कुछ विचार मत वो मेरे अपने भाई है उ पुरुव जो के पराक्रमी कथाओं को सुनकर अपने शरीर में वीरोप्रत का संचार करवा और भारतमाता की प्रारतना करो रोज करना एक गंडे का वह है शरीरमन बुद्धी देश के कारे के लिए तैयार होती है एक स्थिती पर पहुशने के बाद उसको वैसा ही रखा तो स अगधाय यह सबको करना है is एक गंटे की साधना करना और पिर अपने जीवन में समाज की आवश्यक्ता को पूर्ण करने वाला यह समाज के अभाओं को दूर करने वाला यह समाज की त्रुक्यों में सुधार लाने वाला कोई एक काम चुनना और उस काम को प्रामानिक्ता से निश्वारत बुद्धी से तनमन धन पुरवक करना उस काम को भुनाने की कभी नहीं सोचना बहुत सेवा की अब मुझे वोट दो ऐसा नहीं कहना उसके लिए काम नहीं है संग में स्वयम सेवक बहुत कुछ करते हैं समाज के लिए भी करते हैं संग के लिए भी करते हैं उनको थैंक्यू भी नहीं बोलते हैं दन्यवाद भी नहीं बोलते हैं अगर कोई स्वयंशक बैठक में मुझे पूछता है मैं संग में आया हूं मुझे क्या मिलेगा मैं कहता ह क withdrawn क्या हूं कுछ नहीं मिलेगा कि तुम्हारे पास कुछ है तो वे चला जाएगा हिम्मत है तो आओ हूं कि संदे स्वहम को अबाद करने का का मैं डिस को आबाद करने का का वह करना है तो करो यह डर्पक लोगों का काम नहीं स्वार्थी लोगों का काम नहीं स्वार्थ मन्द में है तो संगे से दूर रहो उसमें तुमारा भी बला है हमारा भी बला है क्योंकि यहीं रास्ता है दूसरा रास्ता नहीं है कि अपने जैश के स्वतंत्रता के लिए काम करने वाले और स्वतंत्रता के बाद अपने जैश को बढ़ाने वाले जितने लोग हैं उनका साहित्य देखो या उनके भाशन का यह तो पढ़ो सुनो अगर सुनने को मिलते हैं सब ने इस एक सत्य को बोला है इस समाज को सद्गुणों में सुशिक्षित करते हुए एक बनाकर देश के लिए जीने वरने का उद्दम करने वाला समाज बनाना तब ही भारत के भाग्य का उद्दय है और हम देख रहे हैं जितने प्रमान में यह हो रहा है संगतु इसी के लिए प्रयास करता है और भी लोग है सब के करने के परिणाम सुरूब जैसी जैसी समाज की समझ बढ़ रही है जैसे जैसे समाज की दुरुष्टी स्पट्टो हो रही है वैसे वैसे भारत की उन्नती हो रही है कि चतन्रता के बाद आज के क्षण तक का प्रवास अगर हम देखेंगे अपने देश का तो देश के उन्नती के रेखा को आप समाज के उन्नती की रेखा के साथ समानतर पाऊगे जब-जब समाज के गुणों की उन्नती एकता की उन्नती की पराकाष्टा थी तब देश भी किसे न किसी रूप में दुनिया के जिवन में किसी गुण की या किर्थी की पराकाष्टा पर था आज है बहुत दिनों से पहुंचा है और उपर जा रहा है उसको यात्रा को किस στη प्रस्ति प्रदर vet नहीं है एकार्यकर्ताओं के क प्रिया शक्ति जिक्स्ति इसमें हो जाती है और हमारी संख्य और अगरे 전一点। लेकिन उसके लिए कारीकरम नहीं है या कार्यकरम कि वह के लिए है कि देखो के हमको बनना चाहिए और फिर अपने अपने विचार से या संग की योजना में बैठकर समाज के भलाई का काम करना चाहिए जिस कार्य के कारण समाज में सद्गुणों का एकात्मता का आत्मियता का वातावरन बनेगा और हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे खान पान रिती रिवाज के भेद पंध संप्रदाय के जाती के भेद सब प्रकार के भेद मतमतांतरों के भेद भी छोड़कर हम सब एक निरने करके चलेंगे संग च्छत्वं संवद द्वं संवो मनावसी जानता यह संग है इतने सारे लोग हैं इतने प्रकार के लोग हैं हं विचार everyone अलग प्रुष्ण भूमिय हैं मिलके विचार करते हैं जो सब का रिचार होता है वह मेरा विचार होता है संगटेट समाझ का ये लख्षण है स्वक्ती जंपन्न समाझ चाहिए जो ना भहे दे तो काहू को ना भहे जानता आप ऐसा समाज चाहिए ऐसा समाज निर्मान का ये काम है इसको किये बिना नदुनिया की भलाई है नदेश की भलाई है नदेश की भलाई है नदेश की भलाई है नदेश की भलाई है एक पंधमे तीन-तीन का साधने वाला ये काम ह कि हम सब का काम है इसलिए हम सब लोगों को इसमें जुड़ना चाहिए संग को बढ़ा करने के लिए नहीं देश को बढ़ा करने के लिए कल इतियास लिखा जाएगा हम सब मिलके करेंगे तो यह लिखा जाएगा कि समाज इस तर पर पहुंचा कि उसने अपने देश को विश् को अपने आप में श्थिर करते हैं और इसलिए आज के प्रसंग पर मेरा आपको यही आवार है कि संग में आई ए आने में कोई फिस नहीं है कोई नियम नहीं है जाना भी आपके मरजी जब चाहे आप जा सकते हो लेकिन आई च्छे महना एक साल दो साल संग को अंदर से देख किने के बाद जब आपको यह प्रतित होगा कि उस दिन मोहन भागवत्य अपने भाशन में संग के बारे में जो जो का था वो सब संग में है तो फिर संग के कार्यकरता बनिये ऐसा नहीं होगा तो क्या करना आपका स्वातंत्रे ऐसा है तो भी क्या करना आपका ही स्वातंत्रे लेकिन ऐसा है यह जब आप जानेंगे तो आप संगह से दूर नहीं हो सकेंगे और इसलिए एक प्रार्थना मैं आपको करता हूँ, एक निवेदन आपको और आपके सामने रखता हूँ, कि दूर से दर्शक बैटकर संगर के कार्यकर्वों को देखना, हिताईशी बनकर वावा करना इससे नहीं होगा, हमको सोयम से वक बनना पड़ेगा, कार्यकर्वों बनना पड़ेगा, आप जल्दी ही ऐसे बन जाएंगे इस आशा और विश्वास के साथ, आप सब को धन्यवाद देता हुआ, मैं मेरे चार शब्द समाप्त करता। आज के काल में संग जैसा काम दूसरा कोई चलता नहीं, जिसके साथ इसकी तुलना करके इसको जाना जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, और इसलिए फ्राम नोन टू अनोन ये रास्ता बन हो गया, संग को जानना है तो संग को ही जानना पड़ता है, और जानने में भी बड़ी कठेना हिया है, दूर से देखके संग पता नहीं चलता, दूर से देखेंगे, तो कई प्रकार की गलत फाहमिया हो सकती है, अब यहां स्वयम्चोकों ने भी आया, अम्योक का प्रदर्शन किया, तो पहली बार देखेगा, तो उसको लगेगा संग कोई, अखिल भारतिये जिम्खान आये क्या, सब गणवेश में है, इसलिए बिना जाने कुछ लोग पैरा मिल्टरी और्गनाइजेशन है, ऐसा भी मान लेते हैं, कि यहां सवायंचोकों ने सब ने मिलके एक गीद गाया और एक वैक्तिकट भी गाया गया, तो हो रसकता है कोई समझे कि संग़ कोई अखिल भारतिया संगीच चाला है, अब यह सब बाते संग में होती हुई दिखती है लेकिन संगीत शाला व्यायाम शाला यह संग का रूप नहीं है कि शंग के सब्स्वेंचों के मिलकर एक लाग तीसाजार से ऊपर विभिन्द संगतों के माध्यम से ट्रस्टों के माध्यम से सेवा कार्य असारे जैस में चलाते लेकिन संगत सर्विस और्गनाज़ेशन नहीं है कि यह सारी ़лекते हैं हो रही है संग के सुझ्छों कर रहे हैं कि वो नका अपना करतो है कि लगकाने उनको विचार दिया है व्हेन संग सर्हें । कि संगह से प्रेहन मिलती है वह समाज के लिए जांने अवश्चक है उनको लगता है सबकरते हैं और सबको साथ लेकर चलने की कला संग में सीखी है तो जल्दी ही बढ़ जाते हैं अग्रणी हो जाते हैं प्रामानिक्ता से निश्वार्थ बुद्धी से काम करते हैं समाज का विश्वा सरजित करते हैं कि परंतु यह उनका किया हुआ काम है स्वतंत रहें अलग है स्वायत्त है और बढ़ने के बाद स्वावलम भी हो जाता है संग पर निर्बर नहीं रहता हुआ है कुछ लोग मानते हैं वैसा उनका कोई रिमोट और डायरेक्ट कंट्रोल संग के पास नहीं रहता हुए उसकी सबके प्रतिस्नया में को मन में रखकर अच्छे काम करें इसके लिए वह स्वतंत रहें उनको तैयार करने की यह जो पद्धती चलती है वह संग है और यह पद्धती विश्वा में एक सबसे बड़ा स्वयम सीवी संगठन तैयार करना इसके लिए नहीं चली है कि बारत में रट्रियस वह सेवक संग का प्रभावी दबाउगट खड़ा करके उसके दबाऊ में सब कुछ बद्धती इसके लिए नहीं चल रही है है कि संग डेष्ट में संगठन कढ़ा करना नहीं चांटा पूरे देश को ही संगठित करना चाहता है समाज में दबाव खड़ा नहीं करना चाहता पूरे समाज को ही संगटित करना चाहता है आज समाज में बहुत सारे लोग संग में हैं बहुत सारे नहीं भी हैं कुछ है जो विरोध भी करते हैं कुछ है जो न्यूट्रल है ऐसा कहा जाता है परन्तु इन सब को जोड़ना है पूरे समाज को ही एक शक्ति के रूप में खड़ा करना है क्योंकि भारत वर्षे इस प्रकार शक्ति संपन्न होकर सामर्थ संपन्न होकर खड़ा हो यह विश्व की आवश्षक्ता है कि गत दो अजार वर्षों से अनेक प्रकार के प्रयोग करके विश्व ठक गया कि सबका सुख शाश्वत सुख कभी फीका नव पढ़ने वाला सुख कि यह सब जीवों के लिए लक्ष रहता ही यह प्रकृति ने दिया है उसके लिए बहुत सारे प्रयोग हुए दुनिया में आदुनिक दुनिया में और उन प्रयोगों के चलते उन प्रयासों के चलते मनुष्य की सुख सुविदाओं में मनुष्य के साधोनों में मनुष्य के ज्ञान में बहुत बड़ी प्रगति हुई बहुतिक सुख देने वाली बहुत सी वस्तुए उत्पन्न हुई बहुतिक सुख को पाने के बहुत से साधन प्राप्त हुए उसके लिए मनुष्य को लंबे समय तक सक्षम रखने वाली भी बाते पैदा हो गई लेकिन सुख नहीं बढ़ा परियावरण का संकट खड़ा हो गया हुआ है कि सुख नहीं बढ़ा असमाधान बढ़ा अत्मत्य बढ़ी परिवार तूटने लेके कि साधन संपन्न विज्ञान संपन्न मनुष्य उन साधनों का ओप्योग मनुष्य कल्यान के लिए करने के बजाए युद्ध के एक से एक प्रगत अस्त्र उत्पन्न करने के लिए करके आपस में लड़ता है और कला थमा नहीं है हुआ कोई सा रुकी नहीं है और इसलिए आज के दुनिया चाहती है कि हमको कोई नया रास्ता मिले हमारी दुष्टी में हम विश्व को जैसा समझते हैं उसके आधार पर हमने सब प्रयोक कर लिए अब हमारी दुष्टी के आधार पर हमारी समझ के चलते कोई नया रास्ता निकलने वाला नहीं है कि हम से भारत की समझ अब उनको लगता है अधिक पूर्ण है अधिक सटीक है उसके आधार पर हमको रास्ता दिखाने का काम भारत ने करना चाहिए और इसलिए भारत बड़ा होना ये दुनिया की अबश्च्चता है हमारी तो है ही आधि क्योंकि हम जानते हैं कि व्यक्तिकत रूप से या कुटुम्ब के रूप से भी हमको सुखी होना है तो हमारे देश को सुखी होना पड़ेगा हमको प्रतिष्ठा चाहिए तो हमारे देश को प्रतिष्ठित करना पड़ेगा हमको सुरक्षित होना है तो हमारे देश को सुरक्षित रखना पड़ेगा और इसलिए संपूर्ण देश को सुरक्षित रख सकने वाला विश्व में उसको विश्व गुरु पर प्रतिश्थित कर सकने वाला संपूर्ण देश को बलसंपन्न सामर्थ संपन्न सर्वांग सुंदर सुखी देश बना सकने वाला समाज खड़ा करना यह आवश्चता है क्योंकि देश में परिवर्तन तब आता है जब यह काम होता है देश में अनेक प्रकार की परिस्थिती रहती परिस्थिती पर उपाय करने वाले भी रहते हैं परिस्थिती में परिवर्तन लाने के लिए प्रयास करने वाले रहते हैं लोगों की आवशक्ताओं को लगकर संगर्श करने वाले लगते रहते सदा सर्वता रहते आए इनका अभाव किसी देश के किसी समाज में कभी नहीं रहा परंतु जिंजिन देशों में प्राचीन समय छोड़ दीजिए इतिहास काल भी छोड़ दीजिए अरवाचीन समय ने जिंजिन देशों ने प्रगति की उनका इतियाज देखेंगो तो पता चलाएगा कि किसी विचार को किसी व्यक्ति को किसी समूह को किसी सरकार को श्रेय तो मिला निमित तो कोई होता है उसी के खाते में यश लिखा जाता है परंतु उस यश का संपन्न होना इसकी प्रक्रिया का अध्यान किया तो सो से लेकर डेड़ सो वर्ष तक उस देश में समाज को खड़ा करने के प्रयास हुए क्योंकि सारे दुखों के मूल में समाज की स्थिती रहती है जैसा समाज है वैसे उसको नेता मिलते हैं वो काम करते हैं आये समाज से ही है जितनी समाज की उचाहिए उतनी ही उनकी उचाहिए और इसलिए संपूर समाज को संगठी करना ये सब बातों के मूल में आवश्यक उपाय है राजा अपने नित्यक्रम में सुबह जल्दी उठके गर में थोड़ा सा व्यायम करके बाहर निकला और रोचका उसका नियम था गोड़े पर बैटकर रपेट करना आधा गंटा अगले ही दिन एक नया गोड़ा लाया था दूर से अर्बस्तान से वो गोड़ा लाया गया था पंचलक्षणी सुन्द रश्व था बहुत सबल था राजा उस पर बैठा उसने एड़ी लगाई लिकिन गोड़ा हिलने को तैयार नहीं लाग प्रयास किये गोड़ा हिली नहीं रहा है अड़ गया चलो आज अपना नियम तूट गया कल डबल रपेट करेंगे ऐसा सोच के राजा वापस आया अस्तान वगर करके नास्टे के लिए बैठ गया देखता है तो नास्टे में जो रोटी या थी सब जल गई तो नास्टा करने का मने ही उसका बदल गया चलो नास्टा के बाद थ सब्सक्राइब खोला तो जितने पान थे अंदर वो सब सड़ गया तो राजा बड़ा विचार मगनों होकर थोड़ा सा जिसको अंग्रीजी में कहते हैं मूड आफ होकर दर्बार में पहुंचा जैसे स्थाना पन्न हुआ प्रधान जी को उसने की प्रश्ण पोड़ा प्र और राजा की प्रश्ण पूछे गोड़ा क्यों गड़ा रोटी क्यों जली पान क्यों सड़ा अब दर्बार का काम समापत ही नहीं हो इसका उत्तर ही नहीं मिले फिर कोई एक बुड़ा अनुविवी था राजदानी के शहर में समझदार आदमी इसलिए प्रशिद्ध दा उसको भुला के लाया उसने राजा का प्रख्टों सुदा और रुस्तिका महराज इसका उत्तर है गुमाया नहीं इसलिए गोड़ा अरता तब दे पहले उसको गुमा थे पकाड़कर जिस मैदां में मैदान दिखाते वह जब तक मैदान पता नहीं होता कि आप तक और हिंबत नहीं करता है गोडे को गुमाना पड़ता है रोटी सेखते समय उसको भी घुमाना पड़ता है पलटना पड़ता है नहीं तो जल जाती है और पान खाने वाले लोग जानते है पान दान में पान रखना है तो उसको बार-बार पलटना पड़ता है गुमाना पड़ता है तो घुमाया नहीं इसलिए सब प्रटनों काई की उत्तर है वैसे हम जैसे भी आज है ऐसे क्यों है हमारी स्थिती बदली देश की बिस्थिती बदली हम जागृत नहीं थे तब गुलाम थे गुलाम का कोई करेंड नहीं था हम पर राज करने वालों से हमारी जनसिंक्या बहुत जादा थी उनका जो विचार तत्वध्यान है वो अधूरा था हमारा विचार तत्वध्यान पूर्ण है और हमारे तत्वध्यान को प्रत्यक्ष साक्षात करने वाले हमारे पास लोग है अन्य लोगों के पास नहीं है एक से एक बुद्धिमान लोग बलशाली लोग धन्वान लोग तब भी हमारे पास थे उसके पहले भी थे आज भी है कल भी रहेंगे यह हमारी कला है कोशल है ऐसे सब होने के बाद भी हजारों मिल दूर से मुठी भर लोग जो किसी नामले में हमसे छिष्ट नहीं थे हम पर राज क्यों कर सके डेड़ सो साल कि स्वतंद्रता के लिए प्रयास करने वाले सभी नेताओं के मन में यह प्रश्ण था और अपने प्रामानिक प्रयासों के अनुभव से उसका उत्तर भी उनके मन में था सब के मन में एक सा उत्तर था कि उत्तर यही था कि कि हम जिस बान जिन जिन बातों के लिए हम प्रयास कर रहे हैं वो बाते तो हो जाएगी जो विशय हमने हाथ में लिये हैं उनके हल निकल जाएंगे लिकिन वो विशय फिर से खड़े नहीं हो गए इसकी क्या गरंटी है अंग्रेश कोई पहले नहीं थे हमको गुलाम करने वाले यह आकरमणों का ताता तो सिकंदर के पहले से शुरू हुआ शकहून, कुशान, यवन, बाद में मुगल, तुर्क, पठान, अफगान, बाद में ब्रिटिश, पॉर्टुगीज, डच, सारे लोग सब लोगों को अमला करने के लिए भारत वर्षे ही मिला भारत वर्षे की हवा उनके लिए अनुकुल नहीं थी यहां के शुरूविर लोगों से उनके पराक्रम की तुलना भी नहीं हो सकती इतने हम से रठाते पराक्रम में इस इसवी सदी एक से इसवी सदी सत्रा सो तक हम आर्थिक दुट्टी से दुनिया में पहले देश थे किसी मामले में हम कब नहीं दे और मुठिवर संख्या में आके इन लोगों ने देखते देखते उत्तर दक्षन पुरपश्यम देश को गुलाम बना दिया यह क्यों हुआ क्योंकि समाज में कुछ दोश घुज गुज गये हैं समाज की स्थिती ठीक नहीं है समाज की इम्मुनिटी कम हो गई है इसलिए हर कोई वाइरस उसको गिरा सकता है कि संग के संस्थापक डॉक्टर हिडगिवार कि ऐसे सब कारियों के प्रत्यक्ष अनुभव ले चुके काहरे करता थे प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से उन्होंने काम किया क्योंकि जीवन में उनके लिए दूसरा देह नहीं था बच्वन में अनाथ हो गए थे परिवार की जिम्मवारी का प्रश्ण नहीं था छोटे भाई थे देश के लिए काम करते हैं और उसमें उन्होंने प्रतिग्या की थी कि इस जीवन में केवल इस देश के लिए सारी शक्ति लगाएगे और इसलिए समाच जीवन में समाच को उठाने के लिए देश को जगाने के लिए देश को स्वतंत्र करने के लिए जो जो चलता था सब में उन्होंने भाग लिया प्रामानिक्ता से निस्वार्त बुद्दे से तनम अधन धन पुर्वक कार्य किया उनका स्वयम का चिंतन अध्यन भी था सब कार्यों के उनके समकाली जो धुरीन लोग थे उनके साथ उनकी भेट हुई थी चर्चाए हुई थी हुआ करती थी लोक्माने तिलग जी सावर कर जी डक्टर बाबा साब अम्मेड कर मात्मा गांदी जी बाबु सुभाष चंद्रबोस मदन मोहन मालविय भगत सिंग चंद्रशिकर आजाथ ऐसे सब लोग उनके संपर्ग में थे क्योंकि इन सब के कारियों में कुछ न कुछ हिस्सा उन्होंने उठाया था और उठाते रहे थी चर्चे होती थी तब उनको पता चला कि मेरा जो अनुभव है और मेरा जो निश्कर से है सब के मन में वही बात है कि हमने जो काम लिया है वो तो सफल हो जाएगा लेकिन सदा के लिए रोग हट जाए फुर्सत में नहीं है इसको करने के लिए तो सब काम छोड़के महीं ही यह करता हूं साथ आठ वर्ष उन्होंने प्रयोक की परिवर्तित करना समाज को परिवर्तित करने का काम करने वाला कार्यकरता देश्भर में खड़ा करना आत्मविश्वा सुत्पन्न हो और सब समाज जिनको अपना मानता हो कि ऐसे कार्यकरताओं के समुह गाओ गाओ में और शहरों की बस्ती बस्ती में खड़े करेंगे तो परिवर्तन के नायक के रूप में समाज उनके साथ अपना आचरन बदलेगा बिल्कुल यहीं कलपना श्री रविन नाथ ठाकूर के स्वदेशी समाज नामत निबंद में आपको पढ़ने को मिली कि विचार के नाते संगने नहीं कुछ नहीं किया युगानु युग से चलती है अपनी सनातन परंपरा में अभी तक जितने विचार प्रयोग हुए वो सब देखकर उन सबसे लेकर यदि कोई कमी किसी में हो तो उसको निकाल कर एक युगानु कु इसका प्रयोग चल रहा है संतान में साल पूरे हो रहे है उसका नाम राक्ट्रियस वाइंचे उक्संग है क्योंकि यह अदद करने का काम है कि रोच करना पड़ता है सब भूलो शाखा में आओ कि शाखा में आओ क्या करो यही जो कारिक्रम आपने देखे दिखने में तो कौन सा समाज परिवरतन भई इसमें क्या राटर राटर का क्या होने वाला है क्या इस हाथ की हवा लगकर कुछ होने वाला है क्योंकि यह हाथ हिलाने से क्या हुआ है वो आज प्रत्यक्षा है स्वहम से ओक जो कर रहे है वो समाज देख रहा है क्योंकि जो काम करना है वो ब जेश के लिए हमको काम करना तो इदेश क्या है इसकी सपट्ट समझ चाहिए जाए जिए अबारा बारत है यह कब से आया जिए पट्र नहीं है कुछ लोग कहेंगे उनीश सो सहतालीस के बाद हमारा देश बनाओ क्योंकि उन्हों नहीं यही देखा है कि एक सरकार होती है तो की अलएक देश होता है लोग उन्होंने कली अनेक सब्ता एक सब्सक्राइब है एक ही देश एसा देशियर देखाने दुनिया नहीं नहीं देखा है इंser अग है दुनिया में रातर कहने से नेशन स्ठेट एसा ही मांनते कि जब शेंट अंशन मिगें मैं यह अश्वाक ऐसा समाज जिनके सामने समान उद्देश्य है और वो किसी एक भूमी से अपना नाता मानते हो उस भूमी पर रहने वाले परंपरा से हो है हमारी पुन्य भूमी ईह हमारी ध्र्म भूमी कर्म भूमी यही आहे भारतवर्श कि हमको दूसरा जैश नहीं है यह हमारा है और सधियों से हम इसको मत्रु भूमि मान रहे हैं कि ना ता भूमी है कि भूमी है हमारी माता भूमी है नहीं सारी सारा गरह होता है ना 통टrzy कि लिकिन आगे काहा है पुत्रो हम प्र्थ заключ आंग पृत्वी सब्द भी उसी अर्था में प्रयोक करते लेकिन पृत्वी सब्द की वित्पत्ति में पृतुर आजाने कुर्शी योग्या बनाई भूमी इसलिए वो पृत्वी है ऐसी भूमी कौनसी है यही हमारा भारत वर्श है वो हमारी माता है रोज उठने के पहले नीचे पैर लगातने के पहले यह हमारी परंपरा थी कही कही आज भी याद है कही कही भूल गया है विष्णुपत्नी नमस्तुभ्यम पादस परशंग शमस्वनी पुराना काल से हम कह रहे हैं हिमालय हम समारभ्य यावद हिंदू सरोवरं इंदू प्रहान देश और उसमें रहने वाला हिंदू समाज उतना ही प्राचिन है आज भी वही है यह हमारी मात्रों भूमी है और हम इस देश में रहने वाले सब लोग एक धेह से अनुप्राणित है हमको यह बताया है कि अपना जीवन ऐसा रखो कि आपका जीवन देखकर अन्य लोगों के जीवन बन जाए वो जीवन अच्छा है तुम कितना कमाते हो और तुम कितने इलेक्शन जीटते हो और तुम कितना पैसा जमा करते हो यह महत्व की बात नहीं महत्व की बात है कि तुम जितने बड़े बने उतना सब को बड़ा किया की नहीं तुमने जितना कमाया वो सब में बाटा की नहीं तुम अगर कहीं राजा बन गये तो धर्मराज्य चलाया कि नहीं कहीं पर तुमने जीत लिया तो वो धर्मविजय था कि कौनसा विजय था असुर विजय था धन विजय था कि धर्मविजय था यह पूछा जाता है हमारी एक विश्चित दार्णा है हमारे सामने हमारे पुरुवजों ने दिये रखा है एतदेश प्रसुत अस्य सकाशा अदगर जन्मनात स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन प्रथिव्याम सर्वमानवा सत्य को जानने के लिए त्याग में जीवन कैसे जीना सारे विश्व को बताना इसकी इच्छा हमारे अंतरमन में रहती है कुछ लोग जानते हैं बोल सकते हैं कुछ लोग जानकर बोल नहीं सकते हैं कुछ लोग जानते नहीं है लेकिन प्रसंग आता है तो फुट पड़ता है इसलिए हम एक समाज है हम एक जनपद है और हमारी भूमी भारत वर्ष है बाकी सारी बाते राज्य, बल, दुर्ग, कोश, अमात्य, सुरुद ये सब बाद में आता है हम राटर विविधता के राटर पहले से हैं और हमारे हाँ इन सब विविधताओं का स्विकार और स्वागत है क्योंकि सारी विविधता है एक ही सत्यका आविश्कार है इसको हम जानते हैं दुनिया की भाषा में आजकल बोलते हैं unity in diversity लेकिन वास्तों में तो हमने कि यह डाईवर्सिटी जो अफ यूनिटी इसको अनुभाव किया और इसको अनुभाव करने वाले आज भी हमारे जैश में मिलते हैं उसके कारण सारी भाषाएं सारे पंथो उपपंथो देवी देवताएं खान पान रिची दिवाज के अनेकों प्रकार रहन सन के अनेकों प्रकार मत मतांतरों के अनों के विचार तत्वज्ञां यह सब हमारे देश में पहले से हैं शास्त्रार्थ होते हैं सब होते हैं परन्तु ये सब होने के बाद भी हम एक राष्ट रहे हम एक समाज है हम हिंदू समाज है हमारा हिंदू राष्ट रहे हम सब भारत माटा के पुत्र है हम सब उनी पूर्वजों के वहुशज है जिनों ने ये का एकंसद विप्राव भुदा दनती है जिनों ने ये लक्षा हम को दिया है ये तद्देश प्रसूतस कोई भी हमारे देश में रहने वाला दूसरा नहीं है है चालिस अज जार वर्षों से हमारा डि अन एक है पुजा किसी की कोई हो या कोई पुजा न भी करता हूं खान पान रितीरवाज कुझ भी हो है रहनसन का प्रकार कुझ भी हो विचार तत्वण्यान कुझ भी हो हम है वही आज हम मानते कुझ भी हो वस्तविक्ता यह है वेजनानिक दुर्ष्टी से एतिहासिक दुर्ष्टी से तर्क से और प्रत्यक्ष अनुभव से हम सब लोग उन से संबंद रखते हैं और उनको दुनिया हिंदु केती है इसलिए हम इंदु तुमाजे है हमारा हिंदु राट है हमको जोड़ने वाली यह एक बात है भा हुजा है हमारी अलग-अलग है भाशा है प्रांत इस अब अलग-अलग है लेकिन यह बात हमको जोड़ती है कि हम अलगता को अभिशाप नहीं मानते हम अलगता को अपने जीवन का अलंकार मानते हैं यह हिंदु दुर्ष्टी है हिंदु दुर्ष्टी के आधार पर सनातन काल से चलता आया हुआ समाज जीवन इस भूमी में खड़ा हुआ यह अमरा देश है यह स्पष्ट कल्पना होनी चाहिए उसके लिए इस देश को जाना चाहिए भारत को जानो जानकर उसको मानना चाहिए क्योंकि यह शाश्वत बात है यह रहने वाली बात है नाही तयास जगती अमरत्व प्राप्त धाले ते ज्ञानती कला ते सरवत्व नष्ट धाले आम्मीच पाही लेले है आदियंत त्यांसे इस दुनिया में अनेक देशों को उड़ता बिगड़ता बनता नटो होता हमने देख लिया है हम उसके भी साक्षिय है हम है थे है और रहेंगे इस देश को जानना इसके अमरता के इस रश्य को जानना इसके रूप को जानना इसके आत्मा को जानना और केवल जानना नहीं हमको राष्टर की पूजा करनी है भारत माता की पूजा करनी है राष्टरा अर्चन करना है तो पूजा कैसे करते हैं पत्र फल पुश्पो वग तो भारत को जानो भारत को मानो भारत के बनो, हमारी यह दुष्ट्रिय होनी चाहिए, भारत की सब भाषा हैं हमारी भाषा हैं, भारत के सब प्रकार के लोग मेरे अपने भारत के सब पंध्र उपवंध्र सब वो हमाने ही है मेरा अपना कुछ है वह भी मेरा है उस पर मैं चलूँगा श्रद्धापुर्वक्त चलूँगा लेकिन इन सब विधताओं का मैं संवान करूंगा आधर करूंगा उनके विकास में मैं मेरा हत लगाऊंगा सब के साथ चलूँगा सब को साथ लेकर चलूँगा क्योंकि मैं जन्मा हूं किसी प्रांत में बोलता हूं किसी भाशा को पूछता हूं किसी भगवान को खाता हूं कुछ पहनता हूं कुछ परंतु मैं पूरे भारत के साथ मन से एकाकार हूँ कोई भी चीज भारत की मेरे लिए विदेशी नहीं है पराई नहीं है वो मेरी अपनी है ये व्यवार में लाना आदत करनी पड़ती है सद्भावना से व्यवार करना है अपने व्यवार को सद्भावना पुर्ण बनाना पड़ता है दूसरों को देखना है कभी भी नकर आत्मक दुर्षटी से नहीं देखना दूसरों के प्रति शत्रता का भाव दुरी का भाव, द्वेश का भाव कभी रखना नहीं सब के कल्यान की इच्छा रखना स्वयम किसी के दुश्मनी के शिकार न बने द्वेश के शिकार न बने स्वयम किसी से मार न खाए इतना सबल होना तभी ये सद्बावना शोगा देती है नहीं तो दुर्बलों को इलाज नहीं रहता दूसरों के प्रती सद्बावना रखे बिना दुर्बलों की सद्बावना नाटक होता है हमको सद्बावना का नाटक नहीं करना है मन से सब के प्रती सद्बाव रखते हैं क्योंकि हम जानते है कि हमको कोई खत्रा नहीं किसी से कोई हमको धका नहीं पोचा सकता इसके बारे में हम आश्रोष के इतना बल हमारा है और इसलिए हमारी दुख्ति क्या है वसोदहीं वह कुटुम्बकम ये सब कुछ हमारा है सब कुछ हमारे अपने हैं इस सद्वावना के विवहार को अपने गाउं से प्रारंब करना जात पात के भेद को कभी भी आचरण में करत ने याने जएना है व्यक्तिकत आचरण स्माजीका चरण को अपनाय कुटुम्बकम वातावरं अपने आजी विका का स्थान पर कभी भी मनुष्य को जाती-पंथबना-प्रांतभाशा के से नहीं देखना है उसके साथ अपनत्वयोवर करना है सद्वाववना मिलते र कि एक दूसरे को देखकर सुधार के प्रेना होनी चाहिए ऐसे जीवन का उधारण रखना कि और यह सारा जीवन हमको जिन से मिला है उनको वापस देना है हम पर कर जाए हमारी परमपरा में तीन प्रकार के रुण मानते हैं देवरुन पित्रुरुन और रुषिरुन देवरुन है सुरुष्टी का हमारे देवता सुरुष्टी की शक्तियों के प्रतिक है पंच्य महाभूत हमारे देवता है रमण महरशी ने कहा है अश्टमूर्थी कौनसी अश्टमूर्थी पृत्वी आप तेजवायों आकास सूर जिवनी शक्ति का प्रतिप है चंडर जो मन का प्रतिफ है और जीव कि यह डेवता सुरूप है और हमारे इंद्र विद्यूत के स्वामी है मेगो के स्वामी है वरुन जलक देवता है अगनी साक्षात अगनी है इनका रुण है इनके चलते हमारा जीवन है इनका शोशन नहीं करना परियावरण की समस्या खड़ी नहीं करना अपने आचरेट से विकास को सोचना तो परियावरण को सुरक्षित रख्ये कैसे चलना यह सोचना यह पंच्य महाभुथ सब के लिए बने हैं हमारा आचरेण परियावरण मित्रता का हो मेरा मेरे कुटुम्ब का मेरा सामाजी का अचरण मेरा जीविका के खेत्र में आचरण तो उसके परिणाम से दिरे दिरे समाज का अचरण बदलेगा पित्रूरून है हमारे पुर्वजों का रून है उन्होंने त्याग बलिदान किया अपना पसिना खुन भाया तब हम अपने संसकारों को सुरक्षित रख सके उनके स्मारगों का जतन करना, उनके स्मरण का जतन करना, उनके आचरण को अपने आचरण से आगे बढ़ाना, उनके आधर्शों का अनुकरण करना, पैशनेबल लोगों का अनुकरण नहीं करना, पैशनेबल लोगों में भी अच्छे लोगों सकते हैं, हम अच्छा ही देख कि अपने मुल्यों के कसोटी पर अच्छा आचरन कैसा होता है हमरे आप परंपरा चली है आज भी उसके जिवन तो उधारन हमारे मुल्यों के है बहुत लोग है जो त्याक करते हैं समाज के लिए बहुत लोग है जो स्वदेशी स्वभाशा स्वभुपाशा पर अटल रहकर और समाज को आगे बढ़ाते हैं हमारे चार और जीवन तो उधारन है हमारी इतनी लंबी परंपरा है उसको जानना उसका अनुकरन करना और रुशिर उने है ज्ञानी लोगोंने हमारे लिए ज्ञान का खजाना दिया है चतुरुवेदा पुराणानी सर्वोपनिसदस्तता रामायनम भारतमच गीता सत्दर्शनानीच जैनागमाह त्रिपिटका गुरुग्रंथ सतांगिरा एशद ज्ञान निजिश्रेट पूरे जीवन का तत्वध ज्ञान ज्ञान विज्ञान सहित हमारे सामने है इस हमारी संपदा का जतन स्मरण उसको बढ़ाना यह करना है रुणमोचन का काम तीसरा काम है और ऐसा करने के लिए जीवन को एक अनुशासन में बानना अपनी परंपरा के मुल्यों का अनुशासन है साथ साप अपने देशने सर्वसहमति से मानने के समिदान का अनुशासन है अब हम परकिय राज्य में नहीं हैं अपने राज्य में हैं तो हमारे आचरण में सयम कैसा होना चाहिए कानुन व्यवस्था नियम का पालन कैसे करना चाहिए हमारा उदारण होना चाहिए यह चार काम है जो करने से देश बड़ा होगा यह सब को करने पढ़ेंगे करने पढ़ेंगे तो इसकी आदत करनी पड़ेंगे क्योंकि सारे काम बुद्धी से मानने होते हैं मन से भी मानने होते हैं लेकिन करने में आदत के आरण आदमी चूप जाता किस्सा बदा दे ऐसा एक आजमी जा रहा हो उसका मित्र सामने से हता है पुष्टा है कहा जा रहे हो जीवन से ठग्या मैं मरने जा रहा हूँ अभी ट्रेन जाएगी उस ट्रैक से वहां में सोने वाला हूँ तुकड़े हो जाएंगे मेरे छुट जाओंगा दुनिया से अरे मुझा थि परढ novय हो कोई मुझे परावर्त्त नाही कर सकता अभ मारूंगा है अच्छा मरोंगी क्यों दुom भूष्ट कहूं तो से नहीं चाना हूँ प्र सुनलिया है तुम्हीं हूं निष्ट निषम मिच्टता नहीं गर्ष्त सकता अब मैं मरूंगा हीं मरूंगा अच किसा तो कलपित है दो आप जानाएं गए पर उन्तु बहुद उसका कलपित नहीं है आदत से मनुष्य काम करता है अच्छे बातों की भी आदत लगानी पड़ती है अनुकूल बातों को भी आदत लगानी पड़ती है और इसलिए एक घंटा शाखा में आओ बाकी सब भूल जा अपनी आदते ठीक करो एक बार आदते ठीक होगे की ठीक होगी ऐसा नहीं होता है आदतों को ठीक रखना भी पड़ता है इसलिए इस एक गंटे की साधना अपने जीवन में रोज की दिनचर्या का अंगा बनाना ये अपनी साधना है ये संग की साधना है इसको संग समाच की साधना बनाना चाहता है गर से बाहर निकलो अपने देश के बंदूओं के साथ वो कौन है कहां से आते हैं कहां जन में कुछ विचार मत करो कितना कमाते हैं अमीर है की गरीब कुछ मत विचार करो समाज में मेरे जैसे प्रतिश्टित है कि उंचे है कि हल्क कुछ विचार मत वो मेरे अपने भाई है उ प्रुव जो के पराक्रमी कथाओं को सुनकर अपने शरीर में वीरोप्रत का संचार करवा और भारत्माथा की प्रारतना करो रोज करना एक गंडे का वह है शरीरमन बुद्धी देश के कारे के लिए तैयार होती है एक स्थिती पर पहुशने के बाद उसको वैसा ही रखा तो सदईव कितने भी मौहा करशन स्वारत अप्राप्त हो जाए मनुष्य अडिग होकर अपने धेपत पर चल सकता है यह संग है यह सब को करना है एक गंटे की साधना करना और फिर अपने जीवन में समाज की आवश्यक्ता को पूरुन करने वाला या समाज के अभाओं को दू लाने वाला कोई एक काम चुनना और उस काम को प्रामानिक्ता से निष्वारत बुद्धी से तनमन धन पुर्वक करना उस काम को भुनाने की कभी नहीं सोचना बहुत सेवा की अब मुझे वोड़ दो ऐसा नहीं कहना उसके लिए काम नहीं है कि संग में स्वयम सेवक्त बह अगर कोई स्वयंशक बैठक में मुझे पूछता मैं संग में आया हूं मुझे क्या मिलेगा मैं कहता हूं कुछ नहीं मिलेगा तुम्हारे पास कुछ है तो वो चला जाएगा हिम्मत है तो आओ संग स्वयम को बरबात करने का काम है देश को आबात करने का काम है करना है तो करो यह डर्पक लोगों का काम नहीं है स्वार्थी लोगों का काम नहीं स्वार्था मन में है तो संग से दूर रहो उसमें तुमारा भी बला है हमारा भी बला है क्योंकि यहीं रास्ता है दूसरा रास्ता नहीं है अपने जैश के स्वतंत्रता के लिए काम करने वाले और स्वतंत्रता के बाद अपने जैश को बढ़ाने वाले जितने लोग है उनका साहित्य देखो या उनके भाशन का यह तो पढ़ो सुनो अगर सुनने को मिलते हैं सब ने इस एक सत्य को बोला है इस समाज को सद्गुणों में सुशिक्षित करते हुए एक बनाकर देश के लिए जीने वरने का उद्दम करने वाला समाज बनाना तभी भारत के भाग्य का उद्दै है और हम देख रहे जितने प्रमान में यह हो रहा है संगतु इसी के लिए प्रयास करता है और भी लोग है सब के करने के परिणाम सुरूब जैसी जैसी समाज की समझ बढ़ रही है जैसे जैसे समाज की दुरुष्टी स्पट्टो हो रही है वैसे वैसे भारत की उन्नती हो रही है सतन्रता के बाद आज के क्षण तक का प्रवास अगर हम देखेंगे अपने देश का तो देश के उन्नती के रेखा को समाज के उन्नती की रेखा के साथ समानतर पाओगे जब जब समाज के गुणों की उन्नती एकता की उन्नती की पराकाष्टा थी तब देश भी किसे न किसी रूप में दुनिया के जिवन में किसी गुण की या किरती की पराकाष्टा पर था आज है बहुत दिनों से कार्यक्रम करते हैं ऐसे कार्यक्रम यह कोई शक्ति प्रदर्शन नहीं है कि कार्यकरता हो के क्रिया शक्ति की परिक्षा इसमें हो जाती है और हमारी संख्या वगरे समाज देखता है लिकिन उसके लिए कार्यक्रम नहीं है यह कार्यक्रम यह कहने के लिए कि देखो हमारी कार् प्रेनामा सरवत्र गुंज रहे हैं आप सब लोगों को भी संग का अंग बनकर काम करना चाहिए इस रोज की साधना को अपने जीवन का अंग बना कर डेश के लिए कुछ करने लाएक हमको बनना चाहिए और फिर अपने अपने विचार से या संग की ओजना में बैठकर समाज के बालाई का काम करना चाहिए जिस कार्य के कारण समाज में सदगुणों का एकातमता का आत्मीता का वातावरन बनेगा और हम सब मिलकर आगे बढेंगे खान पान रिती रिवाज के भेद पंथ संप्रदाय के जाती के भेद सब प्रकार के भेद मतबत अंतरों के भेद भी छोड़कर हम सब एक दिरने करके चलेंगे संग अच्छ द्वं समवद द्वं समवो मनावसी जानता यह संग है इतने सारे लोग है इतने प्रकार के लोग है सब के अलग-अलग विचार अलग-अलग अलग प्रष्ठ भूमी है मिलके विचार करते हैं जो सब का तय होता है वो मेरा विचार होता है संगतित समाज का यह लक्षन है शक्ति संपन समाज चाहिए जो ना भहे दे तो काहू को ना भहे जानता आप ऐसा समाज चाहिए ऐसा समाज निर्मान का ये काम है इसको किये बिना ना दुनिया की भलाई है ना देश की भलाई है ना हमारे आपके हमारे परिवारों की भलाई है एक पंथ में तीन-तीन का साधने वाला ये काम हम सब का काम है इसलिए हम सब लोगों को इसमें जुड़ना चाहिए संग को बढ़ा करने के लिए नहीं देश को बढ़ा करने के लिए कल इतियास लिखा जाएगा हम सब मिलके करेंगे तो ये लिखा जाएगा कि समाज इस तर पर पहुंचा कि उसने अपने देश को विश्व गुरु बना दिया ऐसा ही लिखा जाए इतियास में यह हमारी इच्छा है हम तो तेया वैभव अमर रहे मा हम दिन चार रहे न रहे इस वृत्ति के लोग है इस वृत्ति को अपने आप में स्थिर करते है और इसलिए आज के प्रसंग पर मेरा आपको यही आवा रहे है कि संग में आईए आने में कोई फीस नहीं है कोई नियम नहीं है जाना भी आपके मर्जे से जब चाहे आप जा सकते हो लेकिन आईए छे महना संग के बारे में जो जो कहाता वो सब संग में है तो फिर संग के कारिकरता बनिये ऐसा नहीं होगा तो क्या करना आपका स्वातन्त्रे ऐसा है तो भी क्या करना आपका इस वातन्त्रे लिकिन ऐसा है यह जब आप जानेंगे तो आप संगह से दूर नहीं हो सकेंगे और इसलिए ये एक प्रार्थना मैं आपको करता हूँ ये एक निवेदन आपको और आपके सामने रखता हूँ कि दूर से दर्शक बैटकर संगह के कारिक्रवों को देखना हिताइशी बनकर वावा करना इससे नहीं होगा हमको स्वयम से वक्त बनना पड़ेगा कार्यकरता बनना पड़ेगा आप जल्दी ही ऐसे बन जाएंगे इस आशा और विश्वास के साथ आप सबको धन्यवाद देता हुआ मैं मेरे चार शब्द समाप्त करता हुआ रावन और युद्धम राम रावन योरिवा राम और रावन का युद्धम हुआ वो कैसा हुआ वैसा दूसरा नहीं गौए इसलिए उसके जैसा वही है ऐसे ही आजके काल में संधय जैसा काम दूसरा कोई चलता नहीं की oh जिसके साथ इसकी तुलना करके इसको जाना जाता है एसा कुछ नहीं है और इसलिए फार्म नों टु अन्मों यह रास्टा बंद हो गया है दीजस को जानना है तो संग को ही जानना बढ़ता है और जानने में भी बड़ी कठेना हिया है दूर से देखके संग पता नहीं चलता दूर से देखेंगे तो कई प्रकार की गलत फाहमिया हो सकती है अब यहां स्वयम्चो कोने भी आया मियोक्का प्रदर्शन किया तो पहली बार देखेगा तो उसको लगेगा संग कोई अखिल भारतिय जिम्खान आये क्या है सब गणवेश में हैं इसलिए बिना जाने कुछ लोग पैरा मिल्ट्री और्गनाइजेशन है ऐसा भी मान लेते हैं ओर स्वयंचो को प्रशनाड मिलके एक गेत गाया और एक व्यक्तिकत भी गाया गया तो हो सकता है को संधें कि संग को अखिल भारतीय संगीत है अब ये सब बाते संगत में हौती हुई दिक्ती ऐह लेकिन संगीत चाला भी है है म्शाला ये संग का रूप नहीं है एक लाग तीसाजार से उपर विभिंद संगटों के माध्यम से सेवा कारिया सारी देश में चलाते हैं लेकिन संग्ड सर्विस और्गनाजाशन नहीं है यह सारी बाते जो हम नहीं कर रहे हैं वो उनका अपना करतुरत्व है संग ने उनको विचार दिया है संग ने उनको समस्कार दिया है संग से प्रेणा मिलती है वो समाज के लिए जहां अवश्चक है उनको लगता है वहां काम करते हैं कि सबको साथ लेकर चलने की कला संग में सीखी है तो जल्दी ही बढ़ जाते हैं अग्रणी हो जाते हैं प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से काम करते हैं समाज का विश्वा सर्जित करते हैं परुंतु यह उनका किया हुआ काम है स्वतंत रहे अलग है स्वायत्त ह और बढ़ने के बाद स्वावलम भी हो जाता है संग पर निर्बर नहीं रहता हुआ है कुछ लोग मानते हैं वैसा उनका कोई रिमोट और डायरेक्ट कंट्रोल संग के पास नहीं रहता है उसकी आरशक्ता नहीं है संग को स्वायम सेवत संग के साउसकारों में रहकर संग के धिय को न भूलते हुए सब के प्रतिस्नेया में को मन में रखकर अच्छे काम करें इसके लिए वो स्वतन्त रहे उनको तयार करने की यह जो पद्धती चलती है वो संग है और यह पद्धती विश्व में एक सबसे बड़ा स्वहम सेवी संगतन तैयार करना इसके लिए नहीं चली है भारत में रट्रिय स्वहम सेवक संग का प्रभावी दबाव गट खड़ा करके उसके दबाव में सब कुछ बद इसके लिए नहीं चल रही है कि संग डेश में संगतन खड़ा करना नहीं चाहता पूरे देश को ही संगतित करना चाहता है समाज में दबाव गट खड़ा नहीं करना चाहता पूरे समाज को ही संगतित करना चाहता है कि आज समाज में बहुत सारे लोग संग में हैं बहुत सारे नहीं भी आए कुछ है जो विरोध भी करते हैं कुछ है जो न्यूट्रल है ऐसा कहा जाता है परुंतु इन सब को जोड़ना है पूरे समाज को ही एक शक्ति के रूप में खड़ा करना है क्योंकि भारत वर्षे इस प्रकार शक्ति संपन्नों होकर सामर्थ संपन्नों होकर खड़ा हो यह विश्व की आवश्शक्ता है गत दो हजार वर्षों से अनेक प्रकार के प्रयोग करके विश्व ठक गया सबका सुख शाश्वत सुख कभी फीका न पढ़ने वाला सुख यह सब जीवों के लिए लक्ष रहता ही है प्रकृति ने दिया है उसके लिए बहुत सारे प्रयोग हुए दुनिया में और उन प्रयोग ऑन प्रयास होग चलते मनुश्य की सुखस विदाओं में मनुश्य की साधों में मनुश्य के ज्ञान वे बहुत बड़ी प्रकति हुई बहुतिक सुख देने वाली बहुत सी वस्तुए उत्पन्न हुई बहुतिक सुख को पाने के बहुत से साधन प्राप्त हुए उसके लिए मनुष्य को लंबे समय तक सक्षम रखने वाली भी बाते पैदा हो गई लेकिन सुख नहीं बड़ा से परियावरन का संखट खड़ा हो गया सब्सक्राप्त हुँ और सवमय भड़ा अत्मत्य को तये बड़ी परिवार तूट्टने लेके साधन संपन्ण विज्ञान संपन्द मनुष्य उन साधनों का उपयोग मनुश्य कल्यान के लिए करने के बजाए युद्ध के एक से एक प्रज़त अस्त्र उत्पन्न करने के लिए करके आपस में लड़ता है और कला थमा नहीं है हुँसा रुकी नहीं है और इसलिए आज के दुनिया चाहती है कि हमको कोई नया रास्ता मिले हमारी दुष्टी में हम विश्व को जैसा समझते है उसके आधार पर हमने सब प्रयोग कर लिये अब हमारी दुष्टी के आधार पर हमारी समझके चलते कोई नया रास्ता निकलने वाला नहीं है हम से भारत की समझ अब उनको लगता है अधिक पूर्ण है अधिक सटीख है उसके आधार पर हमको रास्ता दिखाने का काम भारत ने करना चाहिए कि अधिक और इसलिए भारत बढ़ा होना ये दुनिया की आवश्चता है हमारी तो हैं है क्योंकि हम जानते हैं कि व्यक्तिकत रूपसे या एक कुटुम्ब के रूपसे भी हमको सुखी होना है तो हमारे देश को सुखी होना पड़ेगा हमको प्रतिष्ठा चाहिए तो हमारे देश को प्रतिष्ठित करना पड़ेगा हमको सुरक्षित होना है तो हमारे देश को सुरक्षित रखना पड़ेगा और इसलिए संपूर्ण देश को सुरक्षित रख सकने वाला विश्व में उसको विश्व गुरु पर प्रतिश्थित कर सकने वाला संपूर्ण देश को बल संपन्न सामर्थ संपन्न सर्वांग सुंदर सुखी देश बना सकने वाला समाज खड़ा करना यह आवश्चता है क्योंकि देश में परिवर्थन तब आता है जब यह काम होता है कि देश में अनेक प्रकार की परिस्थिती रहती परिस्थिती पर उपाय करने वाले भी रहते हैं परिस्थिती में परिवर्थन लाने के लिए प्रयास करने वाले रहते हैं लोगों की आवशक्ताओं को लेकर संगर्श करने वाले लगते रहते सदा सर्वता रहते आए इनका अब आओ किसी देश के किसी समाज में कभी नहीं रहा परन्तु जिन्जिन देशों में प्राचीन समय छोड़ दीजिए इतिहास काल भी छोड़ दीजिए अरवाचीन समय ने जिन्जिन देशों ने प्रगति की उनका इतियास देखेंगो तो पता चलाएगा कि किसी विचार को किसी व्यक्ति को किसी समूह को किसी सरकार को श्रेय तो मिला निमित तो कोई होता है उसी के खाते में यश लिखा जाता है परंतु उस यशक का संपन्न होना इसकी प्रक्रिया का अध्यान किया तो सो से लेकर डेड़ सो वर्ष तक उस देश में समाज को खड़ा करने के प्रयास हुए क्योंकि सारे दुखों के मूल में समाज की स्थिति रहती है कैसा समाज है वैसे उसको नहता मिलते हैं वो काम करते हैं आये समाज से ही है जितनी समाज की उँचाई है उतनी ही उनकी उँचाई है और इसलिए संपूर्ण समाज को संगठित करना यह सब बातों के मूल में आवश्यक उपाय है राजा अपने नित्यक्रम में सुबह जल्दी उठके गर में थोड़ा सा व्यायम करके बाहर निकला और रोच का उसका नियम था गोडे पर बैटकर रपेट करना आधा गंटा अगले ही दिन एक नया गोडा लाया था दूर से अर्बस्तान से वो गोडा लाया गया था पंचलक्षणी सुन्द रश्व था बहुत सबल था राजा उस पर बैठा उसने एड़ी लगाई लिकिन गोडा हिलने को तैयार नहीं लाग प्रयास किये गोडा हिली नहीं रहा है अड़ गया चलो आज अपना नियम तूट गया कल डबल रपेट करेंगे ऐसा सोच के राजा वापस आया अस्तान वगर करके नास्टे के लिए बैठ गया देखता है तो नास्टे में जो रोटी या थी सब जल गई तो नास्टा करने का मने ही उसका बदल गया चलो नास्टा के बाद थ सब्सक्राइब खोला तो जितने पान थे अंदर वो सब सड़ गया है तो राजा बड़ा विचार मगनों होकर थोड़ा सा जिसको अंग्रीजी में कहते हैं मूड आफ होकर दरबार में पहुंचा जैसे स्थाना पन्न हुआ प्रधान जी को उसने की प्रश्ण पोड़ा प् प्रश्ण पोड़ा प्रश्ण प्रश्ण पूछेए गोड़ा क्यों गड़ा रोट़्ी कह जली पान कियो सड़ा अब किसी को कुछ समझ में नहीं है अब दर्बार का टाम समापती नहीं हो इसका उत्तर ही नहीं नहीं मिले फिर कोई एक बुड़ा अनुविवी था राजदानी के शहर में समझदार आदमी इसलिए प्रसिद ददा उसको भुला के लाया उसने राजा का प्रख्टों सुदा और रुस्तिका महाराज इसका उत्तर है गुमाया नहीं इसलिए गोड़ा अरता तब पहले उसको गुमाते हाथ को पकड़कर जिस मैदान में रपेट करनी मैदान दिखाते वो जब तक मैदान पता नहीं होता तब तक वो हिम्मत नहीं करता है गोडे को गुमाना पड़ता है रोटी सेखते समय उसको भी घुमाना पड़ता है पलटना पड़ता है नहीं तो जल जाती है और पान खाने वाले लोग जानते है पान दान में पान रखना है तो उसको बार बार पलटना पड़ता है घुमाना पड़ता है गुवाए नहीं इसलिए सब प्रट्नों काई की उत्तर है वैसे हम जैसे भी आज है ऐसे क्यों है हमारी स्थिती बदली देश की स्थिती बदली हम जागृत नहीं तब गुलाम थे गुलामिका कोई करेंड नहीं था हम पर राज करने वालों से हमारी जनसिंक्या बहुत जादा थी उनका जो विचार तत्वध्यान है वो अधूरा था हमारा विचार तत्वध्यान पूर्ण है और हमारे तत्वध्यान को प्रत्यक्ष साक्षात करने वाले हमारे पास लोग है, अन्य लोगों के पास नहीं है एक से एक बुद्धिमान लोग बलशाली लोग, धनवान लोग तब भी हमारे पास थे उसके पहले भी थे, आज भी है कल भी रहेंगे यह हमारी कला है, कोशल है ऐसे सब होने के बाद भी हजारों मिल दूर से मुठी भर लोग जो किसी नामले में हमसे छिष्ट नहीं थे हम पर राज क्यों कर सके डेड़ सो साल स्वतंद्रता के लिए प्रयास करने वाले सभी नेताओं के मन में ये प्रश्ण था और अपने प्रामा Around के अनुभह से उसका उत्तर भी उनके मन में था सब के मन में एक सा उत्तर था उत्तर यही था कि हम जिश्वाश्य जिन जिन बातों के लिए हम प्रयास कर रहें वो बाते तो हो जाएगी जो विशय हमने हाथ में लिये है उनके हल निकल जाएंगे लिकिन वो विशय फिर से खड़े नहीं हो गए इसकी क्या गरंटी है अंग्रेश कोई पहले नहीं थे हमको गुलाम करने वाले यह अक्रमणों का ताता तो सिकंदर के पहले से शुरू हुआ शकहून, कुशान, यवन, बाद में मुगल, तुर्क, पठान, अफगान, बाद में ब्रिटिश, पॉर्टुगीज, डच, सारे लोग सब लोगों को अमला करने के लिए भारत वर्षे ही मिला भारत वर्षे की हवा उनके लिए अनुकुल नहीं थी यहां के शुरूविर लोगों से उनके पराकरम की तुलना भी नहीं हो सकती इतने हम से रठाते पराकरम में इस इसवी सदी एक से इसवी सदी सत्रा सो तक हम आर्थिक दुट्टी से दुनिया में पहले देश थे किसी मामले में हम कम नहीं थे और मुठिवर संख्या में आके इन लोगों ने देखते देखते उत्तर दक्षिन पुरपश्चिम देश को गुलाम बना दिया यह क्यों हुआ क्योंकि समाज में कुछ दोश घुज गुज गये हैं कि समाज की स्थिती ठीक नहीं है कि समाज की इम्मुनिटी कम हो गई है इसलिए हर कोई वायरस उसको गिरा सकता है कि संग के संस्थापक डॉक्टर हिडगिवार कि ऐसे सब कारियों के प्रत्यक्ष अनुभव ले चुके काहरे करता थे प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से उन्होंने काम किया क्योंकि जीवन में उनके लिए दूसरा देह नहीं था बच्वन में अनाथ हो गए थे परिवार की जिम्मेवारी का प्रष्ण नहीं था छोटे भाई थे देश के लिए काम करते हैं और उसमें उन्होंने प्रतिग्या की थी कि इस जीवन में केवल इस देश के लिए सारी शक्ति लगाएगे प्रफ़ार से और इसलिए समाच समाच को उठाने के लिए देश को जगाने के लिए देश को स्वतंत्र करने के लिए जो जो चलता था उनके साथ उन्की भेट ह हुई थी चर्चाए हुई थी हुआ करती थी लोक्माने तिलग जी सावर कर जी डक्टर बाबा साब अम्मेड कर मात्मा गांदी जी बाबु सुभाष चंद्र बोस मदन मोहनमाल विया भगत सिंग चंद्रशिकर आजाथ ऐसे सब लोग उनके संपर्ग में थे क्योंकि इन सब के कारियों में कुछ न कुछ हिस्सा उन्होंने उठाया था और उठाते रहे थी चर्चे होती थी तब उनको पता चला कि मेरा जो अनुभव है और मेरा जो निश्कर से है सब के मन में वही बात है कि हमने जो काम लिया है वो तो सफल हो जाएगा कि लेकिन सदा के लिए रोग हट जाए फुर्सत में नहीं है इसको करने के लिए तो सब काम छोड़के महीं ही यह करता हूँ साथ आठ वर्ष उन्होंने प्रयोक कि परिवर्तित करना समाज को परिवर्तित करने का काम करने वाला कार्यकरता देश भर में खड़ा करना आत्मविश्वा सुत्पन्न हो और सब समाज जिनको अपना मानता हो ऐसे कार्यकरताओं के समूह गाओ गाओ में और शहरों की बस्ती-बस्ती में खड़े करेंगे तो परिवर्तन के नायक के रूप में समाज उनके साथ अपना आचरन बदलेगा बिल्कुल यही कलपना श्री रविन नाठ ठाकूर के स्वदीशी समाज नामक निबंद में आपको पढ़ने को मिली विचार के नाते संगने नहया कुछ नहीं किया युगानु युग से चलती है अपनी सनातन परंपरा में अभी तक जितने विचार प्रयोग हुए वो सब देखकर उन सबसे लेकर यदि कोई कमी किसी में हो तो उसको निकाल कर एक युगानु कूल पद्धती समाज को संगटिच करने की खोजी उसका प्रयोग चल रहा है संतानमे साल पूरे हो रहे हैं उसका नाम राक्ट्रिय स्वजिच उकसंग है क्योंकि यह आदत करने का काम है रोज करना पड़ता है सब भूलो शाखा में आओ शाखा में आके क्या करो यही जो कारिक्रम आपने देखे डिखने में तो कु अब नीचे करो नीचे हो कौन्सा सामाज परिवरतन बइए इसमें क्या राटब कर क्या होने वाला है क्या इस हाथ की हावा लगकर कुछ इस देश के लिए उनको काम करना है तो इस देश क्या है इसकी सपट्टा समझ चाहिए यह हमारा भारत है यह कब से आया इस पर्टा नहीं है कुछ लोग कहें गे 1927 के बाद हमारा देश बनाओ क्योंकि उन्होंने यही देखा है कि एक सरकार होती है तो एक देश होता है उन्होंने कभी अनेक सप्ता है एक ही देश में ऐसा देशी देखा नहीं दुनिया नहीं नहीं देखा है कि दुनिया में राट्र कहने से नेशन स्टेट ऐसा ही मानते हैं जब तर स्टेट है तब तक नेशन है कि नेशन यह उत्पति यह स्ट्रेट के हमारे अलग है पहले से अलग है हमारे यहां राक्टर का प्रमुग घटक है जनपदवती भूमी याने ऐसा समाज जिनके सामने समान उद्देश्चा है और वो किसी एक भूमी से अपना नाता मानते हो उस भूमी पर रहने वाले परंपरा से हमारी पुन्य Bjek यह हमारी धर्म अभूमि कर्म भूमि यहीए भारत्वर्श हमको दूसरा दैस्त नहीं है यह हमारा है और सदीयों से हम इसको माथ्तरू भूमि मान रहा in remained about um 3 दोDING हमारी बता भूमियाने सारी सारह घृता ना थे प्लैनेट अर्थ लेकिन आगे का थे पुत्रो हम पृत्वियाँ कि फृत्वी सब्द असी अर्था प्रयोक करते लेकिन पृत्वी सब्द की व्यत्पत्ति में पृत्वुर आ ने कुर्शी योग्या बनाई भूमी इसलिए वो पृत्वी है ऐसी भूमी कौनसी है यह हमारा भारतवर्श है वो हमारी माता है रोज उठने के पहले नीचे पहर लगातने के पहले यह हमारी परंपरा थी कही कही आज भी याद है कही कही भूल गया है विश्णु पत्नी नमस्तुभ्यं पादस परशंग शमस्वनी है पुरारा काल से हम कह रहे हैं हिमालय हम साराम समारभ्य यावद हिंदू सरोवरं इंदूस्थान देश और उसमें रहने वाला हिंदू समाज उतना ही प्राचिन है आज भी वही है कि यह मारी मात्रु भूमी है और हम इस देश में रहने वाले सब लोग एक भेय से अनुप्रानित है हमको यह बताया गया है कि अपना जीवन ऐसा रखो कि आपका जीवन दे तुम कितना पैसा जमा करते हो यह महत्व की बात नहीं महत्व की बात है कि तुम जितने बड़े बने उतना सब को बड़ा किया कि नहीं तुमने जितना कमाया वह सब में बाटा कि नहीं तुम अगर कहीं राजा बन गए तो धर्मराज्य चलाया कि नहीं कहीं पर तुमने ज यह पूछा जाता है कि हमारी एक निश्चित दागना है हमारे सामने हमारे पुरुवजों ने दिये रखा है एतदेश प्रसुत अस्य सकाशा अधगर जन्मनात स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन प्रथिव्याम सर्वमानवा सद्य को जानने के लिए जीवन कैसे जीना सारे विश्व को बताना इसकी इच्छा हमारे अंतरमन में रहती है कुछ लोग जानते हैं बोल सकते कुछ लोग जानकर बोल नहीं सकते कुछ लोग जानते हैं लेकिन प्रसंग आता है तो फुट पड़ता है इसलिए हम एक समाज है हम एक जनपद है और हमारी भूमी भारत वर्ष है बाकी सारी बाते राज्य, बल, दुर्ग, कोश, अमात्य, सुरुद, ये सब बाद में आता है हम राट्र विविधता के राट्र पहले से है और हमारे हाँ इन सब विविधताओं का स्वीकार और स्वागत है क्योंकि सारी विविधता है एक ही सत्यका आविश्कार है इसको हम जानते है दुनिया की भाषा में आजकल बोलते है यूनिटी इन डाइवर्सिटी लेकिन वास् है उसके कारेन सारी भाषाइं सारे पंथों उपपंथों देवी देवत 고양 ठाण रिषी दिवाज के अनेकों प्रकार रहन सन के अनेकों प्रकार अनो क्या एक्ष ततवढ यान highlight यह सब हमारे देश में पहले से हैं शास्त्रार्थ होते हैं समों का परंतु यह सब होने के पाद भी हम एक राख्त रहे हम एक समाज है हम हिंदु समाज है हमारा हिंदु राख्त रहे। हम सब भारत माटा के पुत्र है हुआ हम उनी पुर्वज के वह के जिनों ने श का वाला दूसरा नहीं है 40-जार वर्षों से हमारा डीने एक है पूजा किसी की कोई हो या कोई पूजा न भी करता हूं खानपान रितिरवाज कुझ भी हो रहनसन का प्रकार कुझ भी हो विचार तत्वन्यान कुझ भी हो हम है वही आज हम मानते कुझ भी हो वस्तविक्ता यह है वैद्ञानिक दुरुष्टी से अईतिहासिक दुरुष्टी से तरक से और प्रत्यक्ष अनुभव से हम सब लोग उनसे संबन्द रखते हैं और उनको दुनिया हिंदु केती है इसलिए हम हिंदु समाजे है हमारा हिंदु राट है हमको जोड़ने माली यह एक बात है भाषा हमारी अलग अलग है पूजा है हमारी अलग अलग है भाषा है प्रांत इसा अलग अलग है लेकिन यह बात हमको जो यह हिंदु दृष्टि है हिंदु दृष्टि के आधार पर सनातन काल से चलता आया हुआ समाज जीवन इस भूमी में खड़ा हुआ यह अमारा देश है यह पश्ट कलपना होनी चाहिए उसके लिए इस देश को जाना चाहिए भारत को जानो जानकर उसको मानना चाहिए क्योंकि यह शाश्वत बात है यह रहने वाली बात है इस दुनिया में अनेक देशों को उड़ता बिगड़ता बनता नटो होता हमने देख लिया है हम उसके भी साक्षी है हम है थे है और रहेंगे इस देश को जानना इसके अमरता के इस रश्य को जानना इसके रूप को जानना इसके आत्मा को जानना और केवल जहना नहीं हमको राष्टर की पूजा करनी है भारत माता की पूजा करनी है राष्टर अर्चन करना है तो पूजा कैसे करते हैं पत्र फल पुस्पों वगरे उप्चार रहे वास्तविक पूजा वह होती है जिसकी पूजा करना वहेसे बनो तो भारत को जानो भारत को मानो भारत के बनो हमारी ये दुस्टिय होनी चाहिए भारत की सब भषाएं हमारी भाष में भारत के सब प्रकार के लोग मेरे अपने भारत के सब पंध उपवंध वह हमाने ही है मेरा अपना कुछ है वह भी मेरा है उस पर मैं चलूंगा श्रद्धापुर्वक चलूंगा लेकिन इन सब विधताओं का मैं सम्मान करूंगा आदर करूंगा उनके विकास में मैं मेरा हाथ लगाओंगा सब के साथ चलूंगा सब को साथ लेकर चलूंगा क्योंकि मैं जन्मा हूं किसी प्रांत में बोलता हूं किसी भाशा को पूछता हूं किसी भगवान को खाता हूं कुछ पहनता हूं कुछ परंतु मैं पूरे भारत के साथ मन से एकाकार हूँ कोई भी चीज भारत की मेरे लिए विदेशी नहीं है पराई नहीं है वो मेरी अपनी है ये व्यवार में लाना आदत करनी पड़ती है सद्भावना से व्यवार करना है ऐसा होने के बाद अपने व्यवार को सद्भावना पुर्ण बनाना पड़ता है दूसरों को देखना है कभी भी नकर आत्मक दुर्ष्टी से नहीं देखना दूसरों के प्रति शत्रता का भाव, दुरी का भाव, द्वेश का भाव कभी रखना नहीं, सब के कल्यान की इच्छा रखना स्वयम किसी के दुश्मनी के शिकार न बने, द्वेश के शिकार न बने, स्वयम किसी से मार न खाए, इतना सबल होना, तभी ये सद्बावना शोगा देती है, नहीं तो यह हम जानते हैं कि हमको कोई खत्रा नहीं किसी से हैं कोई हम को दक्का नहीं पोचा सकता है कि सब कर इसके बारे में में अशुरस्ट इतना ब्रता हैम बालowej को और इसलिए कंझ हम्यारी दुख्ति किया है वसो देवह कुछ न भंपक यह सब कुछ अमारे सब कुछ कि अपने कुटुमबका बतावरन स्थान पर कभी भी मनुष्य गों जाती पंतव प्रांतव भाषा के इससे नहीं देखना के उसके साथ अपनत्व का व्यवार करना को सत्मावना कविवार करना मिलते रहना एक दूसरे की विकास में सहयोग देना एक दूसरे को देखकर सुधार के प्रेना होनी चाहिए ऐसे जीवन का उदारण रखना और यह सारा जीवन हमको जिन से मिला है उनको वापस देना है हम पर कर जाए हमारी करने परमपरा में थीन प्रकार के रुण मांते हैं कि देवरुनी हैं पित्रुण और रुषिरुन ओं देंवरुन है सुर्षय का कि हमारे देवता सुर्ष्टी की शक्तियों के प्रतिक है पंचे महा Member रमन मारिशी ने कहा है अश्टमूर्थी को कौनसी अश्टमूर्थी पृत्वी आप तेजवायो अकास सूर्य जो जीवनी शक्ति का प्रतिफ है चंद्र जो मन का प्रतिफ है और जीव कि यह डेवता सुरूफ है और हमारे इंद्र विद्यूत के स्वामी है मेगो के स्वामी है वरुन जलके देवता है अगनी साक्षात अगनी है इनका रुण है इनके चलते हमारा जीवन है इनका शोशन नहीं करना परियावरण की समस्या खड़ी नहीं करना अपने आचरेंट से विकास को सोचना तो परियावरण को सुरक्षित रख्ये कैसे चलना यह सोचना यह पंच्य महाभुथ सब के लिए बने हैं हमारा आचरण परियावरण मित्र ताका हो मेरा मेरे कुटुम्ब का मेरा सामाजी का आचरण मेरा जीविका के क्षेत्र में आचरण तो उसके परिणाम से दिरे दिरे समाज का आचरण बदलेगा पित्रूरुन हैं, हमारे पुर्वजोकारुन हैं, उन्होंने त्याग बलिदान किया, अपना पसिना खुन भाया, तब हम अपने सांस्कारों को सुरक्षित रख सके, उनके स्मारगों का जतन करना, उनके स्मरण का जतन करना, उनके आचरण को अपने आचरण से आगे बढ़ कि नहीं करना है घुङ हो कि कैसे फेसे धारीन हब करने हैं को कज़ते हैं हम देखें आपने मुल्यों के कसोटी पर अच्छा अच्य अचरन कैसा होता है हमारे परंपरा पर्रा चलिए आज का जीवन तो फढग के है कि बहुत लोग है जो त्याक करते है समाज के लिए बहुत लोग है जो स्वधेशी स्वभाशा स्वभुपाशा पर अटल रहकर और समाज को आगे बढ़ाते हैं हमारे चारो और जीवन तो उधारन है हमारी इतनी लंबी परमपरा है उसको जानना उसका अनुकरन करना और रुशिर उने है ज्ञानी लोगोंने हमारे लिए ज्ञान का खजाना दिया है चतुर्वेदा पुराणानी सर्वोपनिसदस्तता रामायनम भारतमच गीता सतदर्शनानीच जैनागमाह त्रिपटका गुरुगरंथ सतांगिरा एशद ज्ञान निजिश्रेष्ट पूरे जीवन का तत्वद ज्ञान ज्ञान विज्ञान सहित हमारे सामने है इस हमारी संपदा का जतन स्मरण उसको बढ़ाना यह करना है रुणमोचन का काम तीसरा काम है और ऐसा करने के लिए जीवन को एक अनुशासन में बानना अपनी परंपरा के मुल्यों का अनुशासन है साथ साप अपने देशने सर्वसाहमती से मानने के समिधान का अनुशासन है अब हम परकिये राज्य में नहीं हैं हम अपने राज्य में हैं तो हमारे आचरण में सयम कैसा होना चाहिए कानून व्यवस्था नियम का पालन कैसे करना चाहिए हमारा उदारण होना चाहिए यह चार काम है जो करने से देश बड़ा होगा यह सब को करने पढ़ेंगे करने पढ़ेंगे तो इसकी आदत करनी पढ़ेंगे क्योंकि सारे काम बुद्धी से मानने होते हैं मन से भी मानने होते हैं लेकिन करने में आदत के आरण आदमी चूप जाता किस्सा बता थे ऐसा एक आजमी जा रहा हो उसका मित्र सामने से हता है पुष्टा एका जा रहे हो जीवन से ठग गया मैं मरने जा रहा हूँ अभी ट्रेन जाएगी उस ट्रैक से वाह में सोने वाला हूँ टुकड़े हो जाएंगे मेरे छुट जाओंगा दुनिया से अरे बह मेरे निष्टे के आड़े बंदा हूँ मेरने माला हूँ कोई मुझे परावरुत्त नहीं कर सकता अब मैं मरूंगा ही मरूंगा अच्छा मरोगे इट इवा क्यों ले जा रह रहे हो तो अलई यसमें बोजन है तो मर्ने जा रहे हो नहा है तो तो लिप जिए तो झालिया ए कि भूगा रहोंगा गया जा एने मरने जा रहा है लेकिन 11 ज़ भूख लगती है यह आदत है किस्सा तो कल्पित है तो आप जाने ही गए पर उन्तु बोध उसका कल्पित नहीं है आदत से मनुष्य काम करता है अच्छे बातों की भी आदत लगानी पड़ती है अनुकूल बा कि एक बार आदते ठीक हो गए कि ठीक होगी ऐसा नहीं होता है आदतों को ठीक रखना भी पड़ता है कि इस लिए इस एक घंटे की साधना अपने जीवन में रोज की दिनचर्या का अंग बनाना कि यह अपनी साधना है यह संग की साधना है इसको संग समाज की साधना बनान चाहता है गर से बाहर निकलो अपने देश के बंदूओं के साथ वो कौन है कहां से आते हैं कहां जन में कुछ विचार मत करो कितना कमाते हैं अमीर है की गरीब कुछ मत विचार करो समाज में मेरे जैसे प्रतिश्टित है कि उंचे है कि हल्क कुछ विचार मत वो मेरे अपने भाई है उनके साथ मात्रु भूमी के धूल में लोट पोट होते हुए खेल के लो मात्रु भूमी के भक्ति के गानगाव पुर्वजों के पराक्रमी कथाओं को सुनकर अपने शरीर में वीरोप्रत का संचार करवा है और भारत माता की प्रारतना करो रोज करना एक गंडे का है शरीर मन बुद्धी देश के कारे के लिए तैयार होती है एक स्थिती पर पहुशन के बाद उसको वैसा ही रखा तो सदव कितने भी मोहाकर्शन स्वार्थ अप्राप्त हो जाए मनुष्य अडिक होकर अपने देहपत पर चल सकता है कि यह संग है कि यह सब को करना है कि एक गंटे की साधना करना और फिर अपने जीवन में समाज की आवश्यक्ता को पूर्ण करने वाला या समाज के अभाओं को दूर करने वाला या समाज की तुर्टियों में सुधार लाने वाला कोई एक काम चुनना और उस काम को प्रामा सोचना बहुत सेवा की अब मुझे वोट दो ऐसा नहीं कहना जोने उसके लिए काम नहीं है संग में स्वैम सेवक बहुत कुछ करते हैं fishing की लिए करते हैं उनको thank you भी नहीं बोलते हैं दन्यवाद भी नहीं मौलते हैं अगर कोई स्वैम्शोक में मुझे कि संग सो भेश को भरबात करने का तो देश को आबात करने का कम है ड्रप गड़ लोगों का का में का Home सव क्वार्थी को कामने स्वार्थह मंध में है तो Florian तो संग से दूर रहो उस में तुमारा भी बला है कि fins क्योंकि यहीं रास्ता है दूसरा रास्ता नहीं है अपने जैश के स्वतन्त्रता के लिए काम करने वाले और स्वतन्त्रता के बाद अपने जैश को बढ़ाने वाले जितने लोग हैं उनका साहित्य देखो या उनके भाषन कहीं है तो पढ़ो सुनो अगर सुनने को मिलते हैं सब ने इस एक सत्य को बोला है इस समाज को सद्गुणों में सुशिक्षित करते हुए एक बनाकर देश के लिए जीने वरने का उद्दम करने वाला समाज बनाना तब ही भारत के भाग्य का उद्धै है और हम देख रहे जितने प्रमान में यह हो रहा है संगतु इसी के लिए प्रयास करता है और भी लोग है सब के करने के परिणाम सुरूब जैसी जैसी समाज की समझ बढ़ रही है जैसे जैसे समाज की दुरुष्टी स्पट्टो हो रही है वैसे वैसे भारत की उन्नती हो रही है कि सतंद्रता के बाद आज के क्षण तक का प्रवास अगर हम देखेंगे अपने देश का तो देश के उन्नती के रेखा को आप समाज के उन्नती की रेखा के साथ समानतर पाऊगे जब जब समाज के गुणों की उन्नती एकता की उन्नती की पराकाष्टा थी तब देश भी किसे न किसी रूप में दुनिया के जिवन में किसी गुण की या किर्ती की पराकाष्टा पर था आज है बहुत दिनों से पहुँचा है और उपर जा रहा है उसको यात्रा को पू करिया शक्ति की परिक्षा इसमें हो जाती है और हमारी संख्या वगरे समाज देखता है लिकिन उसके लिए कार्यक्रम नहीं है यह कहने के लिए कि देखो हमारी कार्य पद्धती ऐसी है उसके परेनाम सर्वत्र गुंज रहे हैं आप सब लोगों को भी शंग का अंग बनकर का करना चाहिए इस रोज की साधना को अपने जीवन का अंग बना कर देश के लिए कुछ करने लायक हमको बनना चाहिए और फिर अपने-पने विचार से यह संग की योजना में बैठकर समाज के भलाई का काम करना चाहिए जिस कार्यके कारण समाज में सद्गुनों का एकात् सावरन बनेगा और हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे कि खान पान रिती रिवाज के भेद पंध संप्रदाय के जाती के भेद सब प्रकार के भेद मतमत अंतरों के भेद भी छोड़कर हम सब एक दिरने करके चलेंगे संग अच्छ द्वं संवद द्वं संवो मनावसी जानता यह संग है इतने सारे लोग है इतने प्रकार के लोग है सब के अलग अलग विचार अलग अलग प्रष्ट भूमिय है मिलके विचार करते हैं जो सब का तय होता है वो मेरा विचार होता है संगटित समाज का ये लक्षन है शक्ति संपन समाज चाहिए जो ना भहे दे तो काहू को ना भहे जानता आप ऐसा समाज चाहिए ऐसा समाज निर्मान का ये काम है इसको किये बिना ना दुनिया की भलाई है ना देश की भलाई है ना हमारे आपके हमारे परिवारों की भलाई एक पंध में तीन-तीन का साधने वाला ये काम है हम सब का काम है इसलिए हम सब लोगों को इसमें जुड़ना चाहिए संग को बढ़ा करने के लिए नहीं देश को बढ़ा करने के लिए कल इतिहास लिखा जाएगा हम सब मिलके करेंगे तो यह लिखा जाएगा कि समाज इस तर पर पहुंचा कि उसने अपने देश को विश्व गुरु बना दिया ऐसा ही लिखा जाए इतियास में यह हमारी इच्छा है हम तो तेया वैभव अमर रहे मां हम दिनचार रहे न रहे इस वृत्ति के लोग है इस वृत्ति को अपने आप में स्थिर करते हैं और इसलिए आज क प्रसंग पर मेरा आपको यही आवान है कि संग में आईये आने में कोई फीस नहीं है कोई नियम नहीं है जाना भी आपके मर्जी से जब चाहे आप जा सकते हो लेकिन आए च्छे महना एक साल-दो साल संग को अंदर से देखिए और देखने के बाद जब आपको यह प्रति फिर संग के कारिकरता बनिए ऐसा नहीं होगा तो क्या करना आपका स्वातन्त्रे ऐसा है तो भी क्या करना आपका ही स्वातन्त्रे लेकिन ऐसा है यह जब आप जानेंगे तो आप संग से दूर नहीं हो सकेंगे और इसलिए एक प्रार्थना मैं आपको करता हूँ एक निवेदन आपको और आपके सामने रखता हूँ कि दूर से दर्शक बैठकर संगर के कार्यकर्णों को देखना हिताईशी बनकर वावा करना इससे नहीं होगा हमको सोयम से वक्त बनना पड़ेगा कार्यकर्ता बनना पड़ेगा आप जल्दी ही ऐसे बन जाएंगे इस आशा और विश्वास के साथ आप सबको धन्यवाद देता हुआ मैं मेरे चार शब्द समाप्त करता हूँ रावन योर युद्धम राम रावन योरिवा राम और रावन का युद्ध हुआ वो कैसा हुआ वैसा दूसरा नहीं हुआ इसलिए उसके जैसा वही है ऐसे ही आजके काल में संद्ध जैसा काम दूसरा कोई चलता नहीं कर जिस के साथ इसकी तुलना करके इसको जाना जाता है ऐसा कुछ नहीं है है और इसलिए फॉर्म रोंड टॉ अन्टॉण है यह राष्टा बन वह संग को जानना है तो संपको ही जानना पड़ता है और ओर जानने में भी बड़ी कठेराई हैं दूर दूर से देखके संग पता नहीं चलता है दूर से देखेंगे तो कई प्रकार की गलत फाहमिया हो सकती है कि अब यहां स्वयम्चों कोने भी आया मियोग का प्रदर्शन किया तो पहली बार देखेगा तो उसको लगेगा संग कोई अखिल भारतिय जिम्खान आये क्या कि सब गणवेश में इसलिए बिना जाने कुछ लोग पैरा मिल्टरी और्गनाइजेशन है ऐसा भी मान लेते हैं यहां स्वयंचों कोने सब सब्सक्राइब बाते में होती हुई दिखती है लेकिन संगीच चाला जायम चाला यह संग का रूप नहीं है इस चन्ग के सब स्वाइटों के मिलकर 1,300,000 से ऊपर विभिन्न संगटों हो के माध्यम से स्वा कारिय सारी देश में चलाते हैं लेकिन संग सर्विस ऑर्गनजेशन नहीं और यह सारी बाते जो हम देखते हैं हो रही है संग के स्वाइशो कर रहे हैं वो उनका अपना कर्तु वह है संगह ने उनको विचार दिया है संगह ने उनको समस्कार दिया है संगह से प्रेना मिलती है वो समाज के लिए जहाँ अवश्यक है उनको लगता है वह काम करते हैं परामानिकर स्वावत निस्वार्थ पुद्धी से काम करते हैं समाज का विश्वा सरजित करते हैं अर्वण्टु ग्ये उनका किया हुआ काम है स्वतंत रहा अलग है स्वायत पह और बढ़ने के बाद प्माति प aujourdम भी ओजाता है संघपर नेरल भर नहीं रहता कुछ लोग मानते हैं वैसा उनका कोई रिमोट और डायरेक्ट कंट्रोल संग के पास नहीं रहता उसकी आवशक्ता नहीं है संग को स्वयम सेवत संग के साउस्कारों में रहकर संग के धिय को न भूलते हुए सबके प्रतिस्नया में को मन में रखकर अच्छे काम करें इसके लिए वो स्वतन्त रहें उनको तयार करने की यह जो पद्धती चलती है वो संग है और यह पद्धती विश्व में एक सबसे बड़ा स्वयम सीवी संगतन तयार करना इसके लिए कर आओ को अब दाओ कर ऐसे बारत में अचने में सेवक संग का प्रभावी दबावगट खड़ा करके उसके दबाव में सबकुछ वद इसके लिए नहीं जल रही है और जा जड़ता पूरे देश संगट उपला करना चाहता है। कि समाज में दबावगट खड़ा नहीं करना चाहता पूरे समाज को ही संगटित करना चाहता है कि आज समाज में बहुत सारे लोग संग में हैं बहुत सारे नहीं भी है कुछ है जो विरोध भी करते हैं कुछ है जो न्यूट्रल है ऐसा कहा जाता है परन्तु इन सब को जोड़ना है पूरे समाज को ही एक शक्ति के रूप में खड़ा करना है क्योंकि भारत वर्षे इस प्रकार शक्ति संपन्नों होकर सामर्थ संपन्नों होकर खड़ा हो यह विश्व की आवश्षकता है कि गत दो अजार वर्षों से अनेक प्रकार के प्रयोग करके विश्व ठक गया कि सबका सुख शाश्वत सुख कभी फीका नव पढ़ने वाला सुख कि यह सब जीवों के लिए लक्ष रहता ही है प्रकृति ने दिया है कि उसके लिए बहुत सारे प्रयोग हुए दुणिया में आदुनिक दुनिया में कि और उन प्रयोगों के चलतें उन प्रयासों के चलते मनुषक की सुख सुविदा ओं में मनुषक के साधोनों में मनुष्य के ज्ञान में बहुत बड़ी प्रगती हुई बहुतिक सुख देने वाली बहुत सी वस्तुए उत्पन्न हुई बहुतिक सुख को पाने के बहुत से साधन प्राप्त हुए उसके लिए मनुष्य को लंबे समय तक सक्षम रखने वाली भी बाते पैदा हो गई लेकिन सुखन ही बढ़ा परियावरण का संकट खड़ा हो गया सुखन ही बढ़ा असमाधान बढ़ा अत्मत्य बढ़ी परिवार तूटने लेके साधन संपन्न विज्ञान संपन्न मनुष्य उन साधनों का उप्योग मनुष्य कल्यान के लिए करने के बजाए युद्ध के एक से एक प्रदत अस्त्र उत्पन्न करने के लिए करके आपस में लड़ता है और कल थमा नहीं है हुँसा रुकी नहीं है और इसलिए आज के दुनिया चाहती है कि हमको कोई नया रास्ता मिले हमारी दुरुष्टी में हम विश्व को जैसा समझते हैं उसके आधार पर हमने सब प्रयोग कर लिए अब हमारी दुरुष्टी के आधार पर हमारी समझ के चलते कोई नया रास्ता निकलने वाला नहीं है हम से भारत की समझ अब उनको लगता है अधिक पूर्ण है अधिक सटीख है उसके आधार पर हमको रास्ता दिखाने का काम भारत ने करना चाहिए अधिक और इसलिए भारत बड़ा होना ये दुनिया के अबश्च्कता है हमारी तो है ही क्योंकि हम जानते हैं कि है कि क्युएक्तिकट रूप से या एक कुटूंब के रूप से भी हमको सुखी होना है तो हमारे देश को सुखी होना पड़ेगा हमको प्रतिष्ठा चाहिए तो हमारे देश को प्रतिष्ठित करना पड़ेगा हमको सुरक्षित होना है तो हमारे देश को सुरक्षित रखना पड़ेगा और इसलिए संपूर्ण देश को सुरक्षित रख सकने वाला विश्व में उसको विश्व गुरु पर प्रतिश्थित कर सकने वाला संपूर्ण देश को बल संपन्द सामर्थ संपन्द सर्वांग सुन्दर सुखी देश बना सकने वाला समाज खड़ा करना यह आवश्चता है क्योंकि देश में परिवर्तन तब आता है जब यह काम होता है कि देश में अनेक प्रकार की परिस्थिती रहती परिस्थिती पर उपाय करने वाले भी रहते हैं परिस्थिती में परिवर्तन लाने के लिए प्रयास करने वाले रहते हैं लोगों की आवशक्ताओं को लेकर संगर्श करने वाले लगते रहते सदा सर्वतार रहते आए इनका अब आओ किसी देश के किसी समाज में कभी नहीं रहा परंतु जिंजिन देशों में प्राचिन समय छोड़ दीजिए इतिहास काल भी छोड़ दीजिए अर्वाचिन समय ने जिंजिन देशों ने प्रगति की उनका इतियास देखेंगो तो पता चलाएगा कि किसी विचार को किसी व्यक्ति को किसी समूह को किसी सरकार को श्रेय तो मिला निमित तो कोई होता है उसी के खाते में यश लिखा जाता है परंतु उस यश का संपन्न होना इसकी प्रक्रिया का अध्यान किया तो सौ से लेकर डेड़ सो वर्ष तक उस देश में समाज को खड़ा करने के प्रयास हुए क्योंकि सारे दुखों के मूल में समाज की स्थिति रहती है जैसा समाज है वैसे उसको नहता मिलते हैं वो काम करते हैं आये समाज से ही है जितनी समाज की उचाहिए उतनी ही उनकी उचाहिए और इसलिए संपूर्ण समाज को संगठित करना यह सब बातों के मूल में आवश्यक उपाय है राजा अपने नित्यकरम में सुब़ जल्दी उटके गर में थोड़ा सा व्यायम करके बाहर निकला और रोचका उसका नियम था गोड़े पर बैटकर रपेट करना आधा गंटा अगले ही दिन एक नया गोड़ा लाया था दूर से अर्बस्तान से वो गोड़ा लाया गया था पंचलक्षणी सुन्दर अश्व था बहुत सबल था राजा उस पर बैठा उसने एड़ी लगाई लिकिन गोड़ा हिलने को तैयार नहीं लाग प्रयास किये गोड़ा हिली नहीं रहा है अड़ गया चलो आज अपना नियम तूट गया कल डबल रपेट करेंगे ऐसा सोच के राजा वापस आया अस्तान वगर करके नास्टे के लिए बैठ गया देखता है तो नास्टे में जो रोटी या थी सब जल गई तो नास्टा करने का मने ही उसका बदल गया चलो नास्टा के बाद थ जिद्बा खोला तो जितने पान थे अंदर वो सब सड़ गया तो राजा बड़ा विचार मगनों होकर थोड़ा सा जिसको अंग्रीजी में कहते हैं मूड आफ होकर दर्बार में पहुंचा जैसे स्थाना पन्न हुआ प्रधान जी को उसने की प्रश्ण पोड़ा प्रधान और राजय की प्रश्ण पूछे गोड़ा क्यों गोड़ा रोटी क्यों जली पान क्यों सड़ा अब दर्बार का काम समापत ही नहीं हो इसका उत्तर ही नहीं मिले फिर कोई एक बुड़ा अनुविवी था राजदानी के शहर में समझदार आदमी इसलिए प्रशिद्धा उसको बुला के लाया उसने राजा का प्रख्टों सुदा और रुस्तिका महाराज इसका उत्तर है गुमाया नहीं इसलिए गोड़ा अरता तब पहले उसको गुमाते हाथ को पकड़कर जिस मैदान में रपेट करनी मैदान दिखाते वो जब तक मैदान पता नहीं होता है तब तक वो हिम्मत नहीं करता है गोड़े को गुमाना पड़ता है रोटी सेकते समय उसको भी गुमाना पड़ता है पलटना पड़ता है तो गुमायाने इसलिए सब प्रट्णों काई की उत्तर है वैसे हम जैसे भी आज है ऐसे क्यों है हमारी स्थिती बदली देश की बिस्थिती बदली हम जागरुत नहीं थे बुलाम से गुलाम को कोई करेंग नहीं था हम पर राज करने वालों से हमारी जनस्य क्या बहुत ज़्यादा थी उनका जो विचार तत्वज्यान है वो अधूरा था हमारा विचार तत्वज्यान पूर्ण है और हमारे तत्वज्यान को प्रत्यक्ष साक्षात करने वाले हमारे पास लोग है अन्य लोगों के पास नहीं है एक से एक बुद्धिमान लोग, बलशाली लोग, धनवान लोग, तब भी हमारे पास थे उसके पहले भी थे, आज भी है, कल भी रहेंगे यह हमारी कला है, कोशल है ऐसे सब होने के बाद भी, हजारों मिल दूर से मुठी भर लोग जो किसी नामले में हमसे श्रिष्ट नहीं थे, हम पर राज क्यों कर सके डेड़ सो साल स्वतंद्रता के लिए प्रयास करने वाले सभी नेताओं के मन में ये प्रश्ण था और अपने प्रामानिक प्रयासों के अनुभव से उसका उत्तर भी उनके मन में था, सब के मन में एक सा उत्तर था उत्तर यही था कि हम जिस बान जिन जिन बातों के लिए हम प्रयास कर रहे हैं वो बाते तो हो जाएगी जो विशय हमने हाथ में लिये है उनके हल निकल जाएंगे लिकिन वो विशय फिर से खड़े नहीं हो गए इसकी क्या गरंटी है अंग्रेश कोई पहले नहीं थे हमको गुलाम करने वाले यह अक्रमणों का ताता तो सिकंदर के पहले से शुरू हुआ शकहून, कुशान, यवन, बाद में मुगल, तुर्क, पठान, अफगान, बाद में ब्रिटिश, पॉर्टुगीज, डच, सारे लोग सब लोगों को अमला करने के लिए भारतवर्शे ही मिला भारतवर्शे की हवा उनके लिए अनुकुल नहीं थी यहां के शुरूविर लोगों से उनके पराकरम की तुलना भी नहीं हो सकती, इतने हम से रहठा थे पराकरम में इस इसवी सदी एक से इसवी सदी सत्रा सो तक हम आर्थिक दुट्टी से दुनिया में पहले देश थे किसी मामले में हम कम नहीं थे और मुठिवर संख्या में आके इन लोगों ने देखते देखते उत्तर दक्षिन पुरपश्यम देश को गुलाम बना दिया, यह क्यों हुआ, क्योंकि समाज में कुछ दोश घुज गुज गये हैं, समाज की स्थिती ठीक नहीं है, समाज की इ संग के संस्थापक, दॉक्टर हिडगिवार, ऐसे सब कारियों के प्रत्यक्ष अनुभव ले चुके काहरे करता थे, प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से उन्होंने काम किया, क्योंकि जीवन में उनके लिए दूसरा दे नहीं था, बच्पन में अनात हो गए थ परिवार की जिम्मवारी का प्रच्ण नहीं था, छोटे भाई थे, देश के लिए काम करते हैं, और उसमें उन्होंने प्रतिग्या की थी, कि इस जीवन में केवल इस देश के लिए सारी शक्ति लगाएगे, और इसलिए समाच जीवन में समाच को उठाने के लिए, देश क स्वतंत्र करने के लिए जो जो चलता था, सब में उन्होंने भाग लिया, प्रामानिक्ता से निश्वार्त पुद्दे से तनम अधन पुर्वक कार्य किया, उनका स्वयम का चिंतन अध्यन भी था, सब कार्यों के उनके समकाली जो धुरीन लोग थे, उनके साथ उनकी बाबा साब अम्मेडकर, मात्मा गांदी जी, बाबु सुभाष चंद्रबोस, मदन मोहन मालविय, भगत सिंग, चंदरशिकर आजात, ऐसे सब लोग उनके संपर्ग में थे, क्योंकि इन सब के कारियों में कुछ न कुछ हिस्सा उन्होंने उठाया था, और उठाते रहे थ तब उनको पता चला, कि मेरा जो अनुभव है, और मेरा जो निश्कर से है, सब के मन में वही बात है, कि हमने जो काम लिया है, वो तो सफल हो जाएगा, लेकिन सदा के लिए रोग हट जाए, फुरसत में नहीं है इसको करने के लिए, तो सब काम छोड़के मही ही ये करता साथ आठ वर्ष उन्होंने प्रयोक की, परिवर्दित करना, समाज को परिवर्दित करने का काम करने वाला कार्यकरता देश भर में खड़ा करना, आत्मविश्वा सुत्पन हो और सब समाज जिनको अपना मानता हो ऐसे कार्यकरताओं के समूह गाओ गाओ में और शहरों की बस्ती-बस्ती में खड़े करेंगे तो परिवर्तन के नायक के रूप में समाज उनके साथ अपना आचरन बदलेगा बिल्कुल यही कलपना श्री रविन नाठ ठाकूर के स्वदीशी समाज नामक निबंद में आपको पढ़ने को मिली विचार के नाते संगने नहया कुछ नहीं किया युगानु युग से चलती है अपनी सनातन परंपरा में अभी तक जितने विचार प्रयोग हुए वो सब देखकर उन सबसे लेकर यदि कोई कमी किसी में हो तो उसको निकाल कर एक युगानु कूल पद्धती समाज को संगटिच करने की खोजी उसका प्रयोग चल रहा है संतानमे साल पूरे हो रहे हैं उसका नाम राक्ट्रिय स्वाजिच संग है क्योंकि यह आदत करने का काम है रोज करना पड़ता है सब भूलो शाखा में आओ शाखा में आके क्या करो यही जो कारिक्रम आपने देखे डिखने में तो कुछ लाह्त बड़े माहत्वपूरून अगर लगते नहीं हाथ बाजु करो हाथ यह उपर करो फिर से बाजु को नहीं करो कुंसा समाज परिवरतन भई इसमें इसमें क्या राटर राटर का क्या होने वाला है क्या इस हाथ की हवा लगकर कुछ होने वाला है क्योंकि यह हाथ हिलाने से क्या हुआ है वह आज प्रत्यक्षा है स्वेहन से जो कर रहे हैं वह समाज देख रहा है क्योंकि जो काम करना है वो बड़ा महतुपूर्ण काम है वह इसे ही बड़ा कशिन काम है इस देश के लिए हमको काम करना तो इस देश क्या है इसकी स्पट्टा समझ चाहिए यह हमारा भारत है यह कब से आया इस पट्ट नहीं है कुछ लोग कहेंगे 1947 के बाद हमारा देश बनाओं क्योंकि उन्होंने यही देखा है कि एक सरकार होती है तो एक देश होता है उन्होंने कभी अनेक सब्ता है एक ही देश में ऐसा देश ही देखा नहीं दुनिया नहीं देखा है दुनिया में राट्र कहने से नेशन स्टेट ऐसा ही मानते हैं जब पर स्टेट है तब पर नेशन है नेशन ये उत्पत ये स्टेट के हमारे अलग है पहले से अलग है कि निद्गी स्मावाज जिनके वहाने समानु अद्देश्च चाहे कि और वह किसी एक भूमि से अपना नाता मानते हो उस भूमी पर रहने वाले परमपरा से कि हमारी पुझ्नय भूमी है हमारी धर्म भूमी कर्म भूमी यह है भारत्वर्श This हमको दूसरा जैस्ट नहीं है यह हमारा है और सदियों से हम इसको मात्रू भूमी मान रहे हैं कि माता भूमी ही हुए हमारी माता है भूमीया ने सारी सारा ग्रह होता है ना प्लैनेट अर्थ लेकिन आगे का है पुत्रों हम पृत्वियां पृत्वी सब्द भी उसी अर्था में प्रयोक करते लेकिन पृत्वी सब्द की वित्पत्ती में पृत्वर आ ने कुर्शी योग्या बनाई भूमी इसलिए वो पृत्वी है ऐसी भूमी कौनसी है यह हमारा भारत्वर्श है वो हमारी माता है रोज उठने के पहले नीचे पएर लगातने के पहले यह हमारी परंपरा थी कही कई आज भी याद है कही कई भूल गये विश्णु पत्नी नमस्तुभ्यम पादस परशंग शमस्वनी पुरार काल से हम कह रहे हिमालया में सामा रभ्या यावद हिंदु सर्ववरम हिंदु सर्वर मं तम देवन किन देश में देश harmful ऑ ये प्राचिन में देश में हिंदु समाझ अतुन है आजпश बही है यह मारी मतार्य बहुमी है कि और हम इस देश में रहने वाले सब लोग एक फैसे अनुप्रानित है हमको यह बताए कि अपना जीवण ऐसा रखो कि आपका जीवन देखकर अन्य लोगों के जीवन बन जाए वो जीवन अच्छा है तुम कितना कमाते हो और तुम कितने इलेक्षन जीतते हो और तुम कितना पैसा जमा करते हो ये महत्व की बात नहीं महत्व की बात है कि तुम जितने बड़े बने उतना सब को बड़ा किया की नहीं तुमने जितना कमाया वो सब में बाटा की नहीं तुम अगर कहीं राजा बन गए तो धर्मराज्य चलाया कि नहीं कहीं पर तुमने जीत लिया तो वो धर्म विजय था कि कौन सा विजय था असुर विजय था धन विजय था कि धर्म विजय था यह पूछा जाता है हमारे एक निश्चित दाड़ना है हमारे एक सामने हमारे पुरुजों ने दिये रखा है एतत देश प्रसुत अस्य सकाशा अधगर जन्मनात स्वम स्वम चरित्रम शिक्षे रन प्रथिव्याम सर्वमानवा सत्य को जानने के लिए त्याग में जीवन कैसे जीना सारे विश्व को बताना इसकी इच्छा हमारे अंतरमन में रहती है कुछ लोग जानते हैं बोल सकते हैं कुछ लोग जानकर बोल नहीं सकते हैं कुछ लोग जानते नहीं हैं लेकिन प्रसंग आता है तो फुट पड़ता है इसलिए हम एक समाज है, हम एक जनपद है और हमारी भूमी भारत वर्ष है बाकी सारी बाते, राज्य, बल, दुर्ग, कोश, अमात्य, सुरुद ये सब बाद में आता है हम राठ्रा ये विविद्धता के राठ्र पहले से है और हमारे हाँ इन सब वीज़ताओं का स्वीकार और स्वागत है क्योंकि सारी वीज़ता है एक ही सत्यका आविशकार है इसको हम जानते हैं दुनिया की भाषा में आज बोलते है यूनिटी इंडाइवर्सिटि लेकिन वास्तों में तो हमने यह डाइवर्सिटी इसको और आज भी हमारे जेश में मिलते हैं उसके कारण सारे भाशा हैं सारे पंथो उपपंथो डेवी onubang के अने को प्रकार रहें सनके अने को प्रकार मतमतान अं्ठाथारों के अनों के विचार तत्वत्यां यह सब हमारे देश में पहले से यह सब होने के बाद भी हम एक राष्ट रहे हम एक समाज है हम हिंदू समाज है हमारा हिंदू राष्ट रहे हम सब भारत माटा के पुत्र है हम सब उनी पूर्वजों के वहुशज है जिनों ने ये का एकंसद विप्राह भुदा वदनती है जिनों ने ये लक्षा हम को दिया है ये तदेश प्रसूतस कोई भी हमारे देश में रहने वाला दूसरा नहीं है चालिस अज्जार वर्षों से हमेरा डीने एक है फूज किसी की कोई हो या कोई पूज नह woh करता हूं खनपान परीतिर वाज कुछ भी हो हो है रहन सливоं का प्रकार कुछ भी हो्विचारतत्त्वन्यान कुछ भी हो हम है वही आज हम मानते कुछ भी हो वस्तविक्ता यह सब लोग उन से संबन्द रखते हैं और उनको दुनिया हिंदु के इसलिए मिन दुद्माज है हमारा हिंदु राट है हमको जोड़ने वाली यह एक बात है भाषा हमारी अलग अलग है पुजा हमारी अलग है भाषा है प्रांत इस अब अलग अलग है लेकिन यह बात हमको जोड़ती है कि हम अलग ताको अभिशाप नहीं मानते हम अलग ताको अपने जीवन का अलंकार मानते है यह हिंदु दुर्ष्टी है हिंदु दुर्ष्टी के आधार पर सनातन काल से चलता आया हुआ समाज इस पश्ट कल्पना होनी चाहिए उसके लिए इस देश को जाना चाहिए भारत को जानो कि जानकर उसको मानना चाहिए क्योंकि यह शाश्वत बात है यह रहने वाली बात है नाही तयास जगती अमरत्व प्राप्त धाले ते ज्ञानती कला ते सर्वत्व नष्ट धाले आम्मीच पाही लेले है आदियंत त्यान से इस दुनिया में अनेक देशों को उड़ता बिगड़ता बनता नटो होता हमने देख लिया है हम उसके भी साक्षि है हम है थे है और रहेंगे इस देश को जानना इसके अमरता के इस रश्य को जानना इसके रूप को जानना इसके आत्मा को जानना और केवल जानना नहीं हमको राष्टर की पूजा करनी है भारत माता की पूजा करनी है राष्टरार्चन करना है तो पूजा कैसे करते हैं पत्र फल पुष्प वगरे उप्चार है वास्तोविक पूजा वह होती है जिसकी पूजा करना वैसे बनो तो भारत को जानो भारत को मानो भारत के बनो हमारी यह दुश्ट्री होनी चाहिए भारत की सब भाषा है हमारी भाषा है भारत के सब प्रकार के लोग मेरे अपने भारत के सब पंध उपवपंध सब वो हमारे ही है मेरा अपना कुछ है वह भी मेरा है उस पर मैं चलूंगा श्रद्धापुर्वक चलूंगा लेकिन इन सब विधताओं का मैं सम्मान करूंगा आदर करूंगा उनके विकास में मैं मेरा हत लगाओंगा सब के साथ चलूंगा सब को साथ लेकर चलूंगा क्योंकि मैं जन्मा हूं किसी प्रांत में बोलता हूं किसी भाशा को पूछता हूं किसी भगवान को खाता हूं कुछ पहनता हूं कुछ परन्तु मैं पूरे भारत के साथ मन से एकाकार हूँ कोई भी चीज भारत की मेरे लिए विदेशी नहीं है पराई नहीं है वो मेरी अपनी है यह व्यवार में लाना आदद करनी पड़ी है सत्वावनों से व्यवार करना है कि एससा होने के बाद अपने व्यवार को सत्वावना पुर्ण बनाना पड़ता है दूसरों को देखना है कभी भी नकर 55 दुरुष्टी से नहीं देखना दूसरों के प्रति शत्रुता का भाव दुरी का भाव द्वेश का भाव कभी रखना ने सब के कल्यान की इच्छा रखना स्वयम किसी के दुश्मनी के शिकार न बने द्वेश के शिकार न बने स्वयम किसी से मार न खाए इतना सबल होना तभी यह सद्बावना शुबा देती है तो दुर्बलों को इलाज दे रहे था दूसरों के प्रती सद्बावना रखे बिना दुर्बलों की सद्बावना नाटक होता है हमको सद्बावना का नाटक नहीं करना है मन से सबके प्रती सद्बाव रखते है क्योंकि हम जानते है कि को पोई खत्रा नहीं किसी से कोई हमको धखा नहीं पोचा सकता इसके बारे में हम आश्रोष तहितला अबल हमारा है और हमारी दुर्टी क्या है वसोद़िव है कि हम बक्म यह सब अपने आजी विका के स्थान पर कभी भी मनुष्य को जाती पंथ प्रांत भाशा के इससे नहीं देखना कि उसके साथ अपनत्व का व्यवार करना कि सत्मावना का व्यवार करना कि मिलते रहना एक दूसरे की विकास में स्वयोग देना कि एक दूसरे को देखकर सुधार के प्रेरा होनी चाहिए ऐसे जीवन का उधारन रखना और यह सारा जीवन हमको जिन से मिला है उनको वापस देना है हम पर कर जाए हमारी परमपरा में तीन प्रकार के रुण मानते हैं देवरुन पित्रुरुन और रुषिरुन देवरुन है सुरुष्टी का हमारे देवता सुरुष्टी की शक्तियों के प्रतिक है पंच्य महाभूत हमारे देवता है रमण महरशी ने कहा है अश्टमूर्थी कौनसी अश्टमूर्थी पृत्वी आप तेजवायू हकास सूर्य जो जीवनी शक्ति का प्रतिक है चंद्र जो मन का प्रतिक है और जीव यह देवता सुरुप है और हमारे इंद्र विद्युत के स्वामी है मेगो के स्वामी है वरुन जलके देवता है अगनी साक्षात अगनी है इनका रुन है इनके चलते हमारा जीवन है इनका शोशन नहीं करना परियावरन की समस्या खड़ी नहीं करना अपने आचरेट से विकास को सोचना तो परियावरण को सुरक्षित रख्ये कैसे चलना यह सोचना यह पंच्य महाभुथ सब के लिए बने हैं हमारा आचरण परियावरण मित्रताका हो मेरा मेरे कुटुम्ब का मेरा सामाजी का आचरण मेरा अजीविका के क्षेत्र में आचरण तो उसके परिणाम से धीरे-धीरे समाज का आचरण बदलेगा पित्रूरुन है हमारे पुर्वजों का रुण है उन्होंने त्याग बलिजान किया अपना पसिना खुन भाया तब हम अपने सांस्कारों को सुरक्षित रख सके उनके स्मारगों का जतन करना, उनके स्मरण का जतन करना, उनके आचरण को अपने आचरण से आगे बढ़ाना, उनके आधर्शों का अनुकरण करना, पैशनेबल लोगों का अनुकरण नहीं करना, पैशनेबल लोगों में भी अच्छे लोगों सकते हैं, हम अच्छा ही देख कि अपने Μुल्यों के कसोटी पर आच्छा आचरन कैसा होता हैं और चलि है अज भी उसके जीवन तो उदारन हमारे मुल्यों के है तो बहुत लोग है और त्याह करते है समाज के लिए लिए nut पजेशी स्वभाशा स्वभुपाशा पर अटल रहकर और समाज को आगे बढ़ाते हैं हमारे चार और जीवन तो उधारन है हमारी इतनी लंबी परंपरा है उसको जानना उसका अनुकरन करना और रुशिरुन है ज्ञानी लोगोंने हमारे लिए ज्ञान का खजाना दिया है चतुरुवेदा पुराणानी सर्वोपनिसदस्तता रामायनम भारतम गीता सत्दर्शनानी जैनागमाह त्रिपटका गुरुग्रंथ सतांगिरा एशद ज्ञान निजिश्रेट पूरे जीवन का तत्वध ज्ञान ज्ञान विज्ञान सहित हमारे सामने है इस हमारी संपदा का जतन स्मरण उसको बढ़ाना यह करना है रुणमोचन का काम तीसरा काम है और ऐसा करने के लिए जीवन को एक अनुशासन में बानना अपनी परंपरा के मुल्यों का अनुशासन है साथ साप अपने देशने सर्वसहमति से मानने के समिदान का अनुशासन है अब हम परकिय राज्य में नहीं हैं अपने राज्य में हैं तो हमारे आचरण में सयम कैसा होना चाहिए कानुन व्यवस्था नियम का पालन कैसे करना चाहिए हमारा उदारण होना चाहिए यह चार काम है जो करने से देश बड़ा होगा यह सब को करने पढ़ेंगे करने पढ़ेंगे तो इसकी आदत करनी पड़ेंगे क्योंकि सारे काम बुद्धी से मानने होते हैं मन से भी मानने होते हैं लेकिन करने में आदत के आरण आदमी चूप जाता किस्सा बदाते है ऐसा एक आजमी जा रहा हो उसका मित्र सामने से आता है पुष्टा है कहा जा रहे हो जीवन से ठग्या मैं मरने जा रहा हूं अभी ट्रेन जाएगी उस ट्रैक से वहां में सोने वाला हूं तुकड़े हो जाएंगे मेरे छुट जाओंगा दुनिया से अरे मेरे मित्रो मेरे बिस्टे के आडए बन तो मेरे मरने वाला हूं कोई मुझे परावृत्त नहीं कर सकता अब मैं मरूंगा ही मरूंगा अच्छा मरोगे एप यह दिब्बा क्यों ले जा रहे हो तु झाल कर भूजा थे वोज़न ए तुम ब्रने जा रहे हैं और तो किस्सा तो कल्पित है तो आप जाने ही गए पर अंतु बहुत उसका कल्पित नहीं है आदत से मनुष्य काम करता है अच्छे बातों की भी आदत लगानी पड़ती अनुकूल बातों को भी आदत लगानी पड़ती और इसलिए एक घंटा शाखा में आओ बाकी सब भूला अप की साधना अपने जीवन में रोज की दिनचर्या का अंग बनाना यह अपनी साधना है यह संग की साधना है इसको संग समाज की साधना बनाना चाहता है गर से बाहर निकलो अपने देश के बंदूओं के साथ वो कौन है कहां से आते हैं कहां जन में कुछ विचार मत करो कितना कमाते हैं हमीर है की गरीब कुछ मत विचार करो समाज में मेरे जैसे प्रतिश्ठित है कि उंचे है कि हल्क कुछ विचार मत वो मेरे अपने भाई है उन साथ मात्रु भूमी के धूल में लोट पोट होते हुए खेल के लो मात्रु भूमी के भक्ति के गानगाओ पुर्वा यो के पराक्रमी कथाउं को सुनकर अपने शरीर में वीरवरत का संचार करवा और भारत-मादा की प्रारतना करो रोज करना एक गंडे का वह है शरीर मन बुद्धी देश के कारे के लिए तैयार होती है एक स्थिती पर पहुशनी के बाद उसको वैसा ही रखा तो सदईव कितने भी मौहाकर्शन स्वार्थ अप्राप्त हो जाए मनुष्य अडिग होकर अपने धेयपत पर चल सकता है की कि अग supp को खर और एक गंटे की साधना करना और फिर अपने जीवन में समाज की आवश्यक्ता को पूर्ण करने वाला या समाज के अबाओं को दूर करने वाला या समाज की तृतियों में सुधार ला लाने कोई एक काम चुनना और उस काम को प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से तनमन धन पुर्वक करना उस काम को भुणाने की कभी नहीं सोचना बहुत सेवा की अब मुझे वोड़ दो ऐसा नहीं कहना उसके लिए काम नहीं है संग में स्वयम सेवक बहुत कुछ करते हैं समाज के लिए भी करते हैं संग के लिए भी करते हैं उनको थैंक्यू भी नहीं बोलते हैं धन्यवाद भी नहीं बोलते हैं अगर कोई स्वयम सेवक में मुझे पूछता है मैं संग में आया हूं मुझे क्या मिलेगा मैं कहता हूं क का अब सक्कुरिच भी तुम्हारे पास कुछ ऱैटो ऋ चला जाएगा हिमّत है सन्देशोária को बरबात करने का काम है एए जेश को आबात करने का काम है कर्षक्टोप लोगों का क्म नहीं स्वार्थी- लोगों का काम नहीं स्वार्थ हमन्द में है स्वार्थ्연से थुर तुरो उसमें तुमारा भी भला है हमारा भी भला है क्योंकि यहीं रास्ता है दूसरा रास्ता नहीं है अपने जैश के स्वतंत्रता के लिए काम करने वाले और स्वतंत्रता के बाद अपने जैश को बढ़ाने वाले जितने लोग है उनका साहित्य देखो या उनके भाशन कह यह तो पड़ो सुनो अगर सुनने को मिलते हैं सब ने इस एक सत्य को बोला है इस समाज को सद्गुणों में सुशिक्षित करते हुए एक बनाकर देश के लिए जीने वरने का उद्धम करने वाला समाज बनाना तब ही भारत के भाग्य का उदय है और हम देख रहें जितने प पयास करता है और भी लोग है सब के करने के परिणाम सुरुप जैसी-जैस समाज की समझ बढ़ रही है जैसे-जैसे समाज की दुरुष्टिस पर्टों हो रही है वैसे वैसे भारत की उन्नती हो रही है स्वतंद्रता के बाद आज के क्षण तक का प्रवास अगर हम देखेंगे अपने देश का तो देश के उन्नती के रेखा को आप समाज के उन्नती की रेखा के साथ समानतर पाऊगे जब-जब समाज के उन्नती एकटा की उन्नती की पराकाठा थी तब देश भी किस न किसी रूपमें दुनिया के जीवन में किसी गुण की या किर्ती की पराकाष्टा पर था आज है बहुत दिनों से पहुंचा है और उपर जा रहा है उसको उस यात्रा को पुर्ण करवाना ह इसलिए हम सब को तयार होना है और इसलिए सारवजनिक कार्यक्रम करते हैं ऐसे कार्यक्रम यह कोई शक्ति प्रदर्शन नहीं है कार्यकरताओं के क्रिया शक्ति की परिक्षा इसमें हो जाती है और हमारी संख्या अगरे समाज देखता है लिकिन उसके लिए कार्यक्रम नहीं ह कि देखो हमारी कार्यपद्धत ही ऐसी है उसके परिणामा सर्वत्र गुंज रहे हैं आप सब लोगों को भी संग का अंग बनकर काम करना चाहिए इस रोज की साधना को अपने जीवन का अंग बनाकर देश के लिए कुछ करने लायक हमको बनना चाहिए और फिर अपने अपने विचार से या संग की योजना में बैठकर समाज के भलाई का काम करना चाहिए जिस कार्य के कारण समाज में सद्गुणों का एकात्मता का आत्मी परितिरिवाज के भेद, पंथ संप्रदाय के जाती के भेद, सब प्रकार के भेद, मतमत अंतरों के भेद भी छोड़कर हम सब एक दिरने करके चलेंगे, संग अच्छ द्वं, संवद द्वं, संवो मनावसी जानता, यह संग है, इतने सारे लोग है, इतने प्रकार के लोग ह सबके अलग-अलग विचार अलग-अलग अनुवoch अलग प्रिष्टववूमी है मिलकर विचार करते हैं जो सब का जय होता है worship वह संगति सेमाज का एलग्षन है शक्तिसंपने समाज चाहिए जो नाभएदे काहू को नाभएदा आप ऐसा समाज चाहिए, ऐसा समाज निर्मान का ये काम है, इसको किये बिना ना दुनिया की भलाई है, ना देश की भलाई है, ना हमारे आपके, हमारे परिवारों की भलाई है, एक पंथमे तीन-तीन का साधने वाला ये काम, ये हम सब का काम है, इसलिए हम सब लोगों को इसमें जुड़ना चाहिए, संग को बढ़ा करने के लिए नहीं, देश को बढ़ा करने के लिए, कल इतिहास लिखा जाएगा, हम सब मिलके करेंगे तो यह लिखा जाएगा, कि समाज इस तर पर पहुंचा, कि उसने अपने देश को विश्व गुरु बना दिया, ऐसा ही लिखा संग पर मेरा आपको यही आवा रहे है, कि संग में आईए, आने में कोई फीस नहीं है, कोई नियम नहीं है, जाना भी आपके मर्जी से जब चाहे आप जा सकते हो, लेकिन आईए छे महना एक साल, दो साल, संग को अंदर से देखिए, और देखने के बाद जब आपको यह कि उस दिन मोहन भागवत अपने भाशन में संग के बारे में जो जो कहा था वो सब संग में है, तो फिर संग के कारिकरता बनिये, ऐसा नहीं होगा तो क्या करना, आपका स्वातन रहे, ऐसा है तो भी क्या करना, आपका स्वातन रहे, लेकिन ऐसा है, जब आप जानेंगे, तो आप संगह से दूर नहीं हो सकेंगे और इसलिए ये एक प्रार्थना में आपको करता हूं एक निवेदन आपको और आपके सामने रखता हूं कि दूर से दर्शक बैठ कर संगह के कारिकम को देखना हिताइशी बनकर वावा करना इससे नहीं होगा हमको सोयम से वक्त बनना पड़ेगा कारिकरता बनना पड़ेगा आप जल्दी ही ऐसे बन जाएंगे इस आशा और विश्वास के साथ आप सबको धन्यवाद देता हुआ मैं मेरे चार शब्द समाप्त करता हूं रावन योर युद्धम राम रावन योरिवा राम और रावन का युद्धव हुआ वो कैसा हुआ वैसा दूसरा नहीं हुआ इसलिए उसके जैसा वही है ऐसे ही आज के काल में संदे जैसा काम दूसरा कोई चलता नहीं जिसके साथ इसकी तुलना करके इसको जाना जाता है ऐसा कुछ नहीं है और इसलिए फाहम नोन टू अनोन यह रास्ता बंद हो गया है संग को जानना है तो संग को ही जानना पड़ता है और जानने में भी बड़ी कठेना हिया है दूर से देखके संग पता नहीं चलता है दूर से देखेंगे तो कई प्रकार की गलत फाहमिया हो सकती है अभी यहां स्वयम्चो कोने भी आया मियोक्का प्रदर्शन किया तो पहली बार देखेगा तो उसको लगेगा संग कोई अखिल भारतिय जिम्खान आये क्या सब गणवेश में हैं इसलिए बिना जाने कुछ लोग पैरा मिल्ट्री और्गनाइजेशन है ऐसा भी मान लेते हैं यहां स्वयंचो कोने सबने मिलके एक गीद गाया और एक व्यक्तिकत भी गाया गया तो हो सकता है कोई समझे कि संग कोई अखिल भारतिय संगीच चाला है अब यह सब दाते संगह में होती हुई दिखती है लेकिन संगीच शाला व्याय म्शला संग है संग के इसभी सब स्वयंचों के मिलकर एक लाग तीसजार से उपर विभिन्न संगेटों के माद्यां से ट्रस्टों के माध्यम से सेवाकारिय सारे देश में चलाते हैं लेकिन संग सर्विस और्गनाज़िशन नहीं है कि यह सारी बाते जो हम देखते हैं हो रही है संग के सुछन्चों कर रहे हैं वो उनका अपना करतु वह है संगा ने उनको विचार दिया है संगा ने उनको संस्कार दिया है कि संग से प्रेना मिलती है वह समाज के लिए जहां अवश्चक है उनको लगता है वाकाम करते हैं और संग को साथ लेकर चलने की कल्हा संग में सिकhी आए तो जल्डी ही बढ़ जाते हैं अगरनी हो जाते हैं क्रामानिकता से निश्वार्ट पुद्धी से काम करते हैं समाज विश्वा सरजिद करते हैं परन्तु यह उनका किया हुआ काम है स्वतन्त रहें अलग है स्वायत्त है और बढ़ने के बाद स्वावलम भी हो जाता है संग पर निर्बर नहीं रहता हूं कुछ लोग मानते हैं वैसा उनका कोई रिमोट और डायरेक्ट कंट्रोल संग के पास नहीं रहता उसकी आरशक्ता नहीं है संग को स्वायम सेवत संग के साउस्कारों में रहकर संग के धिय को न भूलते हुए सबके प्रति स्नया में को मन में रखकर अच्छे काम करें इसके लिए वो स्वतंत रहें उनको तयार करने की यह जो पद्धती चलती है वो संग है और यह पद्धती विश्वा में एक सबसे बड़ा स्वयम सीवी संगठन तयार करना इसके लिए नहीं चलिए है भारत में रट्रियस वहम सेवक संग का प्रभावी दबाव गट खड़ा करके उसके दबाव में सब कुछ बद इसके लिए नहीं चल रही है है कि संग डेश्व में संगठन खड़ा करना नहीं चाहता पूरे देश को ही संगठित करना चाहता है है समाज में दबाव में खड़ा नहीं करना चाहता पूरे समाज को ही संगटित करना चाहता है कि आज समाज में बहुत सारे लोग संग में हैं बहुत सारे नहीं भी है कुछ है जो विरोध भी करते हैं कुछ है जो न्यूट्रल है ऐसा कहा जाता है कि परंतु इन सब को जोड़ना है कि पूरे समाज को ही एक शक्ति के रूप में खड़ा करना है क्योंकि भारत वर्षे इस प्रकार शक्ति संपन्न होकर सामर्थ संपन्न होकर खड़ा हो यह विश्व की आवश्षक्ता है कि गत दो अजार वर्षों से अनेक प्रकार के प्रयोग करके विश्व ठक गया कि सबका सुख शाश्वत सुख कभी फीका नव पढ़ने वाला सुख कि यह सब जीवों के लिए लक्ष रहता ही यह प्रकृति ने दिया है कि उसके लिए बहुत सारे प्रयोग हुए दुनिया में आधुनिक दुनिया में कि और उन प्रयोगों के चलते उन प्रयासों के चलते मनुष्य की सुख सुविदाओं में मनुष्य के साधोनों में मनुष्य के ज्ञान में बहुत बड़ी प्रगति हुई बहुतिक सुख देने वाली बहुत सी वस्तुए उत्पन्न हुई बहुतिक सुख को पाने के बहुत से साधन प्राप्त हुए उसके लिए मनुष्य को लंबे समय तक सक्षम रखने वाली भी बाते पैदा हो गई लेकिन शुख नहीं बड़ा पर्यावरण का संकट खड़ा हो गया शुक्ष में बड़ा असंभावण बड़ा अथ्मत्त तेख परिवार टूटने ले के कि साधन संत्य विज्ञान संपन्न मनुष्य काछ साधनों का उप्योक मनुष्य कल्यान के लिए करने के बजाय युद्ध के एक से एक प्रज़त अस्त्र उत्पन्न करने के लिए करके आपस में लड़ता है और कला थमा नहीं है हुँसा रुकी नहीं है और इसलिए आज के दुनिया चाहती है कि हमको कोई नया रास्ता मिले हमारी दुष्टी में हम विश्व को जैसा समझते है उसके आधार पर हमने सब प्रयोक कर लिए अब हमारी दुष्टी के आधार पर हमारी समझ के चलते कोई नया रास्ता निकलने वाला नहीं है हम से भारत की समझ अब उनको लगता है अधिक पूर्ण है अधिक सटीक है उसके आधार पर हमको रास्ता दिखाने का काम भारत ने करना चाहिए और इसलिए भारत बड़ा होना ये दुनिया की आवश्चता है हमारी तो है ही क्योंकि हम जानते हैं कि व्यक्तिकत रूप से या एक कुटुम्ब के रूप से भी हमको सुखी होना है प्रतिष्ठा चाहिए तो हमारे देश को प्रतिष्ठित करना पड़ेगा हमको सुरक्षित होना है तो हमारे देश को सुरक्षित रखना पड़ेगा और इसलिए संपूर्ण देश को सुरक्षित रख सकने वाला विश्व में उसको विश्व गुरु पर प्रतिष्ठित कर सकने वाला संपूर्ण देश को बल संपन्न सामर्थ संपन्न सर्वांग सुंदर सुखी देश बना सकने वाला समाज खड़ा करना यह आवश्चता है क्योंकि देश में परिवर्तन तब आता है जब यह काम होता है कि देश में अनेक प्रकार की परिस्थिती रहती परिस्थिती पर उपाय करने वाले भी रहते हैं परिस्थिती में परिवर्तन लाने के लिए प्रयास करने वाले रहते हैं लोगों की आवश्चताओं को लेकर संगर्श करने वाले लगते रहते सदा सर्वता रहते आए इनका अबहाओ किसी देश के किसी समाज में कभी नहीं रहा परंतु जिन देशों में प्राचिन समय छोड़ दीजिए इतिहास काल भी छोड़ दीजिए अरवाचिन समय ने जिन देशों ने प्रगति की उनका इतियास देखेंगो तो पता चलाएगा कि किसी विचार को किसी व्यक्ति को किसी समूह को किसी सरकार को श्रेय तो मिला निमित तो कोई होता है उसी के खाते में यश लिखा जाता है परंतु उस यश का संपन्न होना इसकी प्रक्रिया का अध्यान किया तो सो से लेकर डेड़ सो वर्ष तक उस देश में समाज को खड़ा करने के प्रयास हुए क्योंकि सारे दुखों के मूल में समाज की स्थिति रहती है कैसा समाज है वैसे उसको नहता मिलते हैं वो काम करते हैं आये समाज से ही है जितनी समाज की उंचाई है उतनी उनकी उंचाई है और इसलिए संपूरा समाज को संगठीत करना ये सब बातों के मूल में आवश्यक उपाय है राजा अपने नित्यक्रम में सुब़ जल्दी उठके गर में थोड़ा सा व्यायम करके बाहर निकला और रोचका उसका नियम था गोड़े पर बैटकर रपेट करना आधा गंटा अगले ही दिन एक नया गोड़ा लाया था दूर से अर्बस्तान से वो गोड़ा लाया गया था पंचलक्षणी सुन्द रश्व था बहुत सबल था राजा उस पर बैठा उसने एड़ी लगाई लिकिन गोड़ा हिलने को तैयार नहीं लाग प्रेयास किये गोड़ा हिली नहीं रहा है अड़ गया चलो आज अपना नियम तूट गया कल डबल रपेट करेंगे ऐसा सोच के राजा वापस आया अस्तान वगर करके नास्टे के लिए बैठ गया देखता है तो नास्टे में जो रोटी या थी सब जल गई तो नास्टा करने का मने ही उसका बदल गया चलो अब नास्टा के बा तो राजा बड़ा विचार मगनों होकर थोड़ा सा जिसको अंग्री जी में कहते हैं मूड आफ होकर दर्बार में पहुंचा जैसे स्थाना पन्न हुआ प्रधान जी को उसने की प्रश्ण पूछा प्रधान जी बताइए गोड़ा क्यों गड़ा रोटी क्यों जली पान क् अब किसी को कुछ समझ में नहीं आए अब चलने लगा प्रश्ण और राजय की प्रश्ण पूछे गोड़ा क्यों गड़ा रोटी क्यों जली पान क्यों सड़ा कि अब दर्बार का काम समापत ही नहीं हो इसका उत्तर ही नहीं मिले फिर कोई एक बुड़ा अनुविवी था राजदानी के शहर में समझदार आदमी इसलिए प्रशिद्ध दा उसको बुला के लाया उसने राजा का प्रश्ण सुदा और रुस्तिका महाराज इसका उत्तर है गुमाया नहीं इसलिए गोड़ा अरता तब पहले उसको गुमाते हाथ को पकड़ कर जिस मैदान में रपेट करनी मैदान दिखाते वो जब तक मैदान पता नहीं होता तब तक वो हिम्मत नहीं करता है कि गोड़े को गुमाना पड़ता है कि रोटी सेखते समय उसको भी गुमाना पड़ता है पलटना पड़ता है नहीं तो जल जाती है और पान खाने वाले लोग जानते है पान दान में पान रखना है तो उसको बार बार पलटना पड़ता है गुमाना पड़ता है तो गुमाया नहीं इसलिए सब प्रट्नों काई की उत्तर है वैसे हम जैसे भी आज है ऐसे क्यों है हमारी स्थिती बदली देश की बिस्थिती बदली हम जागरुत नहीं तब गुलाम थे गुलामे का कोई करण नहीं था हम पर राज करने वालों से हमारी जनसिंक्या बहुत जादा थी कि उनका जो विचार तत्वज्ञान है वो अधूरा था हमारा विचार तत्वज्ञान पूर्ण है और हमारे तत्वज्ञान को प्रत्यक्ष साक्षात करने वाले हमारे पास लोग है अन्य लोगों के पास नहीं है एक से एक बुद्धिमान लोग, बलशाली लोग, धनवान लोग तब भी हमारे पास थे, उसके पहले भी थे, आज भी है, कल भी रहेंगे, यह हमारी कला है, कोशल है, ऐसे सब होने के बाद भी हजारों मिल दूर से मुठी भर लोग, जो किसी मामले में हमसे स्रिष्ट नहीं थे, हम पर राज क्यों कर सके डेड़ सो साल, स्वतंद्रता के लिए प्रयास करने वाले सभी नेताओं के मन में ये प्रश्ण था, और अपने प्रामानिक प्रयासों के अनुभव से, उसका उत्तर भी उनके मन में था, सब के मन में एक सा उत्तर था, कि उत्तर यही था, कि हम जिजबान जिन जिन बातों के लिए प्रयास कर रहें वो बाते तो हो जाएगी, जो विशय हमने हाथ में लिये हैं, उनके हल निकल जाएंगे, लेकिन वो विशय फिर से खड़े नहीं हो गए, इसकी क्या गरंटी है, अंग्रेश कोई पहले नहीं थे, हमको गुलाम करने वाले, यह आकरमणों का ताता तो, सिकंदर के पहले से शुरू हुआ, शकहून, कुशान, यवन, बाद में मुगल, तुर्क, पठान, अफगान, बाद में ब्रिटिश, पोर्तुगीज, डच, सारे लोग, सब लोगों को अमला करने के लिए भारतवर्शे ही मिला, भारतवर्शे की हवा उनके लिए अनुकुल नहीं थी, यहां के शुरूवीर लोगों से उनके पराकरम की तुलना भी नहीं हो सकती, इतने हम से रह्ठते पराकरम में, इस इसवी सदी एक से इसवी सदी सत्रा सो तक हम आर्थिक दुट्टी से दुनिया में पहले देश थे, किसी मामले में हम कम नहीं थे, और मुठिवर संख्या में आके इन लोगों ने देखते देखते उत्तर दक्षिन पुरपश्चिम देश को गुलाम बना दिया, यह क्यों हुआ, क्योंकि समाज में कुछ दोश घुज गुज गये हैं, समाज की स्थिटी ठीक नहीं है, समाज की इम्यूनिटी कम हो गई है, इसलिए हर कोई वाइरस उसको गिरा सकता है, संग के संस्थापक डॉक्टर इडगिवार, ऐसे सब कारियों के प्रत्यक्ष अनुभव ले चुके काहरे करता थे, प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से उन्होंने काम किया, क्योंकि जीवन में उनके लिए दूसरा देह नहीं था, बच्पन में अनाथ हो गए थे, परिवार की जिम्मेवारी का प्रष्णन नहीं था, छोटे भाई थे, देश के लिए काम करते हैं, असलिए समाच जीवन में समाच को उठाने के लिए, देश को जगाने के लिए, देश को स्वतंत्र करने के लिए, जो जो चलता था, सब में उन्होंने भाग लिया, प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से तनम अदम धन पुर्वक कार्य किया, उनका स्वयम का चिंतन अध्यन भी था सब कारियों के उनके समकाली जो धुरीन लोग थे उनके साथ उनकी भेट वी थी चर्चाय हुई थी हुआ करती थी लोक्माने तिलग जी सावर कर जी डक्टर बाबा साब अम्मेड कर मात्मा गांडी जी बाबु सुभाष चंद्रबोस मदन मोहन मालविय भगत सिंग चंदरशिकर आजाथ ऐसे सब लोग उनके संपर्ग में थी क्योंकि इन सब के कारियों में कुछ न कुछ हिस्सा उनोंने उठाया था और उठाते रहे थी चर्चे होती थी तब उनको पता चला कि मेरा जो अनुभव है और मेरा जो निश्कर से है सब के मन में वही बात है कि हमने जो काम लिया है वो तो सफल हो जाएगा लेकिन सदा के लिए रोग हट जाए फुरसत में नहीं है इसको करने के लिए तो सब काम छोड़के मही ही यह करता हूँ साथ आठ वर्ष उन्होंने प्रयोक किए परिवर्तित करना समाज को परिवर्तित करने का काम करने वाला कार्यकरता देजभर में खड़ा करना आत्मविश्वा सुत्पन्न हो और सब समाज जिनको अपना मानता हो ऐसे कार्यकरता हो के समूह गाओ गाओ में और शहरों की बस्ती बस्ती में खड़े करेंगे तो परिवर्तन के नायक के रूप में समाज उनके साथ अपना आचरन बदलेगा बिल्कुल यही कलपना श्री रविन नाथ ठाकूर के स्वदीशी समाज नामक निबंद में आपको पढ़ने को मिली विचार के नाते संगने नहया कुछ नहीं किया युगानो युग से चलती अपनी सनातन परंपरा में अभी तक जितने विचार प्रयोग हुए वो सब देखकर उन सबसे लेकर यदि कोई कमी किसी में हो तो उसको निकाल कर एक युगानुकूल पद्धती समाज को संगटिच करने की खोजी उसका प्रयोग चल रहा है संतान में साल पूरे हो रहे कि उसका नाम राक्ट्रियस वाइंचे उक्संग है क्योंकि यह आदत करने का काम है रोज करना पड़ता है सब भूलो शाखा में आओ शाखा में आके क्या करो यही जो कारिक्रम आपने देखे डिखने में तो कुछ बड़े महत्तो पुरुन वगर लगते नहीं हाथ करो कोंसा समाज परिवरतन भई इसमें क्या राटर राटर का क्या होने वाला है क्या इस हाथ की हवा लगकर कुछ होने वाला है क्योंकि यह हाथ हिलाने से क्या हुआ है वाज प्रत्यक्षा है स्वहम से ओक जो कर रहे वो समाज देख रहा है क्योंकि जो काम करना है वो बड इस देश के लिए हमको काम करना तो इदेश क्या है इसकी सपट्ट समझ चाहिए कि यह अमारा भारत है कि यह कब से आया कि पर नहीं है कुछ लोग कहेंगे उन्नीस सो सहतालीस के बाद हमारा देश बनाओ कि क्योंकि उन्हीं ने यही देखा कि एक सरकार होती है तो एक देश होता है उन्होंसे कभी अनेह्यक सब्तां एक ऐसमें ऐसा देशी देखा उन्हेरेmaking को दुनियां में राष्ट्र कहने से नेशन स्रेट इसा ही माननते नेशन सबने पर सुद्ट पत्ति एस्टेट के हमारे अलग है पहले से अलग है हमारे यार राट्र का प्रमुग घटक है जनपदवती भूमी याने ऐसा समाज जिनके सामने समान उद्देश्चा है और वो किसी एक भूमी से अपना नाता मानते हो उस भूमी पर रहने वाले परंपरा से हमारी पुन्य भूमी है हमारी धर्म भूमी कर्म भूमी यहीं है भारत वर्ष्ट हमको दूसरा जैस्ट नहीं है यह हमारा है और सदियों से हम इसको मात्रू भूमी मान रहे हैं प्रुत्वी सब्द भी उसी अर्थ में प्रुत्वी सब्द की वितपत्ती में पृत्वी राजाने कुर्षी-योग्य बनाई भूमी इसलिए वो प्रुत्वी है ऐसी भूमी कौन सी है यह हमारा भारत वर्श है वो हमारी माता है रोज उठने के पहले नीचे पैर लगातने के पहले यह हमारी परबबरा थी कही कि आज भी आद है कही कही भूल गया विश्णुपतिनी नमस्तुभ्यम पादस प्रशंग शमस्वनी इस पुराना काल से हम प्राचें प्राचीन देश और उसमें रहने वाला हिंदु समाजु अंभी आज भी वहीrau े यह हमारी ब्हुमी है cathedral में अ गण है इस देश में रहने वाले सब लोग एक देय आनुप्राहित आप हमको यह बताया है कि अपना जीवन ऐसा रखो कि आपका जीवन देखकर अन्य लोगों के जीवन बन जाए वो जीवन अच्छा है तुम कितना कमाते हो और तुम कितने इलेक्शन जीतते हो और तुम कितना पैसा जमा करते हो यह महत्व की बात नहीं महत्व की बात है कि तुम जितने बड़े बने उतना सब को बड़ा किया की नहीं? तुम ने जितना कमाया वो सब में बाटा की नहीं? तुम अगर कहीं राजा बन गए तो धर्मराज्य चलाया की नहीं? कहीं पर तुम ने जीत लिया तो वो धर्मविजय था कि कौन सा विजय या से असुर वी जए था धन मी जए था कि धर्म वी जए तो यह सो फूछा जाता है हमारी एक जिस्चत हमने हमारे पुर्वजोंने रख्खाए। एक इस्जप्रसुत उस्य सकाषा अधगर जन्मनाथ स्वम्-सवं-्चरित्रम शिक्षेरन प्रथिव्यां सर्व मानवा सत्य को जानने के लिए त्याग मैं जीवन कैसे जीना सारे विश्व को बताना इसकी इच्छा हमारे अंतरमन में रहती है कुछ लोग जानते हैं बोल सकते हैं कुछ लोग जानकर बोल नहीं सकते कुछ लोग जानते हैं लेकिन प्रसंग आता है तो फुट पड़ता है बाकी सारी बाते, राज्य, बल, दुर्ग, कोश, अमात्य, सुरुद, यह सब बाद में आता है. हम राट्र यह विविधता के राट्र पहले से हैं, और हमारे हाँ, इन सब विविधताओं का स्वीकार और स्वागत है, क्योंकि सारी विविधता है, एक ही सत्यका आविश्कार है, इसको हम जानते हैं, दुनिया की भाषा में आजकल बोलते हैं, यूनिटी इन यूनिटि इसको अनुभह्ति और उसको अनुभव करने वाले आज भी हमारे जेश में मिलते हैं, उसके खारें सारी भाषाई, सारे पन्थ उपपन्थ, देविधताय, आप खानपान रिकी डिवास के अनेको प्रकार, रहंसन के अनेको प्रकार, मत्तांतरों के अनों के वि ये सब होने के बाद भी हम एक राष्ट रहे हम एक समाज है हम हिंदू समाज है हमारा हिंदू राष्ट रहे हम सब भारत माटा के पुत्र है हम सब उनी पूर्वजों के वहुशज है जिनों ने ये का एकंसद विप्राह भुदा दनती जिनों ने ये लक्षा हम को दिया है ये तद्देश प्रसूतस कोई भी अमारे देश में रहने वाला दूसरा नहीं है 40-40 वर्षों से हमारा डीने एक है पूजा किसी की कोई हो या कोई पूजा न भी करता हूँ खानपान रितिरवाज कुझ भी हो रहनसन का प्रकार कुझ भी हो विचार तत्वन्यान कुझ भी हो हम है वही आज हम मानते कुझ भी हो वस्तविक्ता यह है वैद्ञानिक दुरुष्टी से अहितिहासिक दुरुष्टी से तरक से और प्रत्यक्ष अनुभव से हम सब लोग ऐनसे संबन्द रख्ते है, और उनको दुनिया हिंदू केती है. इसलिए हमिंदु समाज bize大丈夫. हमारा हिंदु रख्या है. हमको जोड़ने माली एफ है यजा नीए एक बात है, भाषा हमारी है अलग अलग है, पूजा है हमारी हैं अलग अलग है. भाषा है प्रांत इस अब अलग अलग है लेकिन ये बात हमको जोड़ती है कि हम अलग ताको अभिशाप नहीं मानते हम अलग ताको अपने जीवन का अलंकार मानते हिन्दु दृष्टि है हिन्दु दृष्टि के आदार पर सनातन काल से चलता आया हुआ समाज जीवन इस भूमी में खड़ा हुआ है हमारा देश ये सपष्ट कल्पना होनी चाहिए उसके लिए इस देश को जानना चाहिए भारत को जानो जानकर उसको मानना चाहिए क्योंकि यह शाश्वत बात है यह रहने वाली बात है इस दुनिया में अनेक देशों को उड़ता बिगड़ता बनता नट्ट होता हमने देख लिया है हम उसके भी साक्षी है हम है थे है और रहेंगे इस देश को जानना इसके अमरता के इस रश्य को जानना इसके रूप को जानना इसके आत्मा को जानना और केवल जानना नहीं हमको राष्टर की पूजा करनी है भारत माता की पूजा करनी है राष्टर अर्चन करना है तो पूजा कैसे करते हैं पत्र, फल, फल, फुश्प, वगरे उपचार है वास्तविक पूजा वो होती है जिसकी पूजा करना वैसे बनो तो भारत को जानो भ हैं है कि भारत के सब प्रकार के लोग मेरे अपने अ कि भारत के सब पंध उपवनेथा सब वो आमने ही है कि अ मिर अपना उस्पर मैं कुछ है कि विश्शिष्ट्य के वह भी मेरा है उनके विकास में मैं मेरा हाथ लगाऊंगा सब के साथ चलूंगा सब को साथ लेकर चलूंगा क्योंकि मैं जन्मा हूं किसी प्रांत में बोलता हूं किसी भाशा को पूछता हूं किसी भगवान को खाता हूं कुछ पहनता हूं कुछ परंतु मैं पूरे भारत के साथ मन से एकाकार हूँ कोई भी चीज भारत की मेरे लिए विदेशी नहीं है पराई नहीं है वो मेरी अपनी है ये व्यवार में लाना आदत करनी पड़ती है सद्भावना से व्यवार करना है अपने व्यवार को सद्भावना पुर्ण बनाना पड़ता है दूसरों को देखना है कभी भी नकर आत्मक दुर्ष्टी से नहीं देखना दूसरों के प्रती शत्रता का भाव दुरी का भाव, द्वेश का भाव कभी रखना नहीं सब के कल्यान की इच्छा रखना स्वयम किसी के दुश्मनी के शिकार न बने द्वेश के शिकार न बने स्वयम किसी से मार न खाए इतना सबल होना तभी ये सद्बावना शोगा देती है तो दुर्बलों को इलाज नहीं रहता दूसरों के प्रति सद्बावना रखे बिना दुर्बलों की सद्बावना नातक होता है हमको सद्बावना का नातक नहीं करना है मन से सब के प्रति सद्बाव रखते हैं क्योंकि हम जानते है कि हमको कोई खत्रा नहीं किसी से कोई हमको दक्का नहीं पोचा सकता इसके बारे में हम आश्रोस का इतना बल हमारा है और इसलिए हमारी दुख्टी क्या है वसोदेगी वह कुटुम्बकम यह सब कुछ हमारा है सब कुछ हमारे अपने हैं इस सद्वावना के विवहार को अपने गाउसे प्रारंब करना जात पात के भेत को कभी भी आचरण में अविक्तिकता अचरण सामाजी का चरण का अपने कुटुम्बका सिखता अपने अजिविका के अंपर कभी मनुष्य को जाति पंत प्रांत भाशा के इस tanto एक दूसरी की विवार करना ो ओ देखने अएक दुसरी की विकास में स्वयोग देगा कि एक दूसरे को देखकर सुधार के प्रेना होनी चाहिए ऐसे जीवन का उधारण रखना कि और यह सारा जीवन हमको जिन से मिला है उनको वापस देना है हम पर कर जाए हमारी परमपरा में तीन प्रकार के रुण मानते हैं ुआ है कि देवरूण पित्रूुलं और रुश्यूरुण कि देवरुण है सुरुष्टि का हमारे देवता सुरुष्टी की शक्तियों के प्रतिक है पंच महाभूत हमारे देवता है रमण महरशी ने कहा है अश्टमूर्थी कौनसी अश्टमूर्थी पृत्वी आप तेजवायो अकास सूर्य जो जीवनी शक्ति का प्रतिफ है चंद्र जो मन का प्रतिफ है और जीव ये डेवता सुरूप है और हमारे इंद्र विद्युत के स्वामी है मेगो के स्वामी है वरुन जलके देवता है अगनी साक्षात अगनी है इनका रुन है इनके चलते हमारा जीवन है इनका शोशन नहीं करना परियावरन की समस्या खड़ी नहीं करना आपने आचरण से विकास को सोचना तो पर्यावरन को सुरक्षित रख्के कैसे चलना यह सोचना यह पंच्च महाभुद्ध सब के लिए बने है हमारा आचरण पर्यावरन मित्रताका हो मेरा मेरे कुटुम्ब का मेरा सामाजी का आचरण मेरा जीविका के क्षेत्र में आचरण तो उसके परिणाम से दिरे दिरे समाज का आचरण बदलेगा पित्रूरुन है हमारे पुर्वजोकारुन है उन्होंने त्याग बलिदान किया अपना पसिना खुन भाया तब हम अपने संस्कारों को सुरक्षित रख सके हुष कि आओर को आचरण से अगय बढ़ाना उनके आदर्शों का अनुकरण करना भी पैषणेबल लोगों का अनुकरण नहीं करना पैषणोलोगों में भी अच्छे लोगों सकते हम अच्छा ही देखे कर अपने मुल्यों Deutsch के कसोटी पर अच्ण आचरण कैसा होता है हमारे है अट्रंपर आ अज के जिवन्य तो उदारण हमारे मुल्यों के है इ प्र fabrics his कि हमारे इतनी लंबी परंपरा है उसको जानना उसका अनुकरन करना और रुशिरुन है ज्ञानी लोगों ने हमारे लिए ज्ञान का खजाना दिया है चतुरुवेदा, पुराणानी सर्वोपनिसदस्तता रामायनम, भारतम च गीता, सदर्शनानी च जैनागमा त्रिपिटका, गुरुग्रंथ सतांगिरा, एशवद ज्ञान निजिश्रेट पूरे जिवन का तत्वद ज्ञान ज्ञान विज्ञान सहित हमारे सामने है इस हमारी संपदा का जतन स्मरण उसको बढ़ाना ये करना है रुणमोचन का काम तीसरा काम है और ऐसा करने के लिए जीवन को एक अनुशासन में बानना अपनी परंपरा के मुल्यों का अनुशासन है साथ साप अपने देशने सर्वसाहमती से मान्यकिय सम्विधान का अनुशासन है अब हम परकिय राज्य में नहीं हैं हम अपने राज्य में हैं तो हमारे आचरण में सयम कैसा होना चाहिए, कानून व्यवस्था नियम का पालन कैसे करना चाहिए, हमारा उदारण होना चाहिए, यह चार काम है, जो करने से देश बड़ा होगा, यह सब को करने पढ़ेंगे, करने पढ़ेंगे तो इसकी आदत करनी पढ़ेंगे, किते टें सारे काम बुद्धी से मानन्यों होते है। मन से भी मानन्यों होते है। लेकिन करने में आदत के अरण आदमी चूग जाता। किस्सा बता दे ऐसा। एक आजमी जा रहा हो उसका मित्र सामने से हताय पुष्टाय का जा जा रहह हो। अब बस जीवन से थग गया मैं मरने जा रहा हूं अभी ट्रेन जाएगी उस ट्रेक से वाह मैं सोने वाला हूं तुक्ड़ हो जाएगे मेरे छुट जाओंगा दुनिया से अरे भाई ऐसा क्यो कर ने ने मुझे मत समझाओ तुम मेरे मित्रो मेरे निष्टे के आडे मत आओ मै मैं मरने माला हूं कोई मुझे परावधता नहीं कर सकता अब मैं मरूंगा ही मरूंगा अच्छा मरोंगें इंडिभा क्यों ले जा ए less attached तुम म闪ा क्यों लिया तो ट्रेन लेट होगी कि भुगारूंगां मैं अध्या ने मरने जा लेकिन ग्यारा विजए भूख लगती यह आदत है किस्सा तो कल्पित है तो आप जाने ही गए पर उन्तु बोध उसका कल्पित नहीं है आदत से मनुष्य काम करता है अच्छे बातों की भी आदत लगानी पड़ती है अनुकूल बातों को भी आदत लगानी पड़ती है और इसलिए एक गंटा शाखा में आओ बाकी इसलिए इस एक गंटे की साधना अपने जीवन में रोज की दिनचर्या का अंग बनाना यह अपनी साधना है यह संग की साधना है इसको संग समाज की साधना बनाना चाहता है घर से बाहर निकलो अपने देश के बंदूओं के साथ वो कौन है कहां से आते हैं कहां जन में कुछ विचार मत करो कितना कमाते हैं हमीर है की गरीव कुछ मत विचार करो समाज में मेरे जैसे प्रतिश्ठीत है कि उंचे है कि हलक कुछ विचार मत वो मेरे अपने भाई है उ पुर्वजों के पराक्रमी कथाओं को सुनकर अपने शरीर में वीरोप्रत का संचार करवाओ और भारतमाता की प्रारतना करो रोज करना एक गंडे का वैया है शरीरमन बुद्धी देश के कारे के लिए तैयार होती है एक स्थिती पर पहुशने के बाद उसको वैसा ही रखा तो सदईव कितने भी मौहा करशन स्वारत अप्राप्त हो जाए मनुष्य अडिग होकर अपने धेपत पर चल सकता है यह संग है यह सब को करना है एक गंटे की साधना करना और फिर अपने जीवन में समाज की आवश्यक्ता को पूर्ण करने वाला या समाज के अभाओ को द और उस काम को प्रामानिक्ता से निश्वारत बुद्धी से तनम अनधन पुर्वक करना उस काम को भुनाने की कभी नहीं सोचना बहुत सेवा की अब मुझे वोट दो ऐसा नहीं कहना उसके लिए काम नहीं है इस संग में स्वयम सेवक्त बहुत कुछ करते हैं समाज के भी नहीं बोलते हैं दन्यवाद भी नहीं हो अगर कोई स्वयंशक बैठक में मुझे पूछता मैं संग में आया हूं मुझे क्या मिलेगा मैं कहता हूं कुछ नहीं मिलेगा है तुमारे पास कुछ है तो वो चला जाएगा हिम्मत है तो आओ संग स्वयम को बरबात करने का क करना है तो करो यह डर्पक लोगों का काम नहीं स्वार्थी लोगों का काम नहीं स्वार्था मन में है तो संग से दूर रहो उसमें तुमारा भी बला है हमारा भी बला है क्योंकि यही रास्ता है दूसरा रास्ता नहीं है अपने जैश के स्वतंत्रता के लिए काम करने वाल सबने इस एक सत्य को बोला है कि इस समाज को सट गुणों में सुशिक्षित करते हुए एक बनाकर देश के लिए जीने वरने का उद्यम करने वाला समाज बनाना तब ही भारत के भाग्य का उदय है और हम देख रहें जितने प्रमान में यह हो रहा है संगतु इसी के लिए प्रयास करता है और भी लोग है सब के करने के परिणाम सुरूब जैसी जैसी समाज की समझ बढ़ रही है जैसे जैसे समाज की दुरुष्टी स्पट्टो हो रही है वैसे वैसे भारत की उन्नती हो रही है सतंद्रता के बाद आज के क्षण तक का प्रवास अगर हम देखेंगे अपने देश का तो देश के उन्नती के रेखा को आप समाज के उन्नती की रेखा के साथ समानतर पाओगे जब जब समाज के गुणों की उन्नती एकता की उन्नती की पराकाष्टा थी तब देश भी किसे न किसी रूप में दुनिया के जिवन में किसी गुण की या किर्ती की पराकाष्टा पर था आज है बहुत दिनों से पहुंचा है और उपर जा रहा है उसको यात्रा को हैं जाना है कार्यकरताओं के क्रिया शक्ति की परिक्षा इसमें हो जाती है और हमारी चंक्या अगरे समाज देखता है लेकिन उसके लिए कार्यकressing यह कार्यक्रम एक कहने के लिए कि लिगज को आमारी कार्यपद्दती कांग बनाकर डेश के लिए कुछ करने लायक हमको बनना चाहिए और फिर अपने-अपने विचार से यह संग की योजना में बैठकर समाज के भलाई का काम करना चाहिए जिस कार्य के कारण समाज में सद्गुणों का एकात्मता का आत्मीयता का वातावरन बनेगा और हम सब मि का बनाकर से लिर्वाजक के भैद पंठा-संप्रदाइयकर जाती के भैद सब प्रकार के भैद मतबत-अंतरो के भैद की छोड़कर हम सब एक दिरने करके चलेंगे संग अच्छ द्वं संवद अज सम्वो मना असि कि झानगता यह संग है इतने सारे लोग हैं इतने प्रकार के लोग हैं सब के अलग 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 प्रिष्ठ भूमियें मिलके विचार करते हैं जो सब का चाह होता है वो मेरा विचार होता है संगटित समाज का ये लक्षन है शक्ति संपन समाज चाहिए जो ना भहे दे तो काहू को ना भहे जानता आप ऐसा समाज चाहिए ऐसा समाज निर्मान का ये काम है इसको किये बिना न दुनिया की भलाई है न देश की भलाई है कि हम सब लोगों को इसमें जुड़ना चाहिए संग को बढ़ा करने के लिए नहीं देश को बढ़ा करने के लिए कल इतियास लिखा जाएगा हम सब मिलके करेंगे तो यह लिखा जाएगा कि समाज इस तर पर पहुंचा कि उसने अपने देश को विश्व गुरु बना दिया ऐसा ही लिखा जाए इतियास में, यह हमारी इच्छा है, हम तो तेया वैभव अमर रहे मा, हम दिनचार रहे न रहे, इस वृत्ती के लोग है, इस वृत्ती को अपने आप में स्थिर करते हैं, और इसलिए आज के प्रसंग पर मेरा आपको यही आवा रहे है, कि संग में आई है, छे महना एक साल, दो साल, संग को अंदर से देखिए, और देखने के बाद जब आपको यह प्रतित होगा, कि उस दिन मोहन भागवत ने अपने भाशन में संग के बारे में जो जो का था, वो सब संग में है, तो फिर संग के कार्यकरता बनी है, ऐसा नहीं होगा तो क्या करना, आपका स्वातन रहे, ऐसा है तो भी क्या करना, आपका ही स्वातन रहे, लेकिन ऐसा है, यह जब आप जानेंगे, तो आप संग से दूर नहीं हो सकेंगे, और इसलिए एक प्रार्थना में आपको करता हूँ, एक निवेदन आपको और आपके सामने रखता हूँ, कि दूर से दर्शक, बैटकर संग के कार्यकरणों को देखना, हिताईशी बनकर वावा करना इससे नहीं होगा, हमको स्वेम से वग बनना पड़ेगा, कार्यकरता बनना पड़ेगा, आप जल्दी ही ऐसे बन जाएंगे, इस आशा और विश्वास के साथ, आप सब को धन्यवा देता हुआ, मैं मेरे चार शब्दा समाप्त करता। जिसके साथ इसकी तुलना करके इसको जाना जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, और इसलिए from known to unknown, ये रास्ता बंद हो गया, संग को जानना है तो संग को ही जानना पड़ता है, और जानने में भी बड़ी कठिना हिया है, दूर से देखके संग पता नहीं चलता, दूर से देखे तो कई प्रकार की गलत फाहमिया हो सकती है, अब यहां स्वयम्चो को ने भी आया में योक्का प्रदर्शन किया, तो पहली बार देखेगा, तो उसको लगेगा संग कोई अखिल भारतिये जिम्खान आये क्या, सब गणवेश में हैं, इसलिए बिना जाने कुछ लोग पैरा मिल्टरी और्गनाइज़ेशन है, ऐसा भी मान लेते हैं, यहां स्वयम्चो को ने सब ने मिलके एक गीत गाया और एक व्यक्तिकत भी गाया गया, तो हो सकता है कोई समझे कि संग कोई अखिल भारतिया संगीत चाला है, अब यह सब बाते संग में होती हुई दिखती है, लेकिन संगीत चाला व्यायाम चाला यह संग का रूप नहीं है, संग के सब स्वयंचो के मिलकर एक लाग तीसा जार से ऊपर विभिन्न संगटोनों के माध्यम से, ट्रस्टों के माध्यम से, सेवाकार यह सारे देश में चलाते हैं, लेकिन संग सर्विस और्गनाजिशन नहीं है, कि यह सारी बाते जो हम देखते हैं हो रही है संग के स्वेंचों कर रहे हैं कि वह उनका अपना कर्तुर्त्व है कि संग ने उनको विचार दिया है संग ने उनको संस्कार दिया है संग से प्रzeitig लिए जहां अवश्चक है उनको लगता है वहां काम करते हैं सब को साथ लेकर च्लने की कला संग में सीखिये तो जल्दी ही भढ़ जाते हैं अग्रणी हो जाते हैं कि प्रमारिकतासे निस्वार्त बुद्धी से काम करते हैं है समाज का विश्वा naar सर्जित करते हैं परंतु यह उनका किया हुआ काम है स्वतन्त रहे अलग है स्वायत्त है और बढ़ने के बाद स्वावुलम भी हो जाता है संग पर निर्भर नहीं रहता हूं कुछ लोग मानते हैं वैसा उनका कोई रिमोट और डायरेक्ट कंट्रोल संग के पास नहीं रहता उसकी आवश्यक्ता नहीं है संग को स्वायम सेवत संग के सावस्कारों में रहकर संग के धिय को न भूलते हुए सबके प्रतिस्नया में को मन में रखकर अच्छे काम करें इसके लिए वो स्वतन्त रहें उनको तैयार करने की यह जो पद्धती चलती है वो संग है और यह पद्धती विश्व में एक सबसे बड़ा स्वायम सेवी संगतन तैयार करना इसके लिए नहीं चली है भारत में रट्रिय स्वायम सेवक संग का प्रभावी दबाव गट खड़ा करके उसके दबाव में सब कुछ बद इसके लिए नहीं चल रही है कि संग डेश में संगठन खड़ा करना नहीं चाहता है पूरे देश को ही संगठित करना चाहता है समाज में दबाव गट खड़ा नहीं करना चाहता पूरे समाज को ही संगठित करना चाहता है कि आज समाज में बहुत सारे लोग संग में हैं बहुत सारे नहीं भी आए कुछ है जो विरोध भी करते हैं कुछ है जो न्यूट्रल है ऐसा कहा जाता है परुंतु इन सब को जोड़ना है पूरे समाज को ही एक शक्ति के रूप में खड़ा करना है क्योंकि भारत वर्षे इस प्रकार शक्ति संपन्नों होकर सामर्थ संपन्नों होकर खड़ा हो यह विश्व की आवश्च रखता है गत दो हजार वर्षों से अनेक प्रकार के प्रयोग करके विश्व ठक गया सबका सुख शाश्वत सुख कभी फीका न पढ़ने वाला सुख यह सब जीवों के लिए लक्ष रहता ही है प्रकृति ने दिया है उसके लिए बहुत सारे प्रयोग हुए दुनिया में आदुनिक दुनिया में और उन प्रयोगों के चलते उन प्रयासों के चलते मनुष्य की सुख सुविदाओं में मनुष्य के साधोनों में मनुष्य के ज्ञान में बहुत बड़ी प्रगति हुई बहुतिक सुख देने वाली बहुत सी वस्तुए उत्पन्न हुई बहुतिक सुख को पाने के बहुत से साधन प्राप्त हुए उसके लिए मनुष्य को लंबे समय तक सक्षम रखने वाली भी बाते पैदा हो गई लेकिन शुख नहीं बड़ा परियावर का संकट खढे हो गया कुझ कि शुखम रखन की असमाधान बड़ा अत्मध्य बढ़ी परिव्यार टूठने लेंके साधन संपन्न विज्ञान संपन्न मनुष्य उन साधनों का उप्योग मनुष्य कल्यान के लिए करने के बजाए युद्ध के एक से एक प्रदत अस्त्र उत्पन्न करने के लिए करके आपस में लड़ता है और कला थमा नहीं है हुँसा रुकी नहीं है और इसलिए आज के दुनिया चाहती है कि हमको कोई नया रास्ता मिले हमारी दुष्टी में हम विश्व को जैसा समझते है उसके आधार पर हमने सब प्रयोग कर लिए अब हमारी दुष्टी के आधार पर हमारी समझ के चलते कोई कि नया रास्ता निकलने वाला नहीं है कि हम से भारत की समझ अब उनको लगता है अधिक पूर्ण है कि अधिक सटीक है कि उसके आधार पर हमको रास्ता दिखाने का काम भारत ने करना चाहिए और इसलिए भारत बड़ा होना यह दुनिया की आवश्चता है हमारी तो है ही क्योंकि हम जानते हैं कि व्यक्तिकत रूप से या एक कुटुम्ब के रूप से भी हमको सुखी होना है तो हमारे देश को सुखी होना पड़ेगा हमको प्रतिष्ठा चाहिए तो हमारे देश को प्रतिष्ठित करना पड़ेगा हमको सुरक्षित होना है तो हमारे देश को सुरक्षित रखना पड़ेगा और इसलिए संपूर्ण देश को सुरक्षित रक्षकने वाला विश्व मे उसको विश्व गुरु पर प्रतिश्थित कर सकने वाला संपूर्ण देश को बल संपन्द सामर्थ संपन्द सर्वांग सुंदर सुखी देश बना सकने वाला समाज खड़ा करना यह आवश्च्चता है क्योंकि देश में परिवर्तन तब आता है जब यह काम होता है देश में अनेक प्रकार की परिस्थिती रहती परिस्थिती पर उपाय करने वाले भी रहते हैं परिस्थिती में परिवर्तन लाने के लिए प्रयास करने वाले रहते हैं लोगों की आवशक्ताओं को लेकर संगर्श करने वाले लगते रहते सदा सर्वता रहते आए इनका अभाव किसी देश के किसी समाज में कभी नहीं रहा परंतु जिन्जिन देशों में प्राचिन समय छोड़ दीजिए इतिहास काल भी छोड़ दीजिए अरवाचिन समय ने जिन्जिन देशों ने प्रगति की उनका इतियास देखेंगो तो पता चलागा कि किसी विचार को, किसी व्यक्ति को, किसी समूह को, किसी सरकार को श्रेय तो मिला, निमित तो कोई होता है, उसी के खाते में यश लिखा जाता है, परंतु उस यश का संपन्न होना, इसकी प्रक्रिया का अध्यान किया, तो सो से लेकर डेड़ सो वर्ष तक उस देश में समाज को खड़ा करने के प्रयास हुए है। क्योंकि सारे दुखों के मूल में समाज की स्थिती रहती है। कैसा समाज है, वैसे उसको नहता मिलते हैं। वो काम करते हैं, आये समाज से ही है, जितनी समाज की उँचाई है, उतनी ही उनकी उँचाई है। और इसलिए संपूर्ण समाज को संगठित करना, ये सब बातों के मूल में आवश्यक उपाय है। राजा अपने नित्यक्रम में सुब़ जल्दी उटके, गर में थोड़ा सा व्यायम करके बाहर निकला। और रोजका उसका नियम था, गोडे पर बैटकर रपेट करना, आधा गंटा। अगले ही दिन एक नया गोडा लाया था, दूर से अर्बस्तान से वो गोडा लाया गया था, पंचलक्षणी सुन्दर अश्वा था, बहुत सबल था, राजा उस पर बैठा, उसने एडी लगाई, लिकिन गोडा हिलने को तैयार नहीं। लाग प्रेयास किये, गोडा हिली नहीं रहा है, अड़ गया। चलो, आज अपना नियम तूट गया, कल डबल रपेट करेंगे, ऐसा सोच के, राजा वापस आया, अस्तान वगर करके, नास्टे के लिए बैठ गया, देखता है तो नास्टे में जो रोटी या थी सब जल ग पान थे अंदर वो सब सड़ गया, तो राजा बड़ा विचार मगन होकर थोड़ा सा जिसको अंगरी जी में कहते हैं मूड आफ होकर दरबार में पहुंचा, जैसे ही स्थाना पन्न हुआ, प्रधान जी को उसने की प्रश्ण पोड़ा, प्रधान जी बताये, गोडा क्यों जली पान क्यों सड़ा, अब किसी ओकुछ समाज में नहीं आए, अब चलने लगा प्रश्ण, और राजय की प्रश्ण पूछे, गोडा क्यों गडा, प्रटी क्यों जली, पान क्यों सड़ा, अब दर्बार का काम समापत ही नहीं हो इसका उत्तर ही नहीं मिले, फिर कोई एक बुड़ा अनुविवी था राजदानी के शहर में समझदार आदमी इसलिए प्रसिद्ध था उसको भुला के लाया उसने राजा का प्रक्टों सुदा और रुस्तिका महाराज इसका उत्तर है गुमाया नहीं इसलिए गोड़ा अरता तब पहले उसको घुमाते हाथ को पकड़कर जिस मैदान में रपेट करनी मैदान दिखाते वह जब तक मैदान पता नहीं होता तब तक वह हिम्मत नहीं करता है कि गोडे को गुमाना पड़ता है कि रोटी सेखते समय उसको भी गुमाना पड़ता है पलटना पड़ता है नहीं तो जल जाती है और पान खाने वाले लोग जानते है पांदान में पान रखना है तो उसको बार-बार पलटना पड़ता है गुमाना पड़ता है तो गुमाया नहीं इसलिए सब प्रट्णों काई की उत्तर है वैसे हम जैसे भी आज है ऐसे क्यों है हमारी स्थिती बदली देश की बिस्थिती बदली हम जागरुत नहीं थे तब गुलाम थे गुलाम instructional कोई करेंड नहीं था हम पर राज करने वालों से हमारी जनहसिंक्या बहुत जादा थी हमारा विचार तत्वज्यान को प्रत्यक्ष साक्षात करने वाले अन्य लूग के पास नहीं है की एक सएक बुद्धिमान अलोग बलशाली लोग धन्वान लोग तब भी हमारे पास थे उसके पहले भी थे आज भी है कल भी रहेंगे कि यह हमारी कला है कोशल है कि ऐसे सब होने के बाद भी हजारों मिल दूर से मुठी भर लोग कि जो किसी मामले में हमसे छिष्ट नहीं थे हम पर राज क्यों कर सके कि स्वतंद्रता के लिए प्रयास करने वाले सभी नेताओं के मन में यह प्रश्ण था और अपने प्रामानिक प्रयासों के अनुभव से उसका उत्तर भी उनके मन में था सब के मन में एक सा उत्तर था उत्तर यही था कि हम जिस बान जिन जिन बातों के लिए हम प्रयास कर रहे हैं वो बाते तो हो जाएगी जो विशय हमने हाथ में लिये हैं उनके हल निकल जाएंगे लिकिन वो विशय फिर से खड़े नहीं हो गए इसकी क्या गरंटी है अंग्रेज कोई पहले नहीं थे हमको गुलाम करने वाले हैं यह आक्रमणों का ताता तो सिकंदर के पहले से शुरू हुआ शकहून कुशान यवन बाद में मुगल तुर्क पठान अफगान बाद में ब्रिटिश पोर्तुगीज डच सारे लोग सब लोगों को अमला करने के लिए भारतवर्श ही मिला भारतवर्श की हवा उनके लिए अनुकुल नहीं थी यहां के शुरूवीर लोगों से उनके पराक्रम की तुलना भी नहीं हो सकती इतने हम से रठते पराक्रम में इस इसवी सदी एक से इसवी सदी सत्रा सो तक हम अर्थिक दुट्री से दुनिया में पहले देश थे किसी मामले में कम नहीं देए और मुठिवर संख्या में आके इन लोगों ने देखते देखते उत्तर दक्षिन पुरपश्यम देश को गुलाम बना दिया यह क्यों हुआ क्योंकि समाज में कुछ दोश घुज गुज गये हैं कि समाज की स्थिती ठीक नहीं है कि समाज की इम्मुनिटी कम हो गई है इसलिए हर कोई वायरस उसको गिरा सकता है कि संग के संस्थापक डॉक्टर हिडगिवार कि ऐसे सब कारियों के प्रत्यक्ष अनुभव ले चुके काहरे करता थे प्रामानिक्ता से निश्वार्त बुद्धी से उन्होंने काम किया क्योंकि जीवन में उनके लिए दूसरा देह नहीं था कि बच्वन में अनाथ हो गए थे परिवार की जिम्मेवारी का प्रष्ण नहीं था छोटे भाई थे देश के लिए काम करते हैं और उसमें उन्होंने प्रतिग्या की थी कि इस जीवन में केवल इस देश के लिए सारी शक्ति लगाएगे और इसलिए समाच जीवन में समाच को उठाने के लिए देश को जगाने के लिए देश को स्वतंत्र करने के लिए जो जो चलता था सब में उन्होंने भाग लिया प्रामानिक्ता से निस्वार्त बुद्द्धे से तनम अधन धन पुर्वक कार्य कि लिए उनका स्वयम का च लोक्माने तिलग जी, सावर कर जी, डक्टर बाबा साब अम्मेड कर, मात्मा गांदी जी, बाबु सुभाष चंद्र बोस, मदन मोहनमाल विया, भगत सिंग, चंदरशिकर आजाथ, ऐसे सब लोग उनके संपर्ग में थे, क्योंकि इन सब के कारियों में कुछ न कुछ हिस्सा उन्होंने उठाया था, और उठाते रहे थे, चर्चे होती थी, तब उनको पता चला, कि मेरा जो अनुभव है, और मेरा जो निश्कर से है, सब के मन में वही बात है, कि हमने जो काम लिया है, वो तो सफल हो जाएगा, ले मही ही ये करता हूँ, साथ-ाथ वर्ष उन्होंने प्रयोक किये, परिवर्तित करना, समाज को परिवर्तित करने का काम करने वाला कार्यकरता, देश भर में खड़ा करना, आत्मविश्वा सुत्पन्न हो, और सब समाज जिनको अपना मानता हो, ऐसे कार्यकरताओं के समूह, गाओं गाओं में और शहरों की बस्ती-बस्ती में खड़े करेंगे, तो परिवर्तन के नायक के रूप में समाज उनके साथ अपना आचरन बदलेगा, बिल्कुल यही कलपना, श्री रविन नाथ ठाकूर के स्वदीशी समाज नामक निबंद में आपको पढ़ने को मिली, विचार के नाते संगने नहया कुछ नहीं किया, युगानु युग से चलती अपनी सनातन परंपरा में, अभी तक जितने विचार प्रयोग हुए, वो सब देखकर, उन सब से लेकर, यदि कोई कमी किसी में हो, तो उसको निकाल कर, एक युगानु कूल पद्धती समाज को संगटिच करने की खोजी, उसका प्रयोग चल रहा है, संतानमे साल पूरे हो रहे हैं, उसका नाम राक्ट्रिय स्वाजिश्योग संगय है, क्योंकि यह आदत करने का काम है, रोज करना पड़ता है, सब भूलो, शाखा में आओ, शाखा में आके क्या करो, यही जो कारिक्रम आपने देखे, डिखने में तो कुछ बड़े महत्तो पुरुन अगर लगते नहीं, हाथ बाजू करो, हाथ उपर करो, फिर से बाजू करो, नीचे करो, कौन सा समाज परिवरतन भई, इसमें क्या राटर राटर का क्या होने वाला है, क्या इस हाथ की हवा लगकर कुछ होने करा, क्योंकि जो काम करना है, वह बड़ा महत्व पुर्ण काम है, वह ऐसे ही बड़ा कषिन काम है, इस देश के लिए हमको काम करना है, तो इस देश क्या है? इसकी स्पट्टा समझ चाहिए, यह हमारा भारत है, यह कब से आया? इस पर्टा नहीं है, कुछ लोग कहेंगे उ एक सरकार होती है तो एक देश होता है